एपिसोड की स्टार्टिंग में हम हमारी हीरोइन को देखते हैं जिसका नाम लिन साउदी है। वो हमें बताती है कि वो लंदन में फैशन डिज़ाइनर की जॉब कर रही थी, लेकिन उसने वो जॉब छोड़ दी क्योंकि जिस तरह के कपड़े उसे डिज़ाइन करना पसंद है वो वैसे कपड़े डिज़ाइन नहीं करवाते थे। वो जॉब छोड़ के काफ़ी खुश थी क्योंकि उसे उसकी पसंद की जॉब प्लेस मिल गई थी। वहीं दूसरी तरफ हम हमारे हीरो को भागते हुए देखते हैं जिसका नाम लू यूहेंग है, जो कि esport में जीनियस है और इसीलिए उसके पीछे फैंस भाग रहे थे, लेकिन वो उनसे दूर भाग रहा था क्योंकि यूहेंग को बिल्कुल नहीं पसंद कि उसे कोई भी टच करे। देन भागते भागते यूहेंग साउदी से टकरा जाता है, जिसकी वजह से साउदी के हाथ में पकड़ा हुआ बॉक्स नीचे गिर जाता है। यह देखकर साउदी को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन जब वह पलट कर यूहेंग को देखती है तो उसे देखती ही रह जाती है और सोचती है कि कितना हैंडसम बंदा है यार, और उसे हाथ भी लगाने लगती है कि तभी उसका असिस्टेंट आ जाता है जिसका नाम लिउ यान है। वो आकर साउदी से कहता है कि मेरे बॉस उनके फैन से भाग रहे थे, इसीलिए गलती से तुमसे टक्कर हो गई। तो साउदी कहती है कि अगर ये मुझे सॉरी बोलेगा तो मैं ये नहीं कहूँगी कि मुझे पैसे दे दे। लेकिन यान को तो पता था कि यूहेंग सॉरी बोलने वालों में से नहीं है, इसलिए वो साउदी को चुप कराने के लिए पैसे देता है। साउदी उन पैसों को लेकर यूहेंग को देकर कहती है कि जो मैंने तुम्हें टच किया था ना उसकी टिप, और उसके ऊपर पैसे फेंक कर चली जाती है। फिर साउदी एक कंपनी में आती है जहां उसकी फ्रेंड उसे कॉल करके कहती है कि तुम जिस कंपनी में जा रही हो मैं उस कंपनी के सीईओ की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, वो esport का बहुत बड़ा चैम्पियन है, तो प्लीज़ मेरे लिए उसका ऑटोग्राफ ले आना। फिर साउदी सीईओ के केबिन में जाकर बोलती है कि मैं एक डिज़ाइनर हूँ, क्या मैं आपसे बात कर सकती हूँ, क्या आपके पास टाइम है? जब वो कोई जवाब नहीं देता तो साउदी कहती है कि मेरी फ्रेंड आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है, उसने आपका ऑटोग्राफ मांगा है, तो क्या आप दे सकते हैं? जैसे ही यूहेंग पीछे मुड़ता है तो दोनों एक दूसरे को देखकर शॉक्ड हो जाते हैं। यूहेंग को देखकर साउदी कहने लगती है कि ये जो ऑटोग्राफ मांगा मैंने वो अपने लिए नहीं बल्कि मेरी फ्रेंड के लिए मांगा, क्योंकि वो तुम्हारी बहुत बड़ी फ़ैन है। तुम ये गलत फहमी में बिल्कुल भी मत रहना कि मैं तुम्हारी फ़ैन हूँ। पता नहीं मेरी फ्रेंड ने तुम में क्या देखा जो तुम्हारी फ़ैन हो गई। अगर तुम ऑटोग्राफ देना चाहो तो दे सकते हो। इस पर यूहेंग कहता है कि मुझे पता है कि ऑटोग्राफ तुम्हें ही चाहिए, फ्रेंड का तो बहाना है क्योंकि लोग मरते हैं मेरा ऑटोग्राफ लेने के लिए। और वो वापस टर्न होकर अपने हेडफोन लगा रहा होता है कि तभी साउदी उसकी चेयर को पीछे से किक करती है, जिसकी वजह से यूहेंग के हेडफोन तो गिरते ही है, बेचारा यूहेंग भी गिर जाता है। और साउदी ये सब करके बड़े प्राउड फील करते हुए वहाँ से चली जाती है। देन नेक्स्ट सीन में यूहेंग और यान कार में बैठे थे। यान यूहेंग से पूछता है कि तुमने उनके ऑफर को रिजेक्ट क्यों कर दिया, तुम्हें पता है ना हमें उससे कितना फ़ायदा हो सकता था। फिर हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि यूहेंग वहाँ का चैंपियन बना था, इसलिए उसे ऑफर मिला था एक बड़ी टीम ज्वाइन करने का, लेकिन यूहेंग मना कर देता है। वो कहता है कि मैं अपनी खुद की टीम बनाना चाहता हूँ और अपनी कंट्री चाइना को ऊपर ले जाना चाहता हूँ, इसीलिए मैं किसी के साथ पार्टनरशिप नहीं कर सकता।
देन हम साउदी को देखते हैं जिसने न्यू घर लिया था, जिसे दिखाने वो अपनी फ्रेंड को साथ लाई थी। फिर दोनों बैठकर बातें करने लगती है। उसकी फ्रेंड पूछती है कि तुमने उस कंपनी को क्यों छोड़ दिया और यहाँ क्यों आ गई, जिस पर साउदी कहती है कि वो लोग कभी जापानीज़ तो कभी किसी ट्रेडिशन के डिज़ाइन करवाते थे और मुझे अपनी कंट्री के कॉस्ट्यूम बनाना अच्छा लगता है और ये कंपनी मुझे उससे अच्छी लगी तो मैं यहाँ आ गई। तो उसकी फ्रेंड पूछती है कि ये असल रीज़न है, तो साउदी कहती है कि असल रीज़न तो नहीं है, मैं बाद में बताऊंगी। देन हम यूहेंग को देखते हैं जिसने भी न्यू अपार्टमेंट लिया था। यहाँ हमें पता चलता है कि यूहेंग सफाई पसंद है, लेकिन उसका अपार्टमेंट गंदा था तो वो उसी टाइम कॉल करता है कि सफाई करने के लिए किसी को भेजो, लेकिन रात के ढाई बजे थे और सब सोए थे तो वो मना कर देते हैं और सुबह कॉल करने को कहते हैं। फिर यूहेंग खुद ही सफाई करने का सोचता है। इधर साउदी भी सफाई पसंद थी तो वो भी सफाई करने में जुट जाती है और दोनों ही सफाई करने लगते हैं और इस तरह दोनों ही अपने अपने घरों को क्लीन कर लेते हैं। फिर सुबह जब साउदी बालकनी में आती है तो देखती है कि पड़ोस की बालकनी में एक लड़का खड़ा है। साउदी उसको आवाज़ देती है, उससे पहले ही वो अंदर चला जाता है। उसे देखकर साउदी सोचती है कि लगता है काफ़ी हार्ड वर्किंग पर्सन है, इसीलिए इतनी सुबह सुबह उठ गया है। फिर साउदी वॉशरूम में जाकर ब्यूटी प्रोडक्ट लगा रही होती है कि तभी एक प्रोडक्ट कबोर्ड में गिर जाता है, जिसकी वजह से वहाँ का पानी रुक जाता है। इसीलिए साउदी बिल्डिंग ओनर को कॉल करती है और कमोड ठीक करवाने का बोलती है। तो वो कहते हैं कि सुबह के पाँच बज रहे हैं, अभी सब सो रहे हैं। वो कॉल रख देती है। देन उसके पेट में दर्द होने की वजह से वो अपने नेबर के यहाँ जाकर बेल बजाती है। जब नेबर गेट खोलता है तो वो यूहेंग ही होता है। यूहेंग कहता है कि तुम मेरा पीछा करते यहाँ भी आ गई। तो साउदी कहती है कि मैंने तुम्हारा कोई पीछा नहीं किया, मैं तुम्हारी नेबर हूँ और अगर मुझे पता होता कि तुम यहाँ रहते हो तो मैं कभी भी नहीं आती। तो यूहेंग उसे कहता है कि मैं अपने नेबर वेबर से बात नहीं करता, तुम जाओ। लेकिन साउदी उसे गेट बंद करने नहीं देती और भागते हुए उसके वॉशरूम में चली जाती है और यूहेंग कहता ही रह जाता है कि मेरा वॉशरूम मत यूज़ करो। वॉशरूम के बाद साउदी को फील होता है कि उसके तो पीरियड्स भी आ गए हैं। इतना टाइम वेट करने के बाद यूहेंग पूछता है कि क्या तुम मुझे बताओगी कि वॉशरूम से बाहर कब निकलोगी? तब साउदी उसे रोते रोते कहती है कि मेरे पीरियड्स आ गए हैं, क्या तुम मुझे पैड ला दोगे प्लीज़। देन हमें न्यू कैरेक्टर दिखाया जाता है जिसका नाम रेन है, जिसे साउदी तो सिर्फ अपना फ्रेंड ही मानती है, लेकिन वो साउदी को लाइक करता है। उसके पास साउदी का कॉल आता है। साउदी रेन से कहती है कि क्या तुम्हारे पास मेरे अपार्टमेंट की की है, मैं घर के बाहर हूँ और मेरे पास की नहीं है। जिस पर रेन पूछता है कि तो तुम कहाँ हो? साउदी कहती है कि मैं अपने नेबर के घर हूँ। तो रेन पूछता है कि नेबर लड़का है या लड़की? तो साउदी कहती है कि ये सब बाद में जान लेना, पहले की लेकर आओ। तो रेन कहता है कि मैं एक घंटे में पहुँच जाऊँगा। जिसके बाद साउदी यूहेंग को मोबाइल देते हुए कहती है कि मैं सिर्फ एक घंटा और रुकूंगी। जिस पर यूहेंग कहता है कि नहीं, अब मैं तुम्हें नहीं रुकने दूंगा। तो साउदी घर के चारों तरफ देखने लगती है। वो देखती है कि घर का कोना कोना साफ है, लेकिन विंडो की सफाई अधूरी है।
तो वो फिर यूहेंग से कहती है कि प्लीज़ एक घंटा रुकने दो, मैं तुम्हारे घर की विंडो भी क्लीन कर दूंगी। मैंने तुम्हारा टॉयलेट यूज़ किया था तो उसे भी मैंने कितने अच्छे से क्लीन किया था ना। ये सब बातें सुनकर यूहेंग मान तो जाता है, लेकिन उसे और भी काम करने के लिए कहता है, जिस पर साउदी कहती है कि एक घंटा रुकने के लिए तुमने मुझे इतने काम दे दिए, चलो ठीक है मैं कर दूंगी जब भी मेरे पास टाइम होगा। लेकिन यूहेंग कहता है कि तुम्हारे पास वन वीक का टाइम है सिर्फ। देन साउदी विंडो साफ करने चली जाती है। उसके बाद यूहेंग के पास रेन का कॉल आता है। जब यूहेंग कॉल अटेंड करता है तो रेन उसकी आवाज़ सुनकर कहता है कि ये तो एक लड़का है और उसे कहने लगता है कि उसे हाथ लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, साउदी मेरी गर्लफ्रेंड है, मैं अभी एक घंटे में पहुंच जाऊंगा। लेकिन यूहेंग उसकी कॉल कट कर देता है और रेन जितनी भी बार रिटर्न कॉल करता है यूहेंग उसकी कॉल अटेंड नहीं करता। और साउदी जब विंडो का ग्लास क्लीन कर रही थी तो यूहेंग उसे छुप छुप कर देख रहा था। क्लीन करने के बाद साउदी यूहेंग से कहती है कि बताओ कैसे क्लीन किया है। बड़े ध्यान से देखने के बाद यूहेंग कहता है कि इतना बुरा भी नहीं है। अपनी तारीफ़ सुनने के बाद साउदी कहती है कि मुझे पता था और कहती है कि मैं बहुत थक गई हूँ, अब थोड़ा आराम कर लूँ। तो यूहेंग कहता है कि ब्लैंकेट लेकर आऊँ। तो साउदी कहती है मुझे इतनी ठंड नहीं लग रही है। तो यूहेंग कहता है मैं तुम्हारे लिए नहीं बल्कि अपने सोफ़े के लिए ब्लैंकेट लाने की बात कर रहा हूँ ताकि मेरा सोफ़ा गंदा ना हो जाए। जिस पर साउदी कहती है कि मुझे ऐसे लोग बिल्कुल नहीं पसंद। और ये बात यूहेंग सुन लेता है और कहता है कि मुझे भी ऐसे लोग बिल्कुल नहीं पसंद जो दूसरों के घर ज़बरदस्ती आकर रहने लग जाते हैं। देन हम रेन को देखते हैं जो कि ट्रैफिक में फंसा हुआ था और वो यूहेंग को कॉल पर कॉल कर रहा था, लेकिन यूहेंग उसका कॉल अटेंड नहीं कर रहा था। देन हम साउदी को देखते हैं जो कि सो गई थी और यूहेंग उसे ही देख रहा था क्योंकि वो सोते हुए बड़ी क्यूट लग रही थी। तभी रेन का मैसेज आता है और वो उसे कहता है कि मुझे साउदी की आवाज़ सुनना है, लेकिन वो कहता है कि साउदी अभी बात नहीं कर सकती, वो सो गई है। मैसेज देखकर रेन सोचता है कि वो सो क्यों गई है, कहीं मैं ज़्यादा लेट तो नहीं हो गया या मैं ओवर थिंकिंग कर रहा हूँ। साउदी जब सोकर उठती है तो देखती है कि घर में कोई नहीं है। वो अपने लिए नूडल्स बनाने लगती है। तभी पीछे से यूहेंग आ जाता है। यूहेंग की आवाज़ सुनकर साउदी डर जाती है और पीछे की तरफ गिरने लगती है, जिसे देखकर यूहेंग उसे पकड़ लेता है और साउदी सोचने लगती है कि ये तो सिर्फ ड्रामास में होता है, ये तो मेरे साथ रियल लाइफ में भी हो गया। लेकिन ये सब वो सिर्फ सोच ही रही होती है। असल में यूहेंग उसे नहीं पकड़ता बल्कि बाउल को पकड़ता है और बेचारी साउदी नीचे गिर जाती है। फिर साउदी यूहेंग से बाउल लेती है तो यूहेंग मना करता है। तो साउदी कहती है कि मुझे इसमें नूडल्स खाना है, प्लीज़ मुझे दे दो। तो यूहेंग कहता है कि तुम्हें वॉशरूम से सोफ़ा तक जाना था सिर्फ, तुम मेरे किचन में भी आ गई। इस पर साउदी कहती है कि मुझे भूख लगी थी तो मैं क्या करती, मैंने तुम्हारे लिए भी नूडल्स बनाए हैं, तुम भी खा दो। जिस पर यूहेंग कहता है कि मुझे भूख नहीं है, लेकिन यूहेंग का पेट बोल पड़ता है और वो समझ जाती है कि इसे भी भूख लगी है। यूहेंग इस बात से बहुत ज़्यादा एम्बेरस फील कर रहा था, पर साउदी उसे नूडल्स ला कर देती है, लेकिन यूहेंग खाता नहीं है। तो साउदी कहती है कि खा लो, मैं बहुत अच्छा बनाती हूँ। जब यूहेंग टेस्ट करता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है और वो सारा का सारा एक ही बार में खा जाता है।
जिसके बाद साउदी अपनी ही तारीफ़ों में डूब जाती है। जिसके बाद वो बर्तन क्लीन करने के लिए जाती है और यूहेंग बैठकर बुक पढ़ रहा होता है। तभी डोरबेल बजती है। जब यूहेंग गेट खोलता है तो रेन होता है। रेन जल्दी से अंदर आने लगता है, लेकिन यूहेंग उसे वहीं पर रोक देता है। साउदी ये सब देखकर जल्दी से दौड़कर उनके पास आती है और रेन से कहती है कि तुमने सिर्फ एक घंटे का बोला था और इतना टाइम लगा दिया। उन दोनों को देखकर रेन कहता है कि लगता है मैं ज़्यादा ही लेट हो गया, तुम दोनों साथ ही रहने लग गए क्या? जिस पे साउदी कहती है कि बकवास मत करो और मुझे की दो, लेकिन रेन उसे की नहीं देता और अपने साथ उसे लेकर जाने लगता है। तो यूहेंग कहता है कि अपना सामान तो लेकर जाओ। साउदी जब पलट कर देखती है तो पीछे उसका पेड होता है, वो उसे लेकर जाने लगती है। तो यूहेंग कहता है कि इसका पेमेंट कौन करेगा, और यूहेंग नूडल्स का पेमेंट करने के लिए भी कहता है। तो साउदी कहती है कि तुम मुझे बता देना, मैं तुम्हें ट्रांसफ़र कर दूंगी। और ये कहकर वो रेन के साथ अपने घर चली जाती है। घर आकर वो सो जाती है। कुछ आवाज़ें सुनकर उसकी नींद खुल जाती है। वो देखने के लिए जाने लगती है, तभी देखती है कि नीचे घर में पूरा पानी भर गया है। ये देखकर वो रेन को आवाज़ लगाती है। रेन कहता है कि मैं तुम्हारा कमोड ठीक कर रहा था पर पता नहीं क्या हुआ। ये सुनकर साउदी उसको मारने लगती है और जाकर वॉशरूम में देखती है तो कमोड टूट गया था और पूरा पानी हो गया था वॉशरूम में और पूरे घर में भी पानी हो रखा था। और वो रेन को मारने लगती है और कहती है कि तुम्हें किसी को बुलाना चाहिए था। मारते मारते वो रेन के हाथ में एक चोट देख लेती है। तो फिर वो रेन को सोफे पर ले जाकर उसके हाथ में बैंडेज करने लगती है और रेन तो बस उसे देखता ही रहता है। साउदी उसे कहती है कि आइंदा से ऐसा मत करना। रेन उसे कहता है कि तुम कितनी अच्छी हो ना, आई लव यू, और उसे हक करने लगता है। साउदी उसे हटाती है। दूसरी तरफ हम यूहेंग को देखते हैं जो एक मीटिंग में बैठा था, जहाँ पर यूहेंग अपने लैपटॉप में काम कर रहा होता है, लेकिन एक लड़की उसे ही देखे जा रही थी क्योंकि वो उसे लाइक करती है। उसका नाम सुनियन है। लेकिन यूहेंग एक बार भी उसकी तरफ नहीं देखता और वो कहती है कि तुम हमारे साथ काम करोगे ना, लेकिन यूहेंग उसकी बात का कोई जवाब भी नहीं देता। फिर मीटिंग में एक आदमी खड़ा होकर कहता है कि यूहेंग तुम्हें यहाँ पर सिग्नेचर करने हैं हमारे साथ कॉन्टैक्ट करने के लिए। तो यूहेंग मना कर देता है। तो वो आदमी कहता है कि तुम अब चैम्पियन बन गए हो ना, तो तुम्हें ईगो आ गया है, लेकिन तुम जिस भी टीम के साथ रहोगे मैं तुम्हें हरा दूंगा। तो यूहेंग कहता है कि मैं तुम्हें फुल परमिशन देता हूँ, तुम मेरे साथ बेट लगा सकते हो। और यह कहकर यूहेंग वहाँ से चला जाता है। उसके साथ यान भी जाता है। वो दोनों जा ही रहे होते हैं तभी सुनियन पीछे से आकर उन्हें रोक देती है और वो यूहेंग से कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम अपनी टीम बनाना चाहते हो, पर तुम जब भी अपनी टीम बनाओ तब उसमें मुझे भी शामिल करना, मैं यहाँ से रिज़ाइन देकर आ जाऊँगी। तो यूहेंग कहता है कि नो थैंक्स, तुम्हें मेरे लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और सोनियन उससे हैंडशेक करने लगती है, तभी यान बीच में आकर उससे हैंडशेक कर लेता है और हम काफ़ी लेट हो रहे हैं, ऐसा कहकर वो अपने बॉस को साथ लेकर चले जाता है।
नेक्स्ट हम साउदी, उसकी फ्रेंड और रेन को देखते हैं जो ये बात कर रहे थे कि वो किसके घर रुकेगी। तो रेन उसे अपने घर पर रुकने के लिए कहता है, लेकिन साउदी मना कर देती है। फिर उसकी फ्रेंड बोलती है कि तुम मेरे घर पर रुक जाओ, तो वो कहती है कि तुम्हारे मॉम डैड बहुत ज़्यादा झगड़ा करते हैं, मुझे अनकंफर्टेबल फील होगा। तभी रेन का कॉल आ जाता है और वो वहाँ से चले जाता है।
देन साउदी को यूएंग का मैसेज आता है तो वो उसके घर पर जाती है, जहाँ पर वो उसके पैसे ट्रांसफ़र कर देती है और यूएंग उसे उसका यूज़ किया हुआ बॉल देता है। फिर यूहेंग उसे कहता है कि तुमने एक वीक तक सफाई करने के लिए बोला था, लेकिन तुम अभी तक आई नहीं। तो साउदी कहती है कि तुमने उस बात को इतना सीरियसली ले लिया, मैं थोड़ा बिज़ी हो गई थी। तो यूहेंग कहता है कि हाँ, मैंने सीरियसली ही बोला था। तभी यूहेंग का कॉल आ जाता है, जहाँ पर पता चलता है कि उसे कोई भी काम करने के लिए नहीं मिल रहा है। देन साउदी सफाई करने लगती है और यूहेंग गेम खेलने लगता है। तो साउदी सफाई करते करते उसे देख रही थी और फिर उसके गेम को देखने के लिए उसके बहुत क्लोज चली जाती है। तभी साउदी का कॉल आ जाता है। वो कॉल पर बात कर रही होती है, तभी यूहेंग उसके पीछे खड़ा हो जाता है। ये देखकर वो डर जाती है और गिरने लगती है। वो यूहेंग का टी शर्ट पकड़ लेती है और दोनों गिर जाते हैं, जिसकी वजह से उसका सामान भी गिर जाता है जो कि यूहेंग को लग रहा था, जिस वजह से यूहेंग बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है। तब साउदी उसे सॉरी कहती है और कहती है कि तुम्हारी वजह से तो मैं डर गई थी। जिसके बाद साउदी होटल कॉल करती है, लेकिन उसे रहने के लिए कोई भी होटल नहीं मिल रहा था। तभी यूहेंग शावर लेके आता है और साउदी को जाने के लिए कहता है। वो जा ही रही होती है कि तभी यूहेंग की तबीयत ख़राब हो जाती है। वो मेडिसिन लेने लगता है। साउदी उसके पास जाती है, लेकिन वो उसे पास आने से मना कर देता है। फिर भी साउदी उसके पास जाती है, जिसके बाद वो कहती है कि तुम्हें तो कोई टच करे तो प्रॉब्लम है ना। वो समझ जाती है कि मैं यूहेंग के साथ रह सकती हूँ, लेकिन यूहेंग तो मुझे अपने साथ रखेगा नहीं। वो सोचने लगती है कि आखिर मैं इसको कैसे मनाऊँ। वो यूहेंग को मनाने के लिए कहती है कि तुम्हें साफ़ सफाई करने के लिए कोई नहीं मिल रहा, क्यों नहीं तुम मुझे हायर कर लेते। लेकिन यूहेंग मना कर देता है और उसे जाने के लिए कहता है। वो सैड होकर जा ही रही होती है कि तभी अचानक लाइट चली जाती है, जिसकी वजह से यूहेंग बहुत डर जाता है क्योंकि उसे डार्क फोबिया होता है। तो साउदी यूहेंग के पास जाती है और उसे समझाने लगती है और उसको एक सॉन्ग सुनाती है, जिसे सुनकर यूहेंग को याद आता है कि बचपन में भी उसे किसी लड़की ने ऐसा सॉन्ग सुनाया था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि दोनों बचपन में भी मिल चुके हैं। वो उसे ट्विंकल ट्विंकल का सॉन्ग सुना रही होती है। तभी वहाँ पर बिल्डिंग मैनेजमेंट का एक आदमी आ जाता है, जो कहता है कि अभी दो चार घंटे लाइट नहीं आएगी और कुछ दिनों तक यही प्रॉब्लम रह सकती है, जिस पर यूहेंग उसे डांटने लगता है। तो साउदी कहती है कि तुम उन्हें डांट क्यों रहे हो, वो भी चाहते हैं कि लाइट जल्दी आ जाए। जिस पर मैनेजर उन्हें थैंक्स कहता है कि आपने हमें समझा और वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद साउदी भी लू से कहती है कि अब मुझे जाना होगा, बहुत रात हो गई है, अगर ज़्यादा लेट हो गया तो मुझे रहने के लिए कोई भी जगह नहीं मिलेगी। लेकिन यूहेंग उसे जाने से मना कर देता है और उसे वहीं रुकने के लिए इंसिस्ट करता है। देन साउदी उसके लिए खाना बनाती है। जब यूहेंग खाना खा रहा था तो उसका हाथ साउदी के हाथ से बंधा हुआ था। यूहेंग के पास रखा हुआ कैंडल बुझ जाता है, जिससे वो और भी डरने लगता है। तो साउदी अपना वाला कैंडल उसके पास रखती है और उसे संभालती है। यूहेंग रात भर साउदी की गोदी में ही सोया हुआ था। जब वो उठकर जाने लगता है तो देखता है कि उसका हाथ साउदी के हाथ से बंधा हुआ है। फिर वो अपना हाथ छुड़ाकर वहाँ से जाता है।
वॉशरूम में जाकर वो रात की सारी बातें याद करता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा एम्बेरस फील हो रहा होता है। फिर रात को जब वो ऑफिस से वापस आता है तो देखता है कि पूरा घर बहुत ही ज़्यादा क्लीन है, फिर भी वो चेक कर रहा होता है। तो साउदी उसे देखकर बोलती है कि मैंने बहुत अच्छे से क्लीन किया है, तुम चेक कर लो और मुंह हाथ धोकर आ जाओ और खाना खा लो। तो फिर वो बाथरूम में जाकर हर चीज़ को चेक करता है जो कि बहुत ही क्लीन रहती है। जब वो खाना खाने आता है तो अपने साथ एक एग्रीमेंट लेकर आता है, जिसे पढ़कर सावदी कहती है कि इसमें तो सारी बातें तुम्हारे फ़ायदे की लिखी हुई है और मेरा क्या। तो यूहेंग कहता है क्योंकि घर मेरा है। साउदी को ना चाहते हुए भी मजबूरी में साइन करना पड़ता है। फिर वो खाना खाने बैठते हैं। वहाँ पर साउदी ने टेबल मैट रखा था जो कि हटा देता है यूहेंग। तो साउदी कहती है कि इसे यूज़ करना चाहिए, नहीं तो टेबल गंदा हो जाएगा। तो यूहेंग कहता है कि मैं कभी यूज़ नहीं करता, फिर भी टेबल साफ़ ही रहता है ना। तो साउदी कहती है कि अच्छा तो तुम मुझसे झगड़ा करना चाहते हो, या तो तुम मेरी बात मानो नहीं तो मैं चली जाऊंगी। देन साउदी एक एग्जीबिशन में जाती है जहाँ पर कुछ लड़कियाँ रेन के बारे में बात कर रही होती हैं। तो साउदी उन्हें कहती है कि तुम्हें अभी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, सेलिब्रिटी भी हमारी तरह ही होते हैं। तभी वहाँ पर रेन मास्क लगाकर आ जाता है ताकि उसे कोई पहचाने ना। साउदी रेन से पूछती है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं यहाँ पर हूँ। तो रेन उसे कहता है कि तुम्हारी फ्रेंड ने मुझे बताया था। साउदी कहती है कि अच्छा तो उसने तुम्हें ये नहीं बताया कि मैं कहाँ पर रह रही हूँ। तो रेन पूछता है कि तुम कहाँ पर रह रही हो। तो साउदी बताती है कि मैं अपने नेबर के यहाँ रह रही हूँ। जिसे सुनकर रेन बोलता है कि तुम अपने नेबर के यहाँ कैसे रह सकती हो, वो तो एक लड़का है और तुम एक लड़के के साथ रह रही हो। जिसे सुनकर साउदी उसे चुप कराने लगती है। जिसके बाद रेन ग्रीन कलर की चीज़ें पहनकर ये बता रहा होता है कि उसने उसे चीट किया है। जिसके बाद हम घर में यूहेंग को देखते हैं जो विंडो के पास खड़ा होकर सोच रहा था कि मैं बाहर देखूं या ना देखूं। जब वो बाहर देखता है तो बाहर रेन और साउदी होते हैं। रेन साउदी को छोड़ने के लिए आया था और वो उसे ऊपर तक छोड़ने के लिए बोल रहा था, लेकिन साउदी उसे मना कर रही होती है और साउदी आगे आगे भागने लगती है और रेन उसके पीछे पीछे भागने लगता है। यह सब देखकर यूहेंग को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, वो बहुत ही ज़्यादा जेलस फील कर रहा था। यूहेंग सोफे पर बैठकर बुक पढ़ रहा होता है। तभी साउदी आकर उसे कहती है कि आज मैं लेट हो गई, तुम्हें तो भूख लगी होगी, मैं तुम्हारे लिए कुछ बना देती हूँ। लेकिन यूहेंग तो पहले से ही गुस्सा था, इसलिए वो कहता है कि खाने का टाइम तो गुजर चुका है, इसलिए मुझे अब भूख नहीं है। जिसके बाद यूहेंग अपने रूम में जाकर वही बचपन वाली लड़की को सर्च कर रहा होता है और जो पानी वो पी रहा होता है वो साउदी ने ही उसके लिए रखा था गर्म करके। और साथ ही उसने एक नोट भी छोड़ा था जिस पर लिखा था कि तुम्हें गर्म पानी पीना चाहिए क्योंकि तुम्हारी तबीयत ख़राब है। जिसके बाद साउदी खाना बनाकर उसे खाने के लिए बुलाती है, लेकिन यूहेंग जाता नहीं है। तो साउदी कहती है कि खाना बहुत टेस्टी बना है, इसकी खुशबू भी कितनी अच्छी आ रही है, प्लीज़ खाने के लिए आ जाओ। लेकिन फिर भी यूहेंग नहीं जाता। तभी वो देखता है कि उसके पास का पानी भी ख़त्म हो गया है, इसलिए वो पानी लेने के लिए नीचे जाता है।
वो फ्रिज से ठंडा पानी लेने लगता है तो साउदी उसे रोकती है और बोलती है कि मैं तुम्हें गर्म पानी करके देती हूँ, तुम्हें ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। जिसके बाद यूहेंग वहाँ बैठकर उसे कहता है कि तुम्हारा तो बॉयफ्रेंड भी है ना, उसे कितना बुरा लगता होगा हम दोनों को साथ देखकर। तो साउदी सोचने लगती है कि मेरा तो कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। यूहेंग उसे कहता है कि मैं तुम्हें यही सजेस्ट करूँगा कि तुम्हें कल यहाँ से चले जाना चाहिए। तब साउदी को याद आता है कि वो शायद रेन की बात कर रहा है, तो वो कहती है कि उससे मैं अपना बॉयफ्रेंड कैसे बना सकती हूँ, वो तो इतना डम्ब है, वो तो मेरा चाइल्डहुड फ्रेंड है। ये सुनकर यूहेंग को रिलीफ मिलता है और वो खाना खाने लगता है। साउदी उसे खाना देने लगती है तभी, लेकिन गलती से उसके शर्ट पर गिर जाता है। वो उसे क्लीन करने लगती है लेकिन यूहेंग मना कर देता है और वहाँ से उठकर चला जाता है। जिसके बाद साउदी अपनी मम्मी से बात कर रही होती है। वो उससे पूछते हैं कि तुम यहाँ पर आई हो चाइना तो तुम्हें अच्छा लग रहा है ना, यहाँ पर तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। तो साउदी कहती है कि मुझे यहाँ पर अच्छा लग रहा है। और वो उससे ये भी पूछते हैं कि तुम कहाँ पर रह रही हो, तो वो कहती है कि मैं अपने नेबर के साथ रह रही हूँ। तो उसकी मम्मी कहती है कि तुम्हारी नेबर लड़की ही होगी ना, तो वो कहती है कि हाँ लड़की ही है। तो उसकी मम्मी कहती है कि फिर भी तुम अपनी चीज़ों का ध्यान रखा करो क्योंकि तुम्हें अपनी चीज़ें बाथरूम में भूल जाने की आदत है। तभी साउदी को याद आता है कि जब वो शावर लेने गई थी तो उसकी ब्रा बाथरूम में ही रह गई थी और बाथरूम में तो यूहेंग है। वो जल्दी से गेट के पास जाती है और सोचती है कि काश उसने नहीं देखा हो, लेकिन यूहेंग ने तो देख लिया था और वो समझ जाता है कि ये साउदी का होगा और वो खुद ही उसे लाकर दे देता है। तो साउदी उसे कहती है कि गलती से छूट गया था, आगे से नहीं होगा। तो यूहेंग कहता है कि आगे से नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर बहुत बैक्टीरिया होते हैं जिससे तुम्हारी तबीयत भी ख़राब हो सकती है। जिसके बाद यूहेंग बुक रीड करता है तो उसे बुक में भी साउदी दिखाई देती है। जिसके बाद वो पानी पीता है तो उसे उसमें भी साउदी दिखाई देती है। तो वो सोचता है कि ज़रूर मेरी आँख में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, मुझे डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। उसके बाद मॉर्निंग में जब यूहेंग जॉगिंग कर रहा होता है तो उसके पास सुनियन आ जाती है और उससे कहती है कि तुम्हें तुम्हारी टीम के लिए स्पॉन्सरशिप मिला क्या, नहीं तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। यूहेंग इससे कहता है कि तुम्हें इन सबसे कोई लेना देना नहीं है और वो वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद रेन दिखाया जाता है जो हाउ के साथ बैठा हुआ होता है और उसे ही घूर रहा होता है। हाउ उसे कहती है कि अब ऐसे ही देखते रहोगे या काम भी बताओगे। रेन कहता है कि मुझे साउदी चाहिए, वो मेरे साथ क्यों नहीं रहती, वो उस आदमी के साथ क्यों रहती है। जिसके बाद यूहन की पहले वाली टीम दिखाई जाती है जहाँ पर विजहन उनका लीडर बन चुका था, जहाँ पर उसके मेंबर्स उसे कहते हैं कि यूहन की टीम काफ़ी पॉपुलर हो रही है। तो विजहन कहता है कि तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, उसे चैम्पियनशिप में जाने के लिए काफ़ी अच्छी रैंक की ज़रूरत है और रैंक बढ़ाने के लिए उसे बहुत मेहनत करनी होगी। जिसके बाद हमें यूहेंग की टीम दिखाई जाती है जो उसने अभी अभी बनाई थी, जहाँ पर यूहेंग सबसे पहले अपने इंट्रोडक्शन देता है और कहता है कि मैं तुम्हारा लीडर बनूंगा और मेरा गेमिंग नेम विजलू है। जिसके बाद यान अपना इंट्रोडक्शन देता है और बाकी सबको भी अपना इंट्रोडक्शन देने के लिए कहता है। जिसके बाद सभी member one by one introduction देते हैं। जिसके बाद यान और यूहेंग गेमिंग के बारे में बात कर रहे होते हैं, तभी यूहेंग के पास एक अननोन नंबर से कॉल आ जाती है और वो उसे कहता है कि तुम गुमे हुए लोगों को ढूंढना चाहते हो ना, जिसमें मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, मैं तुम्हें एक एड्रेस सेंड कर रहा हूँ, तुम वहाँ पर आ जाना।
यूहेंग वो नंबर यान को देता है और उसे उस बारे में पता करने के लिए कहता है और वो उसके बुलाए हुए एड्रेस पर जाने लगता है। जिसके बाद हम रेन और साउदी को देखते हैं जो बातें कर रहे होते हैं और साउदी नूडल्स खा रही होती है। तभी वो रेन से पूछती है कि तुम्हें माइसोफोबिया के बारे में कुछ पता है? तो रेन फिर सर्च करके उसे बताता है कि ये लोग ऐसे लोग होते हैं जिन्हें अंधेरे से बहुत डर लगता है और इन्हें हमेशा क्लीन रहना और क्लीन खाना ही पसंद होता है, इन्हें गंदी चीज़ों से सख्त नफरत होती है। ये सुनकर साउदी सोचने लगती है कि मतलब कि यूहेंग काफ़ी ज़्यादा सीरियस कंडीशन में है। जिसके बाद यूहेंग जब वहाँ पहुँचता है तो उसे यान का मैसेज आता है जो उसे कहता है कि तुमने जो नंबर दिया था उसके बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन पता नहीं चल रही है। इधर रेन को उसके मैनेजर का कॉल आता है तो वो साउदी को वहाँ पर छोड़कर चला जाता है। देन यूहेंग के पास उसी नंबर से कॉल आता है और उससे पूछता है कि तुम आ गए, तो यूहेंग कहता है कि हाँ मैं आ गया हूँ। फिर वो उसे एक पर्टिकुलर प्लेस पर बुलाता है। जब यूहेंग वहाँ पर पहुँचता है तो कोई वहाँ का शटर बंद कर देता है और वहाँ पर अंदर बहुत अंधेरा होता है, जिसकी वजह से यूहेंग फिर डरने लगता है। इधर साउदी सोचती है कि क्यों ना मैं यूहेंग के कॉल करके पूछ लूँ कि आज खाने में क्या बनाऊँ। और इसके लिए जब साउदी उसे कॉल करती है तो वो कॉल अटेंड करता है, लेकिन उसके मुंह से कुछ भी आवाज़ नहीं निकल रही होती, जिससे साउदी समझ जाती है कि वो किसी प्रॉब्लम में है और साउदी उसे बचाने के लिए भागी भागी जाती है, जिसकी वजह से उसके हाथ में चोट भी लग जाती है। फिर भी वो लू के पास पहुंच जाती है और कैसे भी करके उसे बचा लेती है।
में हम देखते हैं कि जब यूहेंग उठता है तो उसके सामने साउदी होती है। वो अपने कपड़े देखता है और साउदी से कहता है कि तुम मेरे कपड़े कैसे चेंज कर सकती हो, क्या तुम्हें पता नहीं कि तुम एक लड़की हो। जिसके बाद वो शावर लेने जाने लगता है, लेकिन साउदी उसे रोक देती है और उससे पूछती है कि तुम खाने में क्या खाओगे। तो इस पर यूहेंग कहता है कि मैं खाना नहीं खाऊंगा। तो साउदी उसे डांटने लगती है। तब वो डर के कहता है कि मैं रूम में नहीं खाऊंगा, मैं तो टेबल पर आकर खाऊंगा। जिसके बाद यहाँ पर रेन आ जाता है तो साउदी कहती है कि तुम यहाँ पर क्यों आए, मैंने कहा था ना कि जब मुझे मिलना होगा तो मैं आ जाऊँगी। रेन उसके हाथ में खाना देखकर बोलता है कि ये खाना मेरे लिए बनाया है क्या? तो साउदी कहती है कि नहीं, ये मैंने यूहेंग के लिए बनाया है, तुम्हारे लिए नहीं। तभी अंदर से यूहेंग की आवाज़ आती है कि मुझे भूख लगी है, तो साउदी जाकर उसे खाना देती है। तभी रूम में रेन भी आ जाता है तो साउदी उसे कहती है कि मैंने तुम्हें मना किया था ना अंदर आने से, तो क्यों आए अंदर। रेन यूहेंग पर गुस्सा करने लगता है तो यूहेंग कहता है कि तुम्हें मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो चले जाओ यहाँ से। और यूहेंग रेन को इरिटेट करने के लिए साउदी से कहता है कि आज तुमने मेरे कपड़े चेंज किए थे ना, और मेरे लिए खाना भी बनाया और मेरे कपड़े भी धोए ना। इस पर साउदी कहती है कि बकवास बंद करो, अभी ये सब बातें करने का टाइम नहीं है। जिसके बाद साउदी और यूहेंग खाना खाने बैठे होते हैं। तभी साउदी को उसकी फ्रेंड का कॉल आ जाता है कि ट्रेडिशनल एग्जीबिशन में जाना है, तो वो रेडी होने चली जाती है। जब वो ट्रेडिशनल ड्रेस पहनकर आती है तो यूहेंग उसे देखता ही रह जाता है। देन साउदी उसे बताकर वहाँ से चली जाती है। फिर साउदी को याद आता है कि वो अपना फ़ोन तो घर पे ही भूल गई है। जब साउदी मोबाइल लेने रूम में आती है तो देखती है कि यूहेंग उसके रूम में था। यूहेंग उससे कहता है कि मुझे प्यास लगी थी तो इसलिए मैं तुम्हारे रूम में आया था, तुम्हारे कप में पानी था इसलिए मैंने पी लिया। और वो वहाँ से चला जाता है और साउदी भी मोबाइल लेकर चली जाती है। जिसके बाद यूहेंग वॉशरूम में जाकर वॉमिट करने लगता है और कहता है कि मैं किसी का झूठा पानी कैसे पी सकता हूँ। इधर साउदी एग्जीबिशन में पहुँच जाती है।
देन यूहेंग देखता है कि उसका मोबाइल सऊदी के मोबाइल से एक्सचेंज हो गया है और सऊदी का एग्जीबिशन का एंट्री टिकट भी घर पर ही छूट गया था। तो वो बोलता है कि मैं क्यों उसको हेल्प करने जाऊँ, और टिकट वहीं फेंक कर चला जाता है। इधर सऊदी को एंट्री नहीं मिल रही थी क्योंकि उसके पास टिकट नहीं था। फिर रेन उसकी एंट्री दिलाने में हेल्प करता है। फिर उसे एक लड़की मिलती है जो उसे एक कंपटीशन और उसके प्राइस के बारे में बताती है, तो सऊदी मान जाती है। ये सब रेन की ही प्लानिंग होती है ताकि वो सऊदी के साथ कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सके। फिर रेन कंपटीशन के लिए अपने पार्टनर को बुलाता है। तब सऊदी आती है और कहती है कि ये सब तुम्हारी ही प्लानिंग थी ना। तो रेन कहता है कि नहीं, मुझे तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं था। तो सऊदी कहती है कि अगर तुम इसके पीछे हो तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। फिर दोनों डांस करने लगते हैं। तभी सऊदी का पैर रेन के पैर पर आ जाता है, जिसकी वजह से दोनों गिर जाते हैं। जब सऊदी उठने लगती है तो रेन उसे उठने नहीं देता और कहता है कि मैं गिरा हूँ, तुम कैसे उठ सकती हो, मैं तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ। इसी बीच वहाँ पर यूहेंग आ जाता है और सऊदी को उठाकर कहता है कि अगर एम्बेरस नहीं होना है तो यहाँ से चलो, और उसे वहाँ से ले जाता है। एपिसोड फाइव के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि यूहेंग सऊदी का वेट कर रहा होता है। जैसे ही वह आती है वो अपनी बुक लेकर बैठ जाता है, जिसके बाद सऊदी बैठकर अपने डिज़ाइन के बारे में सोच रही होती है, लेकिन उसे कोई भी आइडिया नहीं आ रहा था। तभी वहाँ पर यूहेंग आ जाता है उसे स्टॉल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट देने के लिए। यह देखकर सऊदी बहुत खुश हो जाती है और यूहेंग को हग कर लेती है। फिर उसे याद आता है कि यूहेंग को तो किसी का भी टच बिल्कुल पसंद नहीं है, तो फिर वो उसको सॉरी बोलती है। देन यूहेंग वहाँ से चला जाता है और अपने रूम में जाकर सऊदी के किए हुए हग के बारे में सोचने लगता है और वो खुद को ही हग करने लगता है और बहुत खुश होता है। तभी वहाँ सऊदी आ जाती है। वो पूछती है कि क्या कर रहे हो, तो यूहेंग बोलता है कि मेरी बॉडी में इचिंग हो रही थी। सऊदी कहती है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर दूँ क्या, तो वो कहता है कि नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर सऊदी उसे फ्रूट्स देती है और उसे थैंक्स कहती है स्टॉल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट के लिए। जिसके बाद सऊदी अपनी लाइव स्ट्रीम करती है। उसके बाद जब यूहेंग उसके पास जाता है तो उसकी हेयर स्टिक देखकर कहता है कि इतनी छोटी सी चीज़ बनाने में इतना टाइम लगा दिया। जिसके बाद हम रेन और उसके कज़न को देखते हैं जो रेन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहा था, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, जिसकी वजह से दोनों में आर्गूमेंट हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद सऊदी को स्टॉल लगाने के लिए यान भी हेल्प करता है, जिसके लिए सऊदी उसे पैसे दे रही होती है, लेकिन यान मना कर देता है। तभी यूहेंग सोचने लगता है कि अगर सऊदी पैसे कमाने लगेगी तो वो बहुत जल्दी मूव ऑन कर सकती है, जिसकी वजह से घर का सारा काम उसे ही करना पड़ेगा। इसलिए जब सऊदी अपने डिज़ाइंस दिखा रही होती है तब यूहेंग जानबूझकर गिलास गिरा देता है और सऊदी को लगता है कि गिलास उसकी वजह से गिरा है। सऊदी उसे उठाने जाती है, लेकिन यूहेंग उसे रोक देता है और उससे पूछता है कि तुम्हें चोट तो नहीं लगी, तो सऊदी कहती है कि नहीं। जिसके बाद यूहेंग कहता है कि ये गिलास बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव था और मोबाइल में उसे प्राइस भी दिखाने लगता है। प्राइस देखकर तो सऊदी के होश ही उड़ जाते हैं। यूहेंग उसे सारे पैसे पे करने के लिए कहता है। उसे पे करने के चक्कर में सऊदी के सारे पैसे खर्च हो जाते हैं, बस उसके पास सिक्सटीन यान ही बचते हैं।
जिसके बाद वो सुपरमार्केट जाती है तो वहाँ पर उसे अपनी फ्रेंड मिलती है। वो उसे बताती है कि वो यूहेंग के साथ रहती है। उसकी फ्रेंड यूहेंग से मिलने के लिए बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करती है तो साउदी उसे डिनर पर बुला लेती है और इस बात का मैसेज यूहेंग को भी कर देती है। यूहेंग मना ही करने वाला था, लेकिन फिर वो सोचता है कि अगर मना कर दूंगा तो उसे बुरा लगेगा, हो सकता है वो घर छोड़कर चली जाए। वो मान जाता है और कहता है कि लेकिन मेरी किसी भी चीज़ को तुम्हारी फ्रेंड टच ना करे। साउदी मान जाती है, लेकिन उसकी फ्रेंड तो यूहेंग की चीज़ें देखकर पागल ही हो जाती है। साउदी मना कर रही थी लेकिन वो तो मान ही नहीं रही थी। इधर यूहेंग यान के साथ आ रहा था। देन साउदी और उसकी फ्रेंड डिनर रेडी कर लेते हैं। जब यूहेंग और यान आते हैं तो उसकी फ्रेंड यान को यूहेंग समझ लेती है और कहती है कि कितने हैंडसम हो तुम। तो यान कहता है कि हैंडसम तो मैं हूँ। जब उसे पता चलता है कि यूहेंग तो पीछे है तो वो यान को धक्का दे देती है, जिसकी वजह से वो सोफे पर गिर जाता है। जब वो यूहेंग को देखती है तो उसे देखती ही रहती है और बहुत खुश होती है। जिसके बाद सब डिनर करने बैठते हैं तो वहाँ पर भी साउदी की फ्रेंड यूहेंग को ही देख रही होती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हारे लिए फ़िश पिल कर दूँ क्या। तो यूहेंग साउदी को देखने लगता है। तब साउदी उसका मन ना होने के बावजूद भी यूहेंग के लिए फ़िश पिल करती है। जब साउदी की फ्रेंड फ़िश पिल करके यूहेंग को देने लगती है तो यान उसे रोक देता है और खुद ही ले लेता है।
एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सोनियन पोस्ट देखती है कि वो लोग साथ में डिनर कर रहे हैं तो वो यान को कॉल करके पूछती है कि तुम लोग यूएन के घर पर डिनर कर रहे हो। यान कहता है कि हाँ और हम बहुत बिजी है करके कॉल कट कर देता है। जिसके बाद जब यूएन बुक रीड कर रहा होता है तो यान उसे कहता है कि अगर अभी तुमने कुछ नहीं किया तो तुम्हें पता नहीं रेन साउदी का चाइल्डहुड फ्रेंड है और उसे परस्यू करने की बहुत कोशिश कर रहा है। तो यूएन कहता है कि मुझे इस सबसे कोई लेना देना नहीं है। तो यान कहता है कि कुछ तो लेना देना है। तो यूएन कहता है कि मुझे किसी भी वुमन में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही किसी मैन में, और यान को वहाँ से भगा देता है। जिसके बाद वो खुद ही इस सब के बारे में सोचने लगता है। साउदी यूएन से फ़िश पिल करवाने का रिवेंज लेने के लिए उसके लिए कोकोनट मिल्क लेकर जाती है, क्योंकि यूहेंग को मिल्क से लूज़ मोशन हो जाते हैं। वो उसे कहती है कि ठंडा है, मैंने तुम्हारे लिए बनाया है, पर तुम्हें तो ठंडा खाना नहीं है और वैसे भी तुम्हारी बॉडी बहुत कमज़ोर है, अगर तुम्हारी तबीयत ख़राब हो गई तो मैं क्या करूँगी। ये सब सुन के वो मिल्क ले लेता है और कहता है कि मैं इतना भी कमज़ोर नहीं हूँ। मिल्क पीने के बाद उसके पेट में गड़बड़ होने लगती है। साउदी पहले ही रेस्ट रूम में जाकर बैठ जाती है और बहुत देर तक निकलती ही नहीं है। यूएंग पेट पकड़कर बहुत इंसिस्ट करता है उसे निकलने के लिए, लेकिन साउदी को तो उसके मज़े जो लेने थे। तभी उनके यहाँ पर रेन आ जाता है और ज़ोर ज़ोर से साउदी का नाम चिल्लाने लगता है। तो यूएंग पूछता है कि क्यों चिल्ला रहे हो, तो रेन कहता है कि मैं साउदी से मिलने आया हूँ, साउदी के रहने के लिए दूसरी जगह मिल गई है। तो यूएंग कहता है कि उसका मन वो कहीं पर भी रह सकती है। तो रेन कहता है क्यों तुम्हें डर लग रहा है कि अगर वो तुम्हें छोड़कर चली गई तो? मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, साउदी सिर्फ मेरी है। यूएंग उसे कुछ कह पाता उससे पहले साउदी आ जाती है। रेन साउदी से कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए अलग प्लेस ढूंढ ली है, गाड़ी नीचे है, जल्दी से सामान पैक करो और चलो। तो साउदी कहती है कि तुमसे किसने कहा कि मैं यहाँ से शिफ्ट करूँगी।
तो रेन कहता है कि तुम इसके साथ क्यों रहना चाहती हो? तो साउदी कहती है कि तुम यहाँ से जाओ अभी, मैं तुमसे कल बात करूँगी। तभी यूहेंग रेन से कहता है कि अगर ये यहीं रहना चाहे तो तुम क्यों मजबूर कर रहे हो? तभी उसके पेट में गड़बड़ होने लगती है। तो रेन उसे कहता है कि पहले तुम अपना पेट संभालो, लगता है बहुत ख़राब है। देन साउदी रेन को वहाँ से भगा देती है, जिसके बाद यूहेंग इस सबसे एम्बेरस होकर अपने रूम में लेटा था। तब साउदी उसके पास जाती है उसे मनाने के लिए, लेकिन यूहेंग नहीं मानता और उसे कहता है कि जब तक मैं सो ना जाऊँ तो मैं यहीं बैठ के रहना होगा। साउदी उसे सॉन्ग सुनाती है, जिसके बाद वो सो जाता है। नेक्स्ट डे साउदी उसकी फ्रेंड यूहेंग और यान स्टॉल लगाते हैं और फ़ोटोज़ भी क्लिक करते हैं, जिसके बाद वहाँ पर एक फ़ेमस डिज़ाइनर आता है। उसे साउदी के डिज़ाइंस तो पसंद आते हैं, लेकिन उनका फैब्रिक और बटन्स नहीं। वो उसे कहता है कि तुम्हारा टैलेंट बहुत ही रेयर है, तुम्हें और अच्छे से सीखना चाहिए। ये सुनकर वो सारा सामान समेटने लगती है। तभी वहाँ पर रेन आ जाता है। साउदी उसे बोल ही रही होती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तभी रेन के फैंस उसे देख लेते हैं और उसे घेर लेते हैं। इसी धक्का मुक्की में साउदी का शूज़ निकल जाता है और उसके पैर में चोट भी लग जाती है। यूएंग उसे भीड़ से बाहर लेकर आता है। वो कहती है कि मेरा स्टफ तो वहीं रह गया। तो यूएंग उसे कहता है कि वो सब छोड़ो, अपनी चिंता करो, और वो उसे उठा करके घर लेकर जाता है और उसके पैर पर मलहम भी लगाता है। वो बहुत प्यार से उसका पैर पकड़े हुए था। वो वॉशरूम में जाकर अपना हाथ देखता है और बहुत खुश होता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जब यूहेंग घर पर नहीं था तब सुनियन आई थी। वो साउदी की बहुत ज़्यादा इंसल्ट करती है। साउदी भी उसे अच्छे से जवाब देती है। फिर सुनियन गुस्से से वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यूहेंग जब लंच करने आता है तो देखता है कि साउदी और उसकी फ्रेंड बिंग के पास टेबल मैट है और उसके और यान के पास मैट नहीं रखा है। यान पूछता है कि तुम दोनों के पास मैट है और हमारे यहाँ पर क्यों नहीं रखा? तो साउदी कहती है कि ये बहुत ही चीप है, मैंने खुद बनाया है, अगर तुम्हें चाहिए तो सुपरमार्केट से अच्छा वाला ले आओ। तभी बिंग उन दोनों को भी मैट लाकर दे देती है। साउदी यूहेंग से मैट छीनने लगती है क्योंकि पहले जब साउदी ने यूहेंग के लिए मैट डाला था तो उसने उसे हटा दिया था। यूहेंग कहता है कि टेबल बहुत ही एक्सपेंसिव है, इसलिए इसके लिए मुझे मैट चाहिए। तो साउदी कहती है कि मेरे टेबल मैट बहुत ही ज़्यादा ख़राब और चीप है। तो बिंग कहती है कि रहने भी दो, छोड़ो ये सब। जिसके बाद यूएंग बर्तन साफ करता है और यान से बातें कर रहा होता है। देन यान उन लोगों के लिए फ्रूट्स लेकर जाता है। जिसके बाद साउदी लाइव स्ट्रीम के लिए एक फेमस प्लेस पर जा रही होती है। उन लोगों के साथ यान भी जाता है। जब वो लोग नीचे पहुंचते हैं तो यूएंग ऊपर से उन्हें देखता है और सोचता है कि इसके पैर की चोट इतनी जल्दी ठीक हो गई है। जिसके बाद साउदी लाइव स्ट्रीमिंग के लिए वहाँ पहुँच जाती है। वहाँ पर रेन भी ड्रंक होकर आया हुआ रहता है। जब वो साउदी को देखता है तो सोचता है कि क्या मैं सपना देख रहा हूँ या सच में साउदी यहाँ है। वो उसके पास जाकर उसे पीछे से पकड़ लेता है। ये सब भी लाइव स्ट्रीमिंग में रिकॉर्ड हो रहा था और वहाँ पर रेन के फ़ैन भी आ जाते हैं, जिसकी वजह से साउदी का फ़ोन भी उसी फील्ड में खो जाता है। और एक बार फिर से यूहेंग उसे बचाने आ जाता है। वो उसे अपना ब्लेज़र देता है और दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार से देखने लगते हैं। घर जाते वक्त रास्ते में बहुत अंधेरा होता है, जिसकी वजह से यूहेंग बहुत डर रहा था, लेकिन साउदी उसे समझाती है कि डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। लेकिन रास्ते में उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। वो साउदी के कंधे पर सर रखता है और कहता है कि प्लीज़ मुझे अपने घर ले चलो। वो लोग घर पहुँचते हैं।
वो साउदी से कहता है कि तुम मेरे पीछे कहाँ जा रही हो, मैं शावर लेने जा रहा हूँ। तो वो युएंग को अपना हाथ दिखाती है क्योंकि उसने उसका हाथ कस के पकड़ा हुआ था। युएंग उसका हाथ छोड़ता है, देन साउदी वहाँ से चली जाती है। रात को जब युएंग सो रहा होता है तब वह वही सारे मोमेंट्स के बारे में सोच रहा होता है और कहता है कि जब भी मैं साउदी के बारे में सोचता हूँ मेरी हार्ट बीट बहुत तेज़ हो जाती है, क्या मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। फिर वो सो जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तब साउदी कल के लिए उसे थैंक यू कहती हैं। जब वो लोग सफाई कर रहे होते हैं तब साउदी ग्लास पर एक फ़नी सा फेस बनाती है जिसे देखकर यूएंग हंसने लगता है। साउदी बोलती है कि तुम हंसे ना, हंसे ना, तो वो बोलता है नहीं मैं नहीं हंसा। उसके बाद साउदी जब लैपटॉप में अपना अकाउंट चेक करने जाती है तो उसका लैपटॉप चल ही नहीं रहा होता है। वो सोचती है कि मैं यूएंग का कंप्यूटर यूज़ कर लेती हूँ। वो बाहर आकर देखती है तो यूएंग नहीं होता है, वो शावर ले रहा होता है। तो वो उसका कंप्यूटर यूज़ करने लगती है। जब वो कंप्यूटर चला रही होती है तो उसे पता नहीं होता है कि गेमिंग का लाइव स्ट्रीम ऑन है। यान उसे देख लेता है और वो यूहेंग को कॉल करके बताता है। जब साउदी अपना अकाउंट ओपन करती है तो उसके कंप्यूटर में भी अकाउंट ओपन नहीं हो रहा होता। तभी वहाँ पर यूहेंग आ जाता है और उसके बहुत ज़्यादा क्लोज चले जाता है। साउदी सोचती है कि अब तो फंस गई मैं, और वो घबरा कर उठ जाती है। देन यूहेंग उसे बहुत सारे मोबाइल दिखाता है और कहता है कि जो पसंद आए ले लो। तो वो उसमें से एक फ़ोन चूज़ करती है। वो कहता है कि ये सब स्पॉन्सरशिप की तरफ से मिले हैं और वो उसे और भी स्टफ दिखाता है और उसे अनबॉक्सिंग करने के लिए कहता है।
एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि यूएंग जब साउदी का लैपटॉप ठीक कर रहा होता है तो साउदी उसके बहुत क्लोज चली जाती है। यूएंग उसे देखने लगता है और फिर कहता है कि तुम मेरे काम में डिस्टर्ब कर रही हो, जाओ जाकर मेरा रूम क्लीन करो, तब तक मैं तुम्हारा लैपटॉप फिक्स करता हूँ। तो साउदी हाँ मैं जाती हूँ बोलकर चली जाती है। जब यूएंग साउदी का लैपटॉप ठीक कर लेता है तो वो उसका फ़ैन अकाउंट चेक करता है जिसमें रेन के फ़ैन साउदी को कुछ ज़्यादा ही क्रिटिसाइज़ कर रहे थे। यूएंग यान को कॉल करके साउदी का फ़ैन अकाउंट सील करने के लिए कहता है और कहता है कि उसे पता ना चले। जब साउदी बॉक्सेस लेकर आती है तो बोलती है कि मेरा लैपटॉप ठीक हो गया क्या, वो अपना फ़ैन अकाउंट चेक करने जाती है, लेकिन यूएंग उसे रोक देता है और उसे पकड़ कर कहता है कि तुम्हारे आईलैशेस बहुत ही सुंदर है। तो वो बोलती है कि हाँ मुझे पता है। कुछ देर बाद वो अपना फ़ैन अकाउंट चेक करती है तो उस पर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं होता। ये देखकर वो बहुत उदास हो जाती है। वो बोलती है कि मैं कुछ देर अकेले रहना चाहती हूँ। देन वो शावर लेने चली जाती है। वहाँ पर देखती है कि अपने कपड़े तो बाहर ही भूल गई है, तो उसे यूहेंग का शर्ट दिखाई देता है। वो उसे पहनकर बाहर चली जाती है। वो बचते बचाते जा ही रही होती है, फिर भी यूहेंग उसे देख लेता है। वो कहती है कि सॉरी मैं अपने कपड़े भूल गई थी। देन वो मिरर में देखकर डिफरेंट डिफरेंट पोज करने लगती है। जिसके बाद जब साउदी फैक्ट्री जाती है तो उसी फेमस डिज़ाइनर मिस्टर डिंग को देखती है। वो उसे अपनी कंपनी में काम करने के लिए बोलते हैं, वो मान जाती है। इधर जब यूहेंग अपनी टीम के साथ होता है तभी वहाँ पर सोनियन आ जाती है। वो कहती है कि तुम मेरा कॉल अटेंड नहीं कर रहे थे इसलिए तुम्हें देखने आ गई। उसके साथ विजयन भी आ जाता है।
यूहेंग सुनियन की बात को इग्नोर कर देता है। तब विजहैन एरोगेंटली यूहेंग से बात करने लगता है। यूहेंग उसे जाने के लिए कहता है, तब सुनियन उसे वहाँ से लेकर चली जाती है। देन साउदी फर्स्ट डे अपनी जॉब पर जाती है और वो बहुत ज़्यादा खुश रहती है, लेकिन उसके मैनेजर मिस वाई और कलीग बात करते हैं कि इसे देखकर तो नहीं लगता कि इसमें कोई टैलेंट है, मिस्टर डिंग ने इसे यहाँ क्यों भेजा होगा। इधर रेन साउदी को देने के लिए हाफू ड्रेस पसंद करता है। साउदी हाफू देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। यूहेंग कहता है कि बहुत ज़्यादा गंदा है, बहुत डस्ट है इसमें, क्लीन कर लेना। तो साउदी कहती है कि हाँ हाँ मैं कर लूँगी, तुम जाओ। देन यान और बिंग बैठकर बातें कर रहे होते हैं। फिर जब बिंग अचानक उठती है तो यान डर कर गिरने लगता है। तभी बिंग उसे पकड़ लेती है और दोनों के बीच एक रोमांटिक सा सीन देखने को मिलता है। देन साउदी यूहेंग के पास जाकर बोलती है कि मुझे कुछ देर के लिए तुम्हारा लैपटॉप दे दो, मेरा इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रहा है, मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन निकालना है। तो यूहेंग मना कर देता है कि तुम ख़राब कर दो तो तुम्हें जो भी चाहिए तो मुझे लिख कर दे दो, मैं तुम्हें इन्फॉर्मेशन निकाल कर दे दूँगा। यूहेंग उसे लैपटॉप इसलिए नहीं दे रहा होता क्योंकि उसने अगर कमेंट्स देख लिए तो उसे बहुत बुरा लगेगा। जिसके बाद बिंग यान से कह रही होती है कि तुम लोग साउदी को क्यों नहीं बता रहे सब, उसे भी तो पता होना चाहिए कि लोग कैसे कमेंट्स कर रहे हैं। तो यान मना कर देता है कि यूहेंग ने मना किया है। देन न्यूज़ दिखाई जाती है जहाँ पर रेन और साउदी के बारे में न्यूज़ चल रही होती है। इधर रेन बाहर साउदी का वेट कर रहा होता है। साउदी मार्केट में यूहेंग के साथ होती है। तभी यूहेंग के पास यान का कॉल आता है कि साउदी के आसपास ही रहना, रिपोर्टर उसे ही ढूंढ रहे हैं। तो यूहेंग एक हैट खरीद कर उसे पहना देता है और उसे वहाँ से लेकर जाने लगता है। तभी रेन भी देख लेता है और आ जाता है। साउदी उसे पकड़ लेती है। रेन उसे कहता है कि तुम्हें उस बात का नहीं पता, तो यूहेंग पीछे से उसे कहता है कि उसे कुछ मत बताना। तो रेन कहता है कि चलो ऊपर जाके बात करते हैं। ऊपर आके साउदी ड्रेस चेंज करने चली जाती है। तब रेन यूहेंग से कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही ओवर रिएक्ट नहीं कर रहे हो, अब ये मत कहना कि तुम्हें साउदी से प्यार हो गया है। तो यूहेंग कहता है कि प्यार का तो पता नहीं, लेकिन साउदी यहाँ से नहीं जाएगी। देन साउदी उनके लिए खाना बनाने के लिए सब्जी कट कर रही होती है और सोच रही होती है कि आज यूहेंग ने रेन को अंदर कैसे आने दिया। ये सोचने में उसका हाथ कट जाता है। उसकी आवाज़ सुनकर यूहेंग और रेन भागकर आते हैं और दोनों उसका हाथ पकड़ लेते हैं। तो साउदी हंसने लगती है और कहती है कि ये तो किसी ड्रामे का सीन लग रहा है। देन वो खाना खाने बैठते हैं जहाँ पर साउदी यूहेंग को अपने हाथ से देती है। ये देखकर रेन जलस होता है। तभी वहाँ पर बिंग और यान भी आ जाते हैं। बिंग साउदी से कहती है कि रेन का कज़न मुझसे तुम्हारे बारे में पूछ रहा था, लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं बताया। एक बार रेन मेरे हाथ आने दो, फिर मैं उसे बताती हूँ। तो साउदी कहती है कि फिर पीछे भी देख लो। जैसे ही बिंग रेन को देखती है उसे मारने लगती है। तभी वहाँ पर रेन का कज़न आ जाता है। वो रेन को साथ चलने के लिए कहता है। तब यूएंग उसे पकड़कर भेज देता है। देन साउदी बिंग से कहती है कि रेन जो मेरे कैमरे में आया था उसके बारे में मुझे कुछ भी नहीं मिला, शायद उस बारे में कोई बात नहीं कर रहा। नाइट में साउदी यूएंग को साथ में स्टार देखने के लिए कहती है, लेकिन वो मना कर देता है और पूछने लगता है कि अगर तुम्हारे मिलियंस में फैंस हो तो तुम्हें कैसा लगे। साउदी कहती है कि मुझे तो बहुत अच्छा लगेगा। वो कहता है कि अगर वो फैंस तुम्हारे बारे में बातें बनाएं तो साउदी कहती है कि तो क्या, मैं उनकी बातों को इग्नोर कर दूँगी।
वो विंडो को आगे करके कहती है कि जैसे तुम उस साइड हो और मैं इस साइड हो तो तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। हाफू के ड्रेसेस बनाना मेरा ड्रीम है और मैं उसे पूरा कर कर ही रहूँगी। जिसके बाद साउदी मुंह से भाप निकाल कर कुछ लिखने लगती है और कहती है कि मैं बचपन में करती थी। तो यूएंग उससे पूछता है कि तुम्हें ये किसने सिखाया। साउदी कहती है कि पहले इधर आओ फिर बताऊंगी, और मुंह पलट कर विंडो से टिक कर खड़ी हो जाती है। जब यूएंग विंडो हटाता है तो साउदी गिरने लगती है। यूएंग उसे पकड़ लेता है और दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। जिसके बाद यूएंग उसे गुड नाइट बोलकर वहाँ से चला जाता है। देन साउदी उसी इंडस्ट्री में दिखाई जाती है जहाँ पर मिस वाई ने एक मीटिंग रखी थी, जहाँ पर सभी लड़कियाँ अपने अपने डिज़ाइंस बनाकर उन्हें देने लगती हैं। इतने में वहाँ पर मिस्टर डिंग आ जाते हैं। वो उन डिज़ाइंस में से तीन डिज़ाइन सेलेक्ट करते हैं, जिसमें से दो तो मिस वाई के होते हैं और तीसरा साउदी का होता है। तो मिस्टर डिंग कहते हैं कि इसमें कुछ तो टैलेंट है, तभी तो मैं इसे यहाँ लेकर आया हूँ। ये सुनकर साउदी बहुत खुश हो जाती है। देन हम सुनियन और विजयन को देखते हैं। विजयन सुनियन से कहता है कि अगर तुम इस लड़की को सबक सिखाना चाहती हो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। ये सुनकर सुनियन वहाँ से चली जाती है। रेन जब मीटिंग में होता है तब उसे एक मैसेज आता है जिसमें साउदी के बारे में कुछ होता है। ये देखकर वो जल्दी से उठकर चला जाता है। देन साउदी घर के बाहर खड़ी होती है, तभी वहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स आ जाते हैं, क्योंकि अब उन्हें पता चल चुका था कि यूहेंग का घर कहाँ पर है और वो यूहेंग के साथ ही रहती है। वो लोग साउदी से क्वेश्चन करने लगते हैं कि तुम एक ही टाइम में रेन के साथ भी होती हो और यूहेंग के घर पर भी रह रही हो, तुम्हारा दोनों से क्या रिश्ता है। साउदी को तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता। इधर यूहेंग और यान आ रहे होते हैं, उन्हें भी पता चल जाता है कि साउदी प्रॉब्लम में है। वो जल्दी से निकलते हैं, लेकिन तब तक वहाँ पर रेन आ जाता है और वो सबसे कह देता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है। ये सुनकर साउदी तो शॉक्ड हो जाती हैं। फिर सब पूछने लगते हैं कि तो ये यूहेंग के घर पर क्यों रह रही हैं। तो रेन जब देखता है कि सामने से यूहेंग भी आ रहा है तो वह कह देता है कि यूहेंग साउदी का भाई है, आप चाहो तो यूहेंग से पूछ लो। सारे रिपोर्टर्स यूहेंग के पास माइक लेके जाते हैं और उससे पूछते हैं कि साउदी आपकी क्या लगती है, क्या सच में आप उसके भाई हैं। और साउदी भी उसे ही देख रही होती है कि ये क्या बोलेगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में सब यूहेंग से पूछते हैं कि क्या सच में साउदी आपकी सिस्टर है, तो यूहेंग कहता है कि हाँ, और अगर किसी ने मेरी सिस्टर को तंग किया तो अच्छा नहीं होगा। ये सुनकर साउदी तो शॉक्ड हो जाती है, सोचती है कि इसने मुझे सिस्टर कैसे बोल दिया। रेन साउदी को अपने साथ ले जाता है। यूहेंग को बाद में होश आता है कि साउदी तो उसके पास से जा रही है। वो साउदी के पास जाने की कोशिश करता है, लेकिन रिपोर्टर्स उसे आगे ही नहीं जाने देते। फिर रेन साउदी को अपने घर ले जाता है, जहाँ पर पहले से तियान आई होती है। वो साउदी से मिलकर वहाँ से चली जाती है। इधर यूहेंग अपने घर पर आ जाता है। यान उसे कहता है कि तुमने ये क्यों कहा कि साउदी तुम्हारी सिस्टर हैं, अगर ऐसा तुमने उसे बचाने के लिए किया है फिर भी तुमने ठीक नहीं किया। यान साउदी को वापस लाने के लिए कहता है, लेकिन यूहेंग मना कर देता है और उसे भी वहाँ से भेज देता है। इधर साउदी को रेन उसके रूम में ले जाता है जो उसने साउदी के लिए ही तैयार किया था। साउदी रेन से जाने के लिए कहती है और कहती है कि मैं कुछ टाइम अकेले रहना चाहती हूँ, और वहाँ पर बैठकर रोने लगती है कि उसने मुझे अपनी सिस्टर क्यों कहा, उसने मुझसे झूठ क्यों कहा कि मेरे साथ उसकी डिफ़िकल्टीज कम हो जाती हैं। तो रेन कहता है कि कोई बात नहीं, अब तुम यहाँ आ गई हो ना, अब तुम उसके घर कभी मत जाना।
दूसरी तरफ यूहेंग साउदी को बहुत मिस कर रहा होता है, उसे हर जगह साउदी की मेमोरीज दिखाई दे रही थी। इधर बिंग साउदी से मिलने आती है, लेकिन रेन उसे रोकने लगता है। तो बिंग उसे कहती है कि तुम कौन होते हो साउदी को अपनी गर्लफ्रेंड बनाने वाले, और वो साउदी के पास चली जाती है। साउदी से उसे कुछ ना बताने के लिए सॉरी बोलती है और उसे कहती है कि तुम यहाँ रेन के पास क्यों रह रही हो, यूहेंग के घर चली जाओ। लेकिन साउदी मना कर देती है। ये बात रेन भी सुन लेता है और वो बिंग को पकड़कर बाहर भेज देता है। इधर यूहेंग उदास बैठा होता है, तभी उसके घर की डोरबेल बजती है। यूहेंग को लगता है कि साउदी वापस आ गई है, तो वो अपने हेयर ठीक करने लगता है और बुक लेकर बैठ जाता है। लेकिन असल में तो यान और बिंग आए हुए थे। वो लोग यूहेंग को ब्रेकफास्ट करने के लिए कहते हैं, लेकिन वो पौधों में पानी देने लगता है। यान यूहेंग के पास आकर कहता है कि तुम्हें साउदी को वापस ले आना चाहिए, उसके बिना घर खाली खाली लग रहा है। बिंग कहती है कि हाँ, मुझे भी यही लगता है, लेकिन यूहेंग कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता है। तभी बिंग कहती है कि मुझे साउदी ने कहा था कि वो कभी वापस नहीं आएगी, क्योंकि यूहेंग ने सबके सामने कहा था कि वो उसका भाई है, इसलिए वो बहुत गुस्सा है और मैं भी साउदी को मनाने नहीं जाने वाली हूँ। तभी यूहेंग गुस्से से कहता है कि मैंने नहीं बोला था उसे जाने के लिए, वो अपनी मर्जी से गई है, मैं भी नहीं जाने वाला उसे मनाने और उसे लेने भी नहीं जाऊँगा। तो यान कहता है कि तुम नहीं जाओगे तो फिर क्यों इतना सैड हो। और फिर वो बिंग से कहता है कि चलो ब्रेकफास्ट करते हैं, अभी बॉस का मूड बहुत ख़राब है। इधर साउदी सैड होकर बैठी होती है। रेन उसे खुश करने की कोशिश करता है, लेकिन वो तो कुछ और ही ख्यालों में होती है। रेन उससे पूछता है कि तुम यूएंग के बारे में सोच रही हो। साउदी कहती है नहीं, मैं सोच रही थी कि मेरा सामान और डिज़ाइंस तो यूएंग के घर पर ही है, मैं वहाँ से ले आती हूँ। रेन भी साथ जाने के लिए कहता है, लेकिन साउदी मना कर देती है। फिर वो कहता है कि प्लीज़ मैं बाहर ही खड़ा रहूँगा, तो वो मान जाती है। इधर यान और बिंग साउदी को वापस लाने के लिए प्लानिंग कर रहे होते हैं। यूहेंग भी सब सुन रहा होता है, लेकिन ऐसे प्रिटेंड करता है कि वो नहीं सुन रहा। वो लोग प्लानिंग करते हैं कि अगर यूहेंग बीमार होने की एक्टिंग करे तो, बट यान कहता है कि मेरे बॉस का एक्टिंग स्किल ना बहुत ख़राब है, उन्हें ना ड्रिंक करवा के टुल कर देते हैं। बिंग कहती है कि लेकिन यूहेंग का तो वीक स्टमक है ना। यान कहता है कि इतना रिस्क तो लेना पड़ेगा अगर साउदी को बुलाना है तो। वो लोग यूहेंग को ड्रिंक देते हैं तो यूहेंग मना कर देता है और कहता है कि उसकी चॉइस थी घर छोड़ के जाने की, मैं ये सब नहीं करूँगा। तभी वहाँ पर साउदी आ जाती है और सब सुन लेती है। वो कहती है कि हाँ, मेरी चॉइस थी घर छोड़ के जाने की, मैं बस यहाँ अपना सामान लेने आई हूँ, मैं तुम लोगों को डिस्टर्ब भी नहीं करूँगी। यान और बिंग उसे रोकने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो अपना सामान पैक करती है। वो चाहती है कि यूहेंग उसे रोके, लेकिन वो नहीं रोकता। वो रोकना तो चाहता था, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं रोकता। साउदी वहाँ से चली जाती है। नीचे रेन उसका वेट कर रहा होता है। वो साउदी को देख के बहुत खुश होता है, क्योंकि उसे बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि साउदी वापस आएगी। साउदी का तो बिल्कुल मन नहीं था जाने का, लेकिन उसके पास कोई चॉइस भी नहीं थी, उसे रेन के साथ जाना पड़ा। ऊपर यान कहता है कि पता नहीं इसे क्या हो गया है, अब मैं कुछ नहीं कर सकता। बिंग भी कहती है कि मैं भी गिव अप करती हूँ, और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। तब यूहेंग सोचता है कि मैं साउदी को वापस कैसे लाऊंगा, वो बहुत उदास होता है।
इधर रेन साउदी से कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए सरप्राइज़ प्लान किया है। तभी पावर कट हो जाती है। साउदी को याद आता है कि यूहेंग को अंधेरे में बहुत ज़्यादा डर लगता है। वो भागती भागती जाती है लेकिन देखती है कि बाहर तो लाइट है। तभी रेन उसके लिए केक लेकर आता है। इधर यूहेंग के पास एक कॉल आता है। वो कहता है कि आप जिस लड़की को ढूंढ रहे हो उसका नाम लिन साउदी है। यूहेंग साउदी का नाम सुनकर दौड़ते हुए जाता है, कैब पकड़ता है लेकिन वो ट्रैफिक में फंस जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही होती है। इधर रेन ट्रेडिशनल ड्रेस पहनकर आता है और साउदी को साथ डांस करने के लिए कहता है। पहले तो वो मना कर देती है, फिर मान जाती है। दोनों डांस कर रहे होते हैं और यूहेंग बाहर से बारिश में भीगते हुए उन्हें देख रहा होता है। दोनों को खुश होकर डांस करते देख उसे बहुत बुरा लगता है। वो साउदी को कॉल भी करता है लेकिन डांस में बिजी होने की वजह से वो देख नहीं पाती। यूहेंग उदास होकर वहाँ से चला जाता है। जब साउदी यूहेंग का मिस कॉल देखती है तो उसे रिटर्न कॉल करती है लेकिन कॉल नहीं लगता। साउदी सैड होकर बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है। वो रेन से कहती है कि मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहा है, यूहेंग ने मुझे पता नहीं क्यों नहीं रोका। इधर यूहेंग को हम उसी विंडो के पास देखते हैं जहाँ पहले साउदी ने उसे आने के लिए कहा था। यूहेंग वहाँ से देखता है कि साउदी ड्रंक होकर उसके घर के पास ही आ रही है। वो जल्दी से उसके पास जाता है। साउदी उसके गाल पकड़कर कहती है कि तुम यूहेंग हो ना, तुमने मुझे जाने से क्यों नहीं रोका, तुम तो मुझे रोक सकते थे ना। तभी यूहेंग साउदी को किस कर लेता है। रेन भी ये सब देख रहा होता है। फिर वो साउदी को वहीं छोड़कर चला जाता है। साउदी वापस घर आ जाती है। सुबह वो सोचती है कि यूहेंग अभी तक जगा नहीं है, मुझे उसे जगाना चाहिए। जब साउदी उसे जगाने जाती है तो देखती है कि उसे तो बहुत ज़्यादा फीवर है। वो उसे थर्मामीटर देती है लेकिन यूहेंग मना कर देता है और कहता है कि मैं ठीक हूँ। तो साउदी कहती है कि जैसा मैं बोल रही हूँ वैसा करो। उसे ज़बरदस्ती थर्मामीटर देती है तो यूहेंग उसे डांट कर बेड पर सुला देता है और कहता है कि तुम सबको ऐसे ही ट्रीट करती हो, क्या रेन का भी ऐसे ही ध्यान रखती थी? तो साउदी कहती है कि क्या बकवास कर रहे हो, लगता है तुम्हारा फीवर ब्रेन तक पहुंच गया है। यूहेंग उसके क्लोज जाने लगता है, तभी वो सो जाता है। साउदी उसे ब्लैंकेट ओढ़ाकर वहाँ से चली जाती हैं। वो उसका अच्छे से ख्याल रखती है, टाइम पर खाना और मेडिसिन देती है। ये सब करते करते वो बहुत थक जाती है और यूहेंग के साथ ही सो जाती है। जब उसकी आँख खुलती है तो वो यूहेंग का फीवर चेक करती है जो कि अब ठीक था। वो वहाँ से चली जाती है। ये सब देखकर यूहेंग को बहुत ही अच्छा लग रहा होता है। जब साउदी उसके लिए सूप लेकर आती है तो उससे पूछती है कि मैं कल रात तुम्हारे घर पर कैसे आई, तो वो झूठ बोलता है कि तुम कंटिन्यूसली डोरबेल बजा रही थी तो मुझे गेट खोलना पड़ा और तुम कह रही थी कि तुमने मुझे जाने से क्यों नहीं रोका और मुझे हग भी किया और तुमने तो मुझे किस भी किया था। ये सब सुनकर साउदी एम्बेरस फील करती है। फिर वो यूहेंग को अपने हाथ से खाना खिलाती है। यूहेंग उसे कहता है कि अब तुम मुझे कभी छोड़कर मत जाना। साउदी उसे कहती है कि मैं ऐसा क्यों करूं, तो यूहेंग कहता है कि तुमने मेरे साथ रात को जो किया उसके बदले तुम इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ले ही सकती हो, इतना तो तुम्हें करना पड़ेगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि साउदी यूएंग को खाना खिला रही होती है और कहती है कि मैं अब्रोड में रहती थी ना, तो ये सब कॉमन है, ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। यूएंग पूछता है कि तुम अब्रोड कब गई थी, तो वो बताती है कि मैं बचपन से वही रही हूँ। यूएंग पूछता है क्या तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारे से अच्छे से बिहेव करते हैं, तो साउदी कहती है तुम ना बहुत ही वियर्ड क्वेश्चन कर रहे हो, किसके पेरेंट्स अपने बच्चों के साथ मिसबिहेव करते हैं। यूएंग कहता है नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही पूछ रहा था। इसी बीच बिंग का कॉल आ जाता है। साउदी यूएंग से कहकर जाती है कि सारा खाना फिनिश करना, कुछ मत छोड़ना, मैं बाद में चेक करूँगी। बिंग साउदी से कहती है कि तुम वापस आ गई, बहुत अच्छा किया। तभी बिंग के पास यान आ जाता है और कहता है कि साउदी वापस आ गई, चलो हम सेलिब्रेट करते हैं। और उसे हक करने जा ही रहा था, वो उठ जाती है और यान सोफे पर गिर जाता है। ये सब सुनकर साउदी पूछती है कि तुम दोनों क्या रिलेशनशिप में हो, तो बिंग बोलती है कि नहीं। यान पूछता है कि बॉस आज ऑफिस नहीं आए, तुम दोनों घर पर क्या कर रहे हो। साउदी कहती है कि हम दोनों घर पर क्या कर रहे होंगे, कुछ नहीं, बस यूहंग की तबीयत ख़राब हो गई है इसलिए मैं उसकी देखभाल कर रही हूँ। दोनों यूहंग की तबीयत के बारे में पूछने लगते हैं। बिंग तो कुछ ज़्यादा ही पागल हुए जा रही थी कि यूहंग को क्या हो गया है। वो दोनों सुपरमार्केट जाते हैं और यूहंग के लिए बहुत सारा सामान खरीद कर उसके घर आ जाते हैं। बिंग तो पागल ही हुए जा रही थी यूहंग से मिलने के लिए। यान साउदी से कहता है कि मैं आज के बाद बिंग के साथ कभी शॉपिंग नहीं जाऊंगा। साउदी बोलती है कि इतना सारा सामान। यान कहता है कि ये सब बिंग ने यूहंग के लिए खरीदवाया है। इधर बिंग यूहंग के पास पहुंच जाती है। यूहंग साउदी को आवाज़ देता है। वो बिंग को यूहंग के पास जाने से रोकती है। बिंग कहती है कि मैंने यूहंग के लिए बहुत सारी मेडिसिन्स खरीदी है, वो दिखाने भी लगती है। साउदी यान से कहती है कि तुम उसकी हर बात में हाँ में हाँ क्यों करते हो, तुम इससे इतना डरते क्यों हो। यान कहता है कि मैं इससे फाइटिंग में नहीं जीत पाता हूँ। साउदी कहती है कि मैं भी। और दोनों हक करने ही जा रहे होते हैं, तभी यान को यूहंग रोक देता है। फिर वो बैठ के बातें कर रहे होते हैं। साउदी बताती है कि वो बारिश में भीग गया था। यान कहता है कि इसीलिए उसे कोल्ड हो गया है। बिंग कहती है कि मैं यूहंग के लिए खाना बनाने जा रही हूँ। साउदी कहती है मैं भी हेल्प कर देती हूँ। बिंग मना कर देती है। देन साउदी यान को हेडफोन्स देती है और कहती है कि तुम्हारे बॉस के हैं, उन्हें नहीं चाहिए। यान कहता है कि मुझे पता है बॉस ने मेरे लिए ही लिए हैं। देन वो साउदी के डिज़ाइन किए हुए हाफू ड्रेसेस देखने लगता है, उसकी बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ करता है। साउदी ये सब सुनकर बहुत खुश हो जाती है और उसे एक ड्रेस पहनने के लिए भी दे देती है। इधर रेन भी मॉल में एक ड्रेस को देखकर साउदी और यहंग की किस को याद करता है और बहुत सैड होता है। इधर यान ट्रेडिशनल ड्रेस पहनकर आ जाता है। साउदी उसकी बहुत तारीफ़ करती है। यूहेंग भी सुनकर उसे देखने के लिए गेट के पास आता है। यान पूछता है कि ज़्यादा हैंडसम कौन है, मैं या फिर मेरे बॉस। साउदी कहती है कि ऑफकोर्स तुम, तुम्हारे साथ उसका कोई कंपेयर नहीं है, कितने हैंडसम हो तुम। ये सब यूहेंग भी सुन रहा होता है। वो लोग यूहेंग को देख लेते हैं। यान पूछता है कि बॉस आप यहाँ पर कब से खड़े हो। यूहेंग कहता है कि जब तुम ये पूछ रहे थे कि ज़्यादा हैंडसम कौन है। यान कहता है कि बॉस मेरा वो मतलब नहीं था। साउदी कहती है कि मैंने क्या गलत बोला, ये हाफू ड्रेस में इतना हैंडसम लग ही रहा है। यूहेंग कहता है कि मेरा मतलब हैंडसम वाली बात से है। साउदी को कुछ समझ नहीं आता। यान कहता है कि बॉस चाहते हैं कि तुम उनके लिए हाफू ड्रेस लेकर आओ। साउदी पूछती है कि तुम श्योर हो।
यूएंग कहता है कि मुझे यही वाला ड्रेस चाहिए। साउदी कहती है कि तुम्हें तो माइसोफोबिया है ना। यूएंग कहता है कि इसके बाद मैं शावर ले लूँगा। यूएंग ये सब इसलिए कर रहा था क्योंकि साउदी ने यान की बहुत तारीफ़ की, जिससे उसको बहुत जेलस फील हो रहा था। यूएंग हाफू ड्रेस पहनकर आता है जिसमें वो बहुत हैंडसम लग रहा था। साउदी तो उसे देखती ही रहती है और बिंग तो उसे देखकर उछलने लगती है, इसलिए यान उसे वहाँ से उठाकर ले जाता है। यूएंग पूछता है कि अब बताओ कौन ज़्यादा हैंडसम है। साउदी कहती है कि तुम दोनों ही हैंडसम हो। यूएंग कहता है कि जब वो हाफू ड्रेस पहना था तब तो तुम बड़ी तारीफ़ कर रही थी उसकी, और जब मैं पहना हूँ तो तुम मेरे बारे में कुछ नहीं बोल रही हो। वो कहती है कि तुम्हारा कान रेड हो रहा है, कहीं तुम्हें फीवर तो नहीं, और चेक करने लगती है। वो उसका हाथ पकड़ लेता है, तभी उन्हें यान की आवाज़ आती है। वो दोनों देखने जाते हैं। यान बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग कर रहा होता है। साउदी उसे पानी देती है। यान कहता है कि इसने पता नहीं खाने में क्या मिला दिया था, शायद पॉइजन मिला दिया था क्या। यूएंग कहता है कि तुम जाओ डॉक्टर को दिखा दो। बिंग यूएंग को वही खाना देने लगती है। साउदी उसे रोकती है और कहती है कि मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था ना कि मैं इसका ध्यान रखूँगी। जिसके बाद वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। यूएंग कहता है कि तुम्हारी फ्रेंड कुछ ज़्यादा ही नहीं करती। साउदी कहती है कि टेंशन मत लो, अब नहीं करेगी। साउदी बैठकर यूएंग के बारे में सोच रही होती है। वो बोलती है कि मैं उसके बारे में क्यों सोच रही हूँ, मुझे अपने काम पर फोकस करना होगा। फिर वो बहुत देर में एक ड्रेस डिज़ाइन करती है, उसका नाम माई इटर्नल रखती है। देन जब वो ऑफिस जाती है तो उसके कलीग्स उसके और रेन के बारे में बात कर रहे होते हैं। साउदी को ये सब सुनकर बहुत बुरा लगता है। मिस वाई भी उसे कहती है कि इस सब की वजह से तुम्हें काम छोड़ना होगा। वो काम छोड़कर चली जाती है। वो जा ही रही होती है तभी उसे मिस्टर डिंग मिल जाते हैं। दोनों बैठ के बातें करते हैं। मिस्टर डिंग उससे कहते हैं कि ट्रेडिशनल डिज़ाइन को लेकर तुम्हारे अंदर बहुत ही यूनिक टैलेंट है, क्यों ना तुम अपना ब्रांड बिल्डअप करो। तो वो बोलती है कि मैं सोच ही रही थी लेकिन मेरे पास अभी भी एक्सपीरियंस नहीं है। मिस्टर डिंग कहते हैं कि तुम कर सकती हो, मैं तुम्हें और भी प्रोफेशनल डिज़ाइनर से मिलवा दूंगा। साउदी बोलती है कि थैंक यू सो मच, मैं आपको कभी डिसअपॉइंट नहीं करूँगी। इधर यूएंग जानबूझकर थर्मामीटर का टेम्परेचर बढ़ा लेता है। जब साउदी आती है तो वो बोलता है कि मेरा फीवर बहुत बढ़ गया है और उससे पूछता है कि तुमने काम छोड़ दिया, क्या हुआ। तो साउदी कहती है कि कुछ नहीं, और उसका फीवर चेक करती है तो बहुत ज़्यादा होता है। वो बोलती है कि चलो हॉस्पिटल चलते हैं, लेकिन यूएंग मना कर देता है और कहता है कि क्यों ना तुम मुझे हग कर लो। वो कहती है कि फीवर की वजह से तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, चलो हॉस्पिटल चलो। वो ज़बरदस्ती करने लगती है, खींचातानी में वो यूहंग के ऊपर गिर जाती है। दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। फिर वो उठ जाती है और यूहंग से कहती है कि तुम्हारा फेस रेड हो गया है। वो कहता है कि मुझे रेस्ट करना है, तो साउदी भी उसी के पास बैठ जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग यूहंग देखता है कि साउदी गमले में प्लांट्स लगा रही होती है। यूहंग उसके पास जाता है। साउदी उसे मिट्टी देती है स्मेल करने के लिए, लेकिन यूहंग मना कर देता है और उसके हाथ पकड़ लेता है। दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। साउदी के हाथ से मिट्टी यूहंग के हाथ में गिर जाती है। यूहंग तो उसे देखे ही जा रहा होता है। साउदी कहती है कि तुम्हारे हाथ में मिट्टी है। वो उसके हाथ से मिट्टी हटाती है और हैंड वॉश करने में भी उसकी हेल्प करती है। यूहंग तो बस उसे ही देखे जा रहा था और उसके हाथ पकड़ लेता है। फिर वो कहता है कि मैं शावर लेने जा रहा हूँ और चला जाता है। साउदी वहीं खड़ी ब्लश करने लगती है और यूहंग की तो हार्ट बीट बहुत तेज़ हो गई थी।
वो सोचता है कि लगता है कि मैं पागल हो जाऊंगा, मुझे डॉक्टर को दिखाना ही पड़ेगा। एपिसोड की स्टार्टिंग में यूहेंग को यान का कॉल आता है। वो कहता है कि बॉस हम लोग प्रैक्टिस के लिए रेडी हैं। यूहेंग कहता है ठीक है मैं आता हूँ, और जो प्रैक्टिस मॉर्निंग में रह गई थी वो भी हम शाम को कर लेंगे। एक और बात, शाम को मीटिंग रखना है, मैं और मेंबर्स हायर करना चाहता हूँ सब्सटीट्यूट के लिए, तुम देख लेना। इधर साउदी यूहेंग के बारे में सोच रही होती है और बहुत खुश होती है। वो कहती है कि ये मैं क्या सोच रही हूँ, अपने सेंस में आओ साउदी और अपने आप पर कंट्रोल रखो। इधर यूहेंग ऑफिस में कॉफ़ी में शुगर डाल रहा होता है, वो भी साउदी के बारे में ही सोच रहा था। तभी यान आ जाता है। वो कहता है कि बॉस आप तो कॉफ़ी विदाउट शुगर पीते हैं, आज क्या हुआ? यूहेंग कहता है कि आज मैं शुगर वाली कॉफ़ी ट्राई करना चाहता हूँ। यान कहता है कि बॉस आपको कोई बात परेशान कर रही है क्या? यूहेंग कहता है कि हाँ एक बात है जो मुझे परेशान कर रही है। वो कहता है कि मेरा एक फ्रेंड है, उसे तुम नहीं जानते हो। यान कहता है कि नहीं बॉस, मैं तो आपके सारे फ्रेंड्स को जानता हूँ। यूहेंग उसको देखने लगता है तो फिर यान कहता है कि हो सकता है मैं नहीं जानता। यूहेंग कहता है कि मेरा एक फ्रेंड है, जब भी वो एक लड़की के पास जाता है वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता, वो उसके कुछ ज़्यादा ही करीब जाने की कोशिश करता है और उसके साथ टाइम स्पेंड करना भी उसे बहुत अच्छा लगता है। यान तो समझ गया था कि यूहेंग उसके किसी फ्रेंड के नहीं बल्कि खुद के बारे में ही बात कर रहा है। इधर साउदी भी बिंग से यही सब कहती है, अपनी किसी फ्रेंड का नाम लेकर। बिंग भी समझ जाती है कि साउदी अपने बारे में ही बता रही है। दोनों उनसे कहते हैं कि तुम्हारे फ्रेंड्स बीमार हैं। वो पूछते हैं कि ये किस टाइप की बीमारी है, तो वो कहते हैं कि उन्हें लव सिकनेस की बीमारी हो गई है। यूहेंग और साउदी पूछते हैं कि क्या ये पॉसिबल है। देन साउदी और बिंग एक फेमस डिज़ाइनर के पास जाते हैं जिनका एड्रेस साउदी को मिस्टर डिंग ने भेजा था। साउदी डोर नॉक करती है तो एक बंदा डोर ओपन करता है। वो कहती है कि मैं यहाँ मिस जियांग से मिलने आई हूँ, बट वो बोलता है कि मिस जियांग कोई गेस्ट से नहीं मिलना चाहती हैं। साउदी कहती है कि मैं यहाँ पर स्पेशली उनसे डिज़ाइन सीखने आई हूँ। वो बंदा बोलता है कि मिस जियांग बहुत लोगों को रिफ्यूज़ कर चुकी हैं। बिंग उसे मनाने की ट्राई करती है। वो कहती है कि हम लोग इतनी दूर से आए हैं, हमें रिजेक्ट मत कीजिए, लेकिन वो नहीं मानता तो बिंग उससे झगड़ा करने लगती है। साउदी उसे रोकती है। वो बंदा जल्दी से गेट बंद कर देता है। वो लोग फिर वापस आ जाते हैं। इधर यूएंग अपनी टीम के साथ गेम खेल रहा होता है। वो लोग जीत भी जाते हैं। वो यूएंग की पहली वाली टीम जीसा स्पोर्ट्स के साथ खेल रहे होते हैं। सुनियन कहती है कि उन लोगों का टीम वर्क बहुत अच्छा था, इसलिए वो जीत गए। ये सुनकर विजयन उस पर गुस्सा करने लगता है। वो कहती है कि तुम्हें मानना ही होगा कि यूएंग एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर है। विजयन कहता है कि मैं अपनी टीम को ट्रेन कर सकता हूँ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम चले जाओ यूहेंग की टीम में। ये सब सुनकर सुनियन उसे थप्पड़ मार देती है और कहती है कि एक दिन तुम जीसा स्पोर्ट्स को बर्बाद कर दोगे, और ये बोलकर वहाँ से चली जाती है। इधर बिंग और यान खाना खा रहे होते हैं। वो दोनों प्लानिंग करते हैं कि यूएंग और साउदी को रियलाइज़ करवाएंगे कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। यान यूएंग के पास जाकर कहता है कि वो लोग मिस जियांग से मिलने गए थे लेकिन नहीं मिल पाए, वो लोग वापस आ गए। आपने तो मिस जियांग की एक बार हेल्प की थी ना, तो आप उन्हें बोलकर एक बार उनको मिलवा दो। यूएंग कहता है कि ठीक है, मैं हेल्प करूँगा।
जिसके बाद यान कहता है कि बॉस मैं ट्रेनिंग से बहुत थक गया हूँ, क्या आप सैटरडे को छुट्टी नहीं रख सकते? युहेंग मान जाता है। फिर यान कहता है कि बॉस मुझे एक और बात बोलना है, मैं और सऊदी की फ्रेंड एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, इस सैटरडे हम घूमने जाने वाले हैं, क्या आप हमारे साथ चलोगे? युहेंग मना कर देता है। जब यान कहता है कि सऊदी भी हमारे साथ जा सकती है तो वो सोचने लगता है। वो लोग ओल्ड टाउन जाते हैं, युहेंग भी उनके साथ आता है। यान कहता है कि बॉस पहले तो आपने मना कर दिया था, फिर क्या हुआ? युहेंग कहता है कि सऊदी बहुत रो रही थी, मुझे साथ आने के लिए कह रही थी, इसलिए मैं आ गया, वरना मैं नहीं आने वाला था। फिर हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि युहेंग सऊदी से पूछता है कि क्या तुम सैटरडे को फ्री हो? तो वो बोलती है कि नहीं मैं फ्री नहीं हूँ। युहेंग कहता है कि तुम्हारी फ्रेंड और यान ओल्ड टाउन जा रहे हैं, क्या तुम उन लोगों के साथ जाना पसंद करोगी? तो वो मना कर देती है। फिर युहेंग कहता है कि तुम्हारा वहाँ का सारा एक्सपेंस मैं उठाऊँगा, तो फिर वो मान जाती है। सऊदी जो भी खरीद रही थी युहेंग उसका पेमेंट कर रहा था। जब यान पूछता है कि आप उन लोगों का पेमेंट क्यों कर रहे हो, तो वो कहता है कि मैं सिर्फ सऊदी का पेमेंट कर रहा हूँ, अपनी वाली का खुद करो। वो लोग एक रिजॉर्ट में जाते हैं। युहेंग सऊदी से कहता है कि मैं बहुत थक गया हूँ, तो सऊदी उसे पकड़ के सोफ़ा पर बिठा देती हैं। वो लोग दो रूम लेते हैं और रूम में चले जाते हैं। बिंग कहती है कि दो रूम हैं, एक छोटा रूम है और एक बड़ा। यान कहता है कि हम लोग छोटे रूम में रह लेंगे, तुम बड़ा रूम ले लो। बिंग कहती है कि हम लोग यहाँ सोने नहीं बल्कि मज़े करने आए हैं। साउदी कहती है कि युहेंग बहुत थक गया है, उसे आराम करने दो, चलो बिंग हम रूम में चलते हैं। तभी युहेंग अचानक कहता है कि नहीं नहीं, हम लोग यहाँ मज़े करने आए हैं तो मज़े ही करेंगे। वो लोग एक गेम खेलते हैं जिसके लिए वो टीम बनाते हैं। बिंग यान के साथ टीम बना लेती है तो साउदी को युहेंग की टीम में आना पड़ता है। वो लोग गेम खेलते हैं कि जिसकी फिंगर्स पहले डाउन होगी वो हार जाएगा और उन्हें क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे और बहुत ज़्यादा ड्रिंक करना होगा। वो लोग एक दूसरे से बहुत से क्वेश्चंस करते हैं। युहेंग यान की सारी करतूतें बिंग को बता देता है। वो तो उसके पीछे ही पड़ जाती है और उसकी खूब धुलाई करती है। देन सऊदी और युहेंग का बचपन दिखाया जाता है, जहाँ पर सऊदी कहती है कि मैं चाहती हूँ कि मुझे कोई मॉम डैड अडॉप्ट कर ले। युहेंग कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कोई अडॉप्ट करे, वरना मैं तुम्हें देख नहीं पाऊँगा। युहेंग से फिर क्वेश्चन पूछा जाता है कि तुम्हें फर्स्ट लव कब हुआ था। फिर फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि दोनों बचपन में एक दूसरे को पसंद करते थे। सऊदी युहेंग से कहती है कि मैं तुमसे शादी करूँगी, तो युहेंग कहता है कि तुम बड़ी हो जाओ फिर हम शादी करेंगे। युहेंग और सऊदी एक दूसरे को देख रहे होते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में सऊदी युहेंग से कहती है कि तुम हार गए। युहेंग उसे देखते हुए उसके कंधे पर सर रख के सो जाता है। सऊदी यान से पूछती है कि इसे क्या हुआ, तो यान कहता है कि बहुत बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गए हैं। सऊदी युहेंग को फिंगर से टच करती है तो वो एकदम से उठ जाता है। यान युहेंग को टिश्यू देता है और पूछता है कि बॉस क्या आप ठीक हैं? युहेंग स्माइल करता है। सब शॉक्ड हो जाते हैं। वो बिंग को भी स्माइल पास करता है। बिंग कहती है कि कितना चार्मिंग लग रहा है। यान बिंग से कहता है कि कल सुबह बॉस उठेंगे तो उन्हें इस सब के बारे में कुछ मत बताना। सऊदी कहती है कि ये वो युहेंग नहीं लग रहा है जिसे मैं जानती हूँ। युहेंग सऊदी के क्लोज जाता है। यान और बिंग को लगता है कि वो सऊदी को किस कर लेगा, लेकिन वो उसका रैबिट वाला बर्निंग ईयर ले लेता है और पहन लेता है और कहता है कि कैसा लग रहा हूँ, बर्निंग ईयर मेरे पर क्यूट लग रहा है ना।
और वो ट्विंकल ट्विंकल राइम भी गाने लगता है। सब लोग यूहेंग के फनी मोमेंट्स देखकर बहुत हंसते हैं। यूहेंग बोलता है कि ये प्लेस कितनी गंदी है। साउदी कहती है कि आज हम लोग यहीं रुकने वाले हैं। यूहेंग साउदी को दूसरे कमरे में ले जाता रहता है। तो साउदी बिंग से कहती है कि बिंग प्लीज़ हेल्प मी। तो बिंग कहती है कि बाय बाय, मज़े करो। यूहेंग साउदी से पूछता है कि तुम कौन हो, तो साउदी कहती है कि मैं लिन साउदी हूँ। यूहेंग उसे के क्लोज जाकर कहता है कि एक्चुअल में तुम कौन हो। साउदी नर्वस हो जाती है। वो उसे धक्का देकर कहती है कि अभी तुम बहुत ड्रंक हो, जाओ रेस्ट करो। यूहेंग कहता है कि मुझे गर्मी लग रही है और वो अपना जैकेट उतारने लगता है। साउदी उसे रोकती है और कहती है कि तुम्हें कोल्ड हो जाएगा, लेकिन वो तो अपना टी शर्ट भी निकालने लगता है। साउदी कहती है कि मत निकालो। यूहेंग कहता है कि मुझे गर्मी लग रही है। वो कहती है कि ठीक है मैं ऐसी चालू कर देती हूँ, बट प्लीज़ कपड़े मत निकालो। वो उसे रोक ही रही थी तभी यूहेंग उसे पकड़कर दीवार से लगा देता है और कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा बोल रही हो। इधर यान और बिंग एक दूसरे से कहते हैं कि यूहेंग और साउदी साथ में नाइट स्पेंड कर रहे हैं, क्यों ना हम लोग भी साथ में नाइट स्पेंड करें। इधर यूहेंग साउदी को किस कर लेता है। साउदी तो शॉक्ड हो जाती है। फिर यूहेंग साउदी के कंधे पर ही सर रखकर सो जाता है। इधर यान और बिंग ने भी बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर ली थी। बिंग यान से कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ रहना बहुत अच्छा लगता है। यान कहता है कि मैं भी तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, तुम्हें कभी भी मेरी ज़रूरत होगी मैं हमेशा हाजिर रहूँगा। इधर साउदी यूहेंग को सुलाते सुलाते खुद भी उसी बेड पर सो जाती हैं। यूहेंग जब जागता है तो साउदी को बहुत ही प्यार से देखने लगता है और उसे देखता ही रहता है। देन यान यूहेंग और साउदी से कहता है कि तुम लोग डेट पर चले जाओ, हम लोग कल रात की वजह से बहुत थके हुए हैं। साउदी कहती है कि तुमने तो कहा था कि हम लोग साथ में ही रहेंगे, तो वो कहते हैं कि हमारे में चलने की बिल्कुल भी ताकत नहीं है, तुम लोग जाओ। वो लोग चले जाते हैं। ये सब बिंग की प्लानिंग होती है उन्हें साथ भेजने के लिए। वो लोग मिस जियांग के घर पहुंचकर डोर नॉक करते हैं। साउदी कहती है कि वो किसी से भी नहीं मिलना चाहती। तभी वही बंदा गेट खोलता है और कहता है कि सर मैडम आपका वेट कर रहे हैं। साउदी तो बहुत खुश हो जाती है। साउदी कहती है कि इधर देखो उधर देखो, कितनी सुंदर जगह है ना। यूएन कहता है कि चुपचाप मेरे पीछे चलो। वो लोग मिस जियांग से मिलते हैं। मिस जियांग उनका वेलकम करती हैं और पूछती है कि ये कौन है। साउदी अपना इंट्रो दे ही रही होती है, उससे पहले यूहेंग बोल देता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है, ये सूजू एम्ब्रॉयडरी आर्टिशियन है। मिस जियांग कहती है कि तुमने मुझे कहा था कि तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए। यूहेंग कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड को एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइंस देखने थे, इसलिए मैं मिलवाने ले आया। मिस जियांग उन्हें सारी एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइंस दिखाती है। साउदी सारी एम्ब्रॉयडरी को डिटेल से देखती हैं। वो लोग जाने लगते हैं। साउदी मिस जियांग को थैंक्स बोलती हैं। मिस जियांग कहती है कि थैंक यू क्यों बोल रही हूँ, तुम तो यूएन की गर्लफ्रेंड हो, तुम्हें फ्यूचर में कभी भी मिलना हो तो आ जाना। वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। बाहर निकलकर साउदी कहती है कि तुमने ऐसा क्यों कहा कि मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ, तो यूएन कहता है कि अगर मैं ऐसा नहीं कहता तो तुम्हें एंट्री भी नहीं मिलती। साउदी उससे पूछती है कि तुमने मेरी हेल्प क्यों की, और सोचने लगती है कि इसे किसके बारे में कुछ भी याद नहीं, तो मैं भी एम्बेरस क्यों हूँ, मैं भी ऐसे प्रिटेंड करती हूँ कि कुछ हुआ ही नहीं है। यूएंग जवाब देने ही जा रहा था कि उसने हेल्प क्यों की, तभी साउदी कहती है कि हमें चलना चाहिए, उन लोगों ने आराम कर लिया होगा।
वापस आकर साउदी अपने लिप्स को टच करके खुश हो रही थी। फिर कहती है कि मैं ये सब भूल जाऊंगी, लेकिन वो भूल नहीं पाती और कहती है कि इतना अच्छा मोमेंट वो कैसे भूल सकता है। इधर यूएंग भी पानी पे पानी पिए जा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे भी किसके बारे में सब कुछ याद है। इधर रेन ने भी न्यू अपार्टमेंट लिया था जिसे कि वो सजा रहा था।
इधर साउदी अपने आप से कहती है कि स्माइल करो, फिर वो स्माइल करके यूएंग को विश करती है। यूएंग भी मॉर्निंग विश करता है। साउदी मन में सोचती है कि कल रात की किसके बारे में कुछ नहीं बोल रहा है, और यूएंग भी मन में कहता है कि उसे सब कुछ पता है ना किसके बारे में, फिर भी मुझे कुछ नहीं बोल रही है। यूएंग साउदी का नाम लेता है तो उसे लगता है कि वो किस वाले मोमेंट के बारे में बात करेगा, लेकिन वो कहता है कि तुमने बाथरूम क्लीन की, मुझे शावर लेना है। साउदी की तो उम्मीदों पर पानी ही फिर जाता है। वो कहती है कि हाँ कर दी मैंने। यूएंग शावर लेने चले जाता है। देन साउदी यूएंग से पूछती है कि आज खाने में क्या खाओगे। वो चाहती थी कि यूएंग उसके साथ ग्रोसरी लेने जाए। यूएंग के मन में भी यही चल रहा था कि साउदी प्लीज़ मुझसे पूछो कि मैं तुम्हारे साथ चलूँ। फिर वो कहता है कि मुझे भूख नहीं है, मैं ऑफिस जा रहा हूँ। तभी डोरबेल बजती है। साउदी गेट खोलती है तो रेन रहता है। वो कहता है कि गुड न्यूज़ है। वो कहता है कि आज से मैं तुम्हारा पड़ोसी हूँ, अब तुम्हें इसके घर रहने की ज़रूरत नहीं है, तुम कभी भी मेरे घर शिफ्ट हो सकती हो। वो साउदी को लेकर जा ही रहा था तभी यूएंग कहता है कि साउदी तुम नहीं जा सकती। ये सुनकर साउदी खुश हो जाती है क्योंकि वो चाहती थी कि यूएंग उसे रोके, लेकिन यूएंग कहता है कि क्योंकि तुमने क्लीनिंग नहीं की है। ये सुनकर साउदी गुस्सा हो जाती है और कहती है कि क्लीनिंग तुम खुद कर लो, और रेन के साथ उसके अपार्टमेंट चली जाती है। रेन उसे अपना अपार्टमेंट दिखाता है और उसे अपने घर की की भी देता है, लेकिन वो नहीं लेती और कहती है कि हम लोग अच्छे दोस्त हैं, प्लीज़ तुम्हें कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो। रेन का तो दिल ही टूट जाता है। देन साउदी और बिंग एग्जीबिशन में जाती है। वो देखती है कि जो ड्रेस एग्जीबिशन में लगी थी उस पर पानी गिर गया था और मिस वाई एक लड़की पर चिल्ला रही थी। साउदी मिस्टर डिंग के पास जाती है और कहती है कि क्या मैं इसमें कुछ हेल्प कर सकती हूँ। मिस्टर डिंग कहते हैं कि हाँ, अगर तुम्हें मैजिक आता हो। तभी उनकी नज़र साउदी के कॉस्ट्यूम पर पड़ती है। वो पूछता है कि तुम्हारा कॉस्ट्यूम साउदी, तो साउदी कहती है कि ये मैंने डिज़ाइन किया था जब मैं आपकी कंपनी ब्लूमिंग जास्मिन में सीखने के लिए आती थी। मिस्टर डिंग कहते हैं कि तुम्हारी ड्रेस हमारी आज की थीम पर फिट बैठेगी, क्यों ना हम इस ड्रेस को एग्जीबिशन की ड्रेस से एक्सचेंज कर दें। साउदी मान जाती है। जब उसका डिज़ाइन अदर कंपनी के ऑनर देखते हैं तो उन्हें बहुत पसंद आता है। ये सब देखकर साउदी बहुत खुश होती है। मिस्टर डिंग उसे हेल्प करने के लिए थैंक्स कहते हैं और उसे अपना ब्लेजर भी देते हैं ताकि उसे ठंड ना लगे। इधर यूएंग साउदी का वेट कर रहा होता है। जैसे ही वो आती है यूएंग दौड़कर जाता है, बुक लेकर बैठ जाता है। यूएंग देखता है कि साउदी किसी का ब्लेजर पहनी है तो उसे लगता है कि रेन का है। वो पूछता है कि कहाँ गई थी। वो बताने ही जा रही थी उससे पहले ही बोलता है कि पता है तुम अपने पड़ोसी के यहाँ गई थी, सुबह से गई हो शाम को आ रही हो और उसका ब्लेज़र भी पहन कर आई हो। वो उसका ब्लेज़र फेंक देता है और कहता है कि मेरे घर में किसी और की चीज़ नहीं आएगी। साउदी कहती है कि तुम और रिएक्ट कर रहे हो, तुम्हें लगता है कि मैंने रेन के घर पर कपड़े चेंज किए हैं, तुम जेलस हो रहे हो ना। वो कहता है कि नहीं, तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रही हो। साउदी कहती है कि ये रेन का नहीं है, मिस्टर डिंग का है।
मेरी ड्रेस एग्जीबिशन में लगी है ना, तो इसलिए उन्होंने दिया ताकि मुझे ठंड ना लगे। यूएंग पूछता है कि मिस्टर डिंग कैसे आदमी हैं, तो साउदी उनकी बहुत तारीफ़ करने लगती हैं। यूएंग कहता है कि तुम अपना एग्जीबिशन क्यों नहीं खोल लेती, तो वो कहती है कि मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है और पैसे भी नहीं हैं। यूएंग कहता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा। साउदी पूछती है कि तुम हेल्प कैसे करोगे, तो यूएंग कहता है कि मैंने कहा ना मैं हेल्प करूँगा, मतलब करूँगा। और वो पानी पीने लगता है। तो साउदी कहती है कि ये मेरा झूठा ग्लास है। यूएंग कहता है कि ये ग्लास और भी सब कुछ जब तक मेरे अपार्टमेंट में है सब मेरा है। साउदी कहती है कि ये अच्छा साउंड नहीं कर रहा, मेरा सामान भी तुम्हारे अपार्टमेंट में है और मैं भी तुम्हारे अपार्टमेंट में हूँ। तो यूएंग कहता है कि कहा ना, जो भी मेरे अपार्टमेंट में है सब कुछ मेरा है और इसे मेरे से कोई नहीं छीन सकता। ये सुनकर साउदी के मन में तो लड्डू फूटने लगते हैं। जिसके बाद साउदी बैठकर ये सोच रही होती है कि अगर मैं अपनी वर्कशॉप स्टार्ट करती हूँ तो मुझे उसके लिए वर्क प्लेस की ज़रूरत होगी।
एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि साउदी सोचती है कि मुझे अपने थॉट्स को एक्शन में चेंज करना होगा। अगर मुझे कंपनी खोलनी है तो मुझे वर्क स्पेस की ज़रूरत होगी। तभी उसकी नज़र यूहेंग पर पड़ती है और उसके दिमाग की बत्ती जल जाती है। वो फ्रूट्स लेके जल्दी से यूहेंग के पास पहुंच जाती हैं और उसके कंधे दबाने लगती हैं और उससे कहती है कि तुम बहुत थक गए होंगे ना, थोड़ा आराम कर लो। यूहेंग को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता। वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारा अच्छे से ध्यान नहीं रख पाती, तुम बाहर से लंच ऑर्डर करोगे क्या? यूहेंग कहता है कि मैं लंच नहीं करता, मैं बस ब्रेकफास्ट और डिनर ही करता हूँ। साउदी कहती है कि मैं तुम्हारा ध्यान रखने में फ़ेल हो गई। यूहेंग उससे पूछता है कि तुम्हें क्या हो गया है। साउदी कहती है कि मुझे ना बहुत गिल्टी फील हो रहा है कि मैं तुम्हारे लिए लंच नहीं बनाती, क्यों ना आज मैं तुम्हारे लिए लंच बनाऊँ। वो बोलता है कि बदले में तुम्हारा क्या कंडीशन है। साउदी कहती है कि क्या कंडीशन, कुछ भी तो नहीं, और वहाँ से चली जाती है। यूहेंग भी उसके पीछे पीछे जाता है और उससे पूछता है कि तुम सच में मेरे लिए लंच बनाना चाहती हो। साउदी कहती है कि हाँ नहीं तो क्या। यूहेंग कहता है कि मैं स्टूडियो में प्रैक्टिस करने में बिज़ी रहता हूँ, इसलिए मेरे से लंच मिस हो जाता है। तुम अगर स्टूडियो में लंच लेकर आना चाहती हो तो आ जाना, लेकिन साउदी मना कर देती है। वो कहती है कि तुम्हारा स्टूडियो बहुत दूर है, मेरा पूरा दिन लग जाएगा। यूहेंग कहता है कि अगर तुम स्टूडियो लंच लेकर आओगी तो मैं तुम्हारे काम के लिए जगह दे दूँगा और हम लोग साथ में ही स्टूडियो जाएंगे, इससे तुम्हारा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। वो फिर भी ड्रामा करती है। यूहेंग कहता है कि मैं तुम्हारे वर्क के लिए बड़ा स्पेस दे दूँगा और रेंट देने के बदले में तुम मुझे लंच बना देना। अब ठीक है। साउदी तो यही चाहती थी। वो उससे पूछती है कि तुम मुझे फूल तो नहीं बना रहे हो ना। यूहेंग कहता है कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। साउदी कहती है कि फिर से बोलो, क्या बोले। यूहेंग कहता है कि मुझे सचमुच तुम्हारी ज़रूरत है। दोनों स्माइल करने लगते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग यूहेंग और साउदी को सभी लोग ग्रीट करते हैं। साउदी को अजीब लगता है तो वो वापस जाने लगती है। तभी बिंग उसे रोकती है और कहती है कि तुम तो बड़ी स्मार्ट हो, तुमने यूहेंग को कैसे मना लिया स्पेस के लिए। देन बिंग सबसे उसे इंट्रोड्यूस करवाती है और कहती है कि हमारी बेस्ट टीम है।
यूहेंग कहता है कि मैंने साउदी को अपनी टीम के लिए मैस्कॉट के रूप में हायर किया है। बट साउदी ये सुनकर उस पर गुस्सा करने लगती है, कहती है कि मुझे मेरा काम करना है, तुम्हारा नहीं, और वहाँ से जाने लगती है। यूहेंग कहता है कि तुम मेरे स्टूडियो में नहीं जाना चाहती, तो वो बोलती है कि नहीं। तो यूहेंग कहता है कि मैस्कॉट की जॉब बहुत अच्छी है,
मंथली फाइव थाउजेंड यान दूंगा। वो नहीं मानती। फिर वो कहता है कि एट थाउजेंड यान डेली, तो वो मान जाती है। यूहेंग यान को रेस्टोरेंट रिजर्व करने के लिए कहता है, तो वो कहता है कि मुझे पता था, मैंने पहले ही कर लिया है। वो लोग कार से रेस्टोरेंट पहुंचते हैं। जब साउदी कार से उतरती है तो इतना बड़ा रेस्टोरेंट देखकर पागल हो जाती है। वो बोलती है कि मेरे लिए इतना बड़ा रेस्टोरेंट बुक हुआ है। जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो वो लोग दूसरे रेस्टोरेंट में जा रहे थे। जब वो दूसरे रेस्टोरेंट जाती है तो कहती है कि ये रेस्टोरेंट बुक हुआ है मेरे लिए। तो यान कहता है कि हाँ, क्यों, अच्छा नहीं है? वो मुंह बनाकर कहती है कि हाँ अच्छा है, ग्रेट है। उसका तो सपना ही टूट जाता है, बेचारी ने क्या सोचा था और क्या हो गया। देन वो लोग स्टूडियो जाती है, बिंग उसे दिखाती है तो यान आके कहता है कि ये सब मैंने डिज़ाइन किया है। बिंग उसे बताने जा रही थी कि ये सब यूहेंग ने डिज़ाइन किया है, लेकिन यान इशारे से मना कर देता है। बिंग और यान एक दूसरे को हग करने लगते हैं। साउदी कहती है कि अभी तो कंट्रोल करो, अभी हम लोग बाहर हैं। वो लोग बोलते हैं कि हम एक दूसरे को लाइक करते हैं। साउदी बोलती है ओके कंटिन्यू, लगे रहो। यूहेंग तो साउदी को ही देखे जा रहा था। जब साउदी यूहेंग को देखती है तो यूहेंग सबसे कहता है कि क्या कर रहे हो, चलो सब प्रैक्टिस करो। साउदी यूहेंग के पास जाती है तो वो कहता है कि आज तुम्हारा फर्स्ट डे है ना, तो मैं तुम्हें सब जगह दिखा देता हूँ। यूहेंग उसे स्टूडियो दिखाता है। वो लाइट्स देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी और वो कहती है कि तुमने कहा था कि स्टूडियो में मुझे जगह दोगे मेरे काम के लिए। यूहेंग उसे जगह दिखाता है तो साउदी कहती है कि कुछ ज़्यादा ही क्लोज नहीं है। यूहेंग कहता है कि क्यों, कुछ प्रॉब्लम है क्या? वो कहती है कि नहीं, मुझे ऐसा लगेगा कि कोई मुझ पर नज़र रख रहा है बॉस की तरह। यूहेंग कहता है कि जाओ जाकर अपनी जगह देख लो और तुम्हें जिस भी चीज़ की ज़रूरत होगी मुझे बता देना, मैं अरेंज कर दूँगा। साउदी ये सुनकर बहुत खुश होती हैं और उसे थैंक यू भी बोलती हैं। साउदी तो यूहेंग को ही देखे जा रही थी और यूहेंग भी मन ही मन मुस्कुरा रहा था। देन सब लोग साउदी की प्लेस को अरेंज करने में लगे हुए थे। यूहेंग भी अपने केबिन से देख रहा था। साउदी उसे बुलाती भी है लेकिन वो शर्मा कर बैठ जाता है। देन बिंग कहती है कि बहुत बड़ा ऑर्डर आया है। साउदी कहती है कि अभी तक तो मैंने फैब्रिक भी नहीं लिया है। बिंग कहती है कि जो तुमने डिज़ाइन किया था वो वाला दे दो। तो वो यूहेंग की तरफ देखकर बोलती है कि नहीं, वो सेल के लिए नहीं है। बिंग समझ जाती है और कहती है कि किसी स्पेशल के लिए तुमने बनाया है ना। साउदी कहती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और वो बिंग से कहती है कि तुम प्लीज़ रेन को मत बताना कि मैं यूहेंग के साथ उसके स्टूडियो में काम कर रही हूँ। इतने में ही रेन आ जाता है और कहता है कि मुझे क्या पता नहीं होना चाहिए। साउदी उससे पूछती है कि यहाँ तुम कैसे, तुम्हें कैसे पता चला? तो वो कहता है कि तुम्हें जो ऑर्डर मिला है ना वो मैंने ही किया है। वो लोग देखते हैं और रिजेक्ट कर देते हैं। रेन कहता है कि मेरे ऑर्डर में क्या प्रॉब्लम है और क्लाइंट तो भगवान का रूप होते हैं ना, जाओ मेरे लिए चाय बना कर लाओ। बिंग उसे एक पंच मारने वाली होती है, तभी वो बोलता है कि साउदी।
सऊदी बोलती है कि ठीक है मेरे क्लाइंट, आइए बैठिए। रेन यूहेंग का केबिन देखता है तो उससे पूछता है कि वो तुम्हें यहाँ से देखता तो नहीं है ना? सऊदी कहती है कि नहीं, मेरे को नहीं देखता है। सऊदी पूछती है कि अर्जेंट है क्या? तो वो कहता है कि नहीं, अभी अर्जेंट नहीं है, मुझे नेक्स्ट वीक में पहनना है। सऊदी कहती है कि ठीक है, मैंने अभी तक फैब्रिक भी नहीं लिया है। और सऊदी उससे पूछती है कि तुम बहुत पतले हो गए हो, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है? रेन कहता है कि अभी शेड्यूल बिजी चल रहा है और कहता है कि मैं तुम्हारा नेबर हूँ ना, तो आज मैं तुम्हारे पास डिनर के लिए आ सकता हूँ। तभी यूहेंग आ जाता है और कहता है कि मुझे प्रॉब्लम है, मेरे अपार्टमेंट में गेस्ट के लिए जगह नहीं है। रेन कहता है कि तुम्हारे लिए कौन आ रहा है, मैं तो सऊदी के लिए आ रहा हूँ। सऊदी बोलती है कि उसे इग्नोर करो और वो लोग कॉस्ट्यूम के बारे में बातें करने लगते हैं। यूहेंग सऊदी को बुलाता है लेकिन उसकी बात पर तो कोई ध्यान ही नहीं दे रहा था, वो लोग अपनी बात में ही बिजी थे। तभी यूहेंग कहता है कि मुझे भी ऑर्डर देना है।
सऊदी कहती है कि अभी, तो वो कहता है कि हाँ। तो फिर रेन और यूहेंग कैट फाइट करने लगते हैं। सऊदी कहती है कि प्लीज़ अभी तुम लोग बचपना मत करो। तभी बिंग बोलती है कि एक और बहुत बड़ा ऑर्डर आया है। सऊदी पहले रेन को देखती है तो वो बोलता है कि मैंने नहीं ऑर्डर दिया है। फिर वो यूहेंग को देखती है तो यूहेंग रेन की तरफ देखते हुए कहता है कि हम लोग साथ में रहते हैं ना, तो मुझे कोई ऑर्डर देने की ज़रूरत नहीं है। देन वो लोग साथ में देखते हैं कि बहुत बड़ा ऑर्डर आया है तो रेन सऊदी को हग करने लगता है तो यूहेंग उसे हटा देता है और कहता है कि तुम्हें पता है कि तुम्हारी वजह से मेरा कितना लॉस हुआ है, मुझे पीछे ट्रेनिंग छोड़ के आना पड़ा है। तभी यूहेंग को किसी का कॉल आता है और कहता है कि जिस पर्सन को आप ढूंढ रहे थे ना, वो अभी अब्रॉड में है। यूहेंग अपने ऑफिस में जाकर अकेला बैठ जाता है और वो वहाँ से सऊदी को देख रहा होता है और उसके हाथ में एक नेकलेस होता है, उसे भी देख रहा होता है। तभी वहाँ पर यान आ जाता है और कहता है कि आपने जो मेंबर्स की डिटेल मांगी थी वो मैं लेकर आ गया हूँ। और यूहेंग से पूछता है कि बॉस आप बहुत अनहैप्पी दिख रहे हैं, कोई प्रॉब्लम है क्या? तो यूहेंग कहता है कि जिस पर्सन को मैं ढूंढ रहा था ना, वो सऊदी नहीं है। यान कहता है कि बॉस आज तक आपने मुझे जो भी ऑर्डर दिया है ना, मैंने हमेशा सुना है, लेकिन आज आपको मेरी सुननी होगी, आप दिल के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। वो कहता है कि जिस पर्सन को आप ढूंढ रहे थे वो सऊदी नहीं है तो क्या हुआ, वो क्या आपका ऑब्सेशन थी? यूहेंग कहता है कि प्लीज़ तुम अभी यहाँ से जाओ। यान वहाँ से चला जाता है और कहता है कि आप ध्यान से सोचिएगा। देन सऊदी यूहेंग के लिए खाना बनाकर लाती हैं। यूहेंग उससे पूछता है कि इतनी रात हो गई, तुम अभी तक जगी हो? सऊदी कहती है कि तुम काम करते करते थक गए होंगे ना, इसलिए मैं बना कर लाई हूँ, और तुम्हारा वीक स्टमक भी है ना, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मुझे ही ध्यान रखना पड़ेगा। वो उसके लिए डम्पलिंग बना कर लाई थी। वो खाता है और बोलता है बहुत टेस्टी है। सऊदी कहती है कि मेरी मम्मी मुझसे भी अच्छा बनाती है। यूहेंग सऊदी से पूछता है कि अगर तुम्हारी लाइफ का कोई इंपॉर्टेंट पर्सन मिस हो जाए और फिर वो मिल जाए और फिर पता चले कि वो पर्सन नहीं है तो तुम क्या करोगी? सऊदी कहती है कि जो पर्सन आपको मिला है वो डिपेंड करता है कि आप उससे कितना प्यार करते हैं। अगर आप उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो कोई मतलब नहीं रहता है कि आपको कौन मिला है।
सऊदी कहती है कि खाना खाने के बाद सो जाना, मैं जा रही हूँ, और वो वहाँ से चली जाती है। देन बिंग सऊदी से कहती है कि चलो आज हम लोगों को ब्लाइंड डेट पे जाना है। सऊदी पूछती है कि मेरे लिए तुमने ब्लाइंड डेट फिक्स किया है, तो वो बोलती है कि नहीं, हम दोनों के लिए। एक प्लेयर उनकी ये बात सुन लेता है। वो जाकर सभी को बता देता है कि सऊदी और सऊदी की फ्रेंड डेट पे गई है। यान उस पर बहुत गुस्सा करने लगता है। युहेंग को भी गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा था। यान युहेंग से कहता है कि बॉस वो लोग डेट पे गए हैं, वो तो पागल ही हुए जा रहा था। बिंग उन दोनों को एक दूसरे से इंट्रोड्यूस करवाती हैं और ये सब यान और युहेंग बैठकर देख रहे थे। फिर वो लोग उनके पास आ जाते हैं। युहेंग जिस तरह से उसे देख रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे उसकी नज़रों से ही कत्ल कर देगा। फिर हम देखते हैं कि सऊदी उसी बंदे से सबको इंट्रोड्यूस करवा रही थी। एक्चुअल में उसका न्यू टेलर रहता है। वो लोग सबसे उसे इंट्रोड्यूस करवाते हैं, लेकिन युहेंग और यान से नहीं करवाते। यान कहता है कि बॉस ये क्या हमारी गर्लफ्रेंड उनको चोरी करने के लिए आया है। देन नेक्स्ट सीन में युहेंग सऊदी से पूछता है कि जाना ज़रूरी है क्या, तो सऊदी कहती है कि हाँ, मिस जियांग से लेसन लेना ज़रूरी है, उससे मेरा स्किल इम्प्रूवमेंट हो जाएगा और हो सकता है कि मैं फ्यूचर में उनके साथ कोलैबोरेशन भी कर लूँ। यूहेंग कहता है कि तुम तो न्यू टेलर के बारे में मेंशन ही नहीं कर रही हो। फिर हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि सऊदी न्यू टेलर के साथ लगी हुई थी और यूहेंग उन दोनों को देखकर बहुत जेलस हो रहा था। तो वो मिस जियांग को कॉल करता है सऊदी को सिखाने के लिए, तो वो मान भी जाती है। सऊदी कहती है कि तुम जेलस हो रहे हो ना, तो वो कहता है कि तुम ज़्यादा सोच रही हो, तुम चली जाओगी तो मेरा काम कौन करेगा, मेरे लिए खाना कौन बनाएगा। सऊदी कहती है कि अगर मैं काम पे चली जाऊंगी तो तुम क्या घर भी मेरे साथ लेके आ जाओगे? तो बोलता है कि हाँ मैं ले आऊँगा। फिर कहता है कि नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था। फिर सऊदी कहती है कि तुम बार बार न्यू टेलर का क्यों मेंशन कर रहे हो, वो कितने अच्छे से अपना काम भी करता है और कितने अच्छे से फ्रूट की कर्विंग भी करता है और वो कितने अच्छे से फ्रूट की कर्विंग भी करता है। वह कहता है कि मैं भी कर सकता हूँ और वो करने के लिए चले जाता है। वो बहुत ध्यान से फ्रूट की कर्विंग करता है। सऊदी उसे देख रही थी। फिर वो सऊदी को दिखाता है और उससे पूछता है कि क्या है, तो वो कहती है कि क्या यूएफओ है क्या, तो वो कहता है कि नहीं नहीं, ये इटर्नल स्टार है। सऊदी पूछती है कि तुमने क्या मेरे डिज़ाइन को देखा है, तो वो कहता है कि जब मैं जा रहा था तो मैंने डिज़ाइन को देख लिया था। वो उस पर गुस्सा करने लगती है। देन हम देखते हैं कि सऊदी मिस जियांग की प्लेस पर एम्ब्रॉयडरी कर रही थी। तभी मिस जियांग आ जाती है और उसे ब्रेक लेने के लिए कहती है। तो सऊदी कहती है कि मेरा काम थोड़ा सा बचा है, मैं उसे कर लूँ फिर ब्रेक ले लूँगी। उसे इतनी मेहनत करते हुए देख मिस जियांग उसे कहती है कि तुम एक दिन ज़रूर एम्ब्रॉयडरी में मास्टर कर लोगी। और मिस जियांग सऊदी को कुछ दिखाने के लिए उसे कहीं ले जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि युएंग बेसब्री से सऊदी के मैसेज का इंतज़ार कर रहा था। तभी यान आ जाता है और कहता है कि बॉस आपको क्या हुआ, बार बार फ़ोन क्यों चेक कर रहे हो? युएंग कहता है कि मेरे फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम हो गई है। फिर यान युएंग को मैसेज करता है तो युएंग जल्दी से मोबाइल उठाकर देखता है। उसको लगता है कि सऊदी ने मैसेज किया होगा, लेकिन यान उसके मज़े ले रहा था। युएंग कहता है कि क्या कर रहे हो तुम, मैसेज क्यों किया? यान कहता है कि मैं चेक कर रहा हूँ, आपका फ़ोन कुछ गड़बड़ तो नहीं है ना।
फिर यान कहता है कि बॉस अपने पास्ट को भूल जाइए और जो है उसे अपनाइए। इधर मिस जियांग सऊदी को सुहू एम्ब्रॉयडरी दिखाती है और उसके बारे में बताती है। वो कहती है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है, बहुत ही अच्छा है, तुम एक टैलेंटेड डिज़ाइनर हो और अगर तुम उसमें सुहू एम्ब्रॉयडरी ऐड करोगी तो तुम्हारा फ्यूचर और भी ब्राइट होगा। और कहती है कि सऊदी मुझे तुमसे कुछ फेवर चाहिए। तो सऊदी कहती है कि हाँ बोलिए, मैं आपकी कैसे हेल्प कर सकती हूँ। वो दोनों बैठते हैं। मिस यांग कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम हमेशा यूहंग का ध्यान रखोगी और उससे कभी भी अलग नहीं होगी। यूहंग भी तुम्हारी बहुत केयर करता है। मुझे तुम दोनों को साथ में देखकर बहुत खुशी मिलती है। मिस यांग कहती है कि उसने फाइनली लिटिल स्टार को ढूंढ लिया है। वो पंद्रह साल से लिटिल स्टार को ढूंढ रहा था। सऊदी कहती है कि मुझे पंद्रह साल से खोज रहा था। मिस यांग कहती कि हाँ, तुम सिर्फ उसकी बचपन की फ्रेंड नहीं हो बल्कि उसकी लाइफ की बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन हो। सऊदी मन में सोचती है कि यूहंग मुझे कोई और समझ कर मेरा ध्यान रख रहा था। रूम में बैठकर वो सोचती है कि यूहंग के दिल में लिटिल स्टार है। वो बैठकर उसकी बातों को सोच रही थी जब उसने कहा था कि लिटिल स्टार पसंद है और तुमने किसी से कोई इंपॉर्टेंट प्रॉमिस किया है। सऊदी अपना और यूहंग का फ़ोटो देखने लगती है और उसके साथ बिताए हुए स्वीट मोमेंट्स याद करती रहती है। तभी यूहंग भागता हुआ वहाँ पर आ जाता है और जाकर सऊदी की आंखें क्लोज कर देता है। वो सऊदी के हाथ से फ़ोटो ले लेता है और कहता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम मेरी फ़ोटो देखती हो, वो भी बिना मेरी परमिशन के। फिर वो सऊदी को देखता है। सऊदी कहती है कि मुझे अकेला रहने दो, तुम जाओ यहाँ से। यूहेंग कहता है कि तुम्हें थोड़ा भी फ़र्क नहीं पड़ता, मैं अंधेरे में कैसे जाऊँगा, अभी तो आया हूँ और तुम जाने के लिए कह रही हो। सऊदी कहती है कि तुम्हारी केयर करने के लिए लिटिल स्टार है ना, तुम्हें मेरे कंसर्न की क्या ज़रूरत है। यूहेंग कहता है कि तुम्हें पता चल गया है। सऊदी कहती है कि मुझे नहीं जानना है और वहाँ से जाने लगती है। यूहेंग कहता है कि मुझे समझाने का एक मौका तो दो, मैं कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं रहने दूंगा। सऊदी कहती है कि लिटिल स्टार को पंद्रह साल से ढूंढ रहे थे ना, मिस जियांग मुझे लिटिल स्टार समझकर सब बता दी है। यूहेंग कहता है कि मैं एक्सप्लेन करता हूँ, तो सऊदी कहती है कि तुम्हें एक्सप्लेन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं हूँ, अब क्लियर हो गया है, गुड बाय, तुम जाओ। यूहेंग सऊदी को रोकता है और कहता है कि ये क्या मतलब है तुम्हारा गुड बाय का, प्लीज़ तुम इस तरह से बातें मत करो। सऊदी कहती है कि तुम जाओ और लिटिल स्टार को ढूंढो और अपना प्रॉमिस पूरा करो, मैं चली जाऊंगी, अब तुम क्या खुश हो। यूहेंग कहता है कि तुमने तो मुझे कहा था कि तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगी, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती हो। सऊदी कहती है कि मैं वो नहीं हूँ, मैं किसी का भी सब्स्टिट्यूट नहीं हूँ, तुम उसके लिए मेरे साथ अच्छे मत बनो। यूहेंग कहता है कि मेरे दिल में तुम मेरी सऊदी ही रहोगी, तुम किसी का भी सब्स्टिट्यूट नहीं हो। यूहेंग कहता है कि मुझे अच्छे से याद है कि तुमने मुझे कहा था कि कितना भी अंधेरा रास्ता होगा तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी, कभी मुझे अकेला नहीं छोड़ोगी और तुम मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन हो, please don't say good bye. यूहेंग उसके आंसू पोंछने लगता है। देन मिस जियांग सऊदी को अपनी एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइंस देती है और उससे कहती है कि तुम यूहेंग को कभी छोड़कर मत जाना, उसका अच्छे से ध्यान रखना, और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। देन सऊदी बैठकर अपना डिज़ाइन बना रही होती है और यूहेंग उसके आसपास घूम रहा था।
और खरासे ले रहा था। वो उससे बात करना चाहता था, लेकिन सऊदी को तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। फिर वो उसके लिए पानी लेकर आता है और पानी को उसके क्लोज कर रहा था, तभी वो उसकी डिज़ाइन पर गिर जाता है। युएंग कहता है कि I am sorry, मैं अभी ट्राई कर देता हूँ। वो कहती है कि ज़रूरत नहीं है और दोनों खींचातानी करने लगते हैं। उसमें पेपर भी फट जाता है। युएंग कहता है कि मैं फ़िक्स कर दूंगा। वो कहती है कि फ़िक्स करने की ज़रूरत नहीं है और वहाँ से जाने लगती है। तभी उसकी मम्मी का कॉल आ जाता है। सऊदी की मम्मी वीडियो कॉल में बालकनी दिखाती है और उससे पूछती है कि गेस करो मैं कहाँ पर हूँ। सऊदी कहती है कि आप चाइना आ गई हो। उसकी मम्मी कहती है कि मैं तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहती थी, मैं नेक्स्ट डोर की बालकनी में हूँ, तुम भी बालकनी में आ जाओ। वो बालकनी में जाती है तो उसकी मम्मी कहती है कि तुम जिस फ्रेंड के साथ रहती हो मैं उसका थैंक यू कर देती हूँ, रुको मैं आती हूँ। बेचारी सऊदी तो फंस जाती है। वो मना करती है कि मत आओ, वो सो गई है। फिर भी उसकी मम्मी नहीं सुनती और वहाँ आने लगती है। सऊदी युएंग को जल्दी से रूम में खींच के ले जाती है और उसके क्लोज जाती रहती है। युएंग कहता है कि क्या कर रही हो। वो उसे कपड़े निकालने के लिए कहती है तो युएंग कहता है कि ये सही नहीं है। वो कहती है कि लेट हो जाएगा अगर तुम कपड़े नहीं निकालोगे तो। वो उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगती है। युएंग कहता है कि तुम श्योर हो, तुम अपना मन बना चुकी हो? तो वो कहती है कि हाँ बाबा हाँ। फिर वो कहती है कि मेरी मम्मी आ रही है, उन्हें पता चल जाएगा कि मैं एक लड़के के साथ रह रही हूँ, लड़की के साथ नहीं। तो युएंग कहता है कि मतलब कि तुम जाना नहीं चाहती हो, इसीलिए मम्मी को बताना चाहती हो कि हम लोग। तभी सऊदी कहती है कि क्या बकवास कर रहे हो, मैं तुम्हें कपड़े निकालने के लिए इसलिए बोल रही हूँ ताकि तुम मेरे कपड़े पहन लो, मैं तुम्हें एक लड़की बना दूँगी। युएंग कहता है कि तुम मुझे लड़की बनाना चाहती हो, ऐसा सोचना भी मत, मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा। इधर सऊदी की मम्मी डोरबेल बजा रही थी और कॉल भी कर रही थी। इधर युएंग बोलता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा पर तुम्हें मुझे माफ़ करना होगा। सऊदी कहती है कि ये टाइम ये सब बातें करने का नहीं है। सऊदी को बार बार उसकी मम्मी का कॉल आ रहा था और वो डोरबेल भी बजा रही थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। वो परेशान होकर कहती है कि हे भगवान मैं क्या करूँ। तभी युएंग जल्दी से जाकर गेट खोल देता है। उसकी माँ तो युएंग को देख के शॉक्ड हो जाती है। वो कहती है कि शायद मैं गलत घर में आ गई हूँ। तो वो कहता है कि नहीं, आप सही घर में आई हैं। सऊदी आती है, उसकी मम्मी बोलती है कि तुम तो कह रही थी कि तुम एक लड़की के साथ रहती हो। सऊदी कहती है कि माँ मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। युहेंग अपना इंट्रो देता है। उसके बाद वो लोग बैठ के बातें करते हैं। उसकी मम्मी पूछती है कि तुमने सच क्यों नहीं कहा। सऊदी कहती है कि क्योंकि मैं आपको और पापा को परेशान नहीं करना चाहती थी, अगर मैं आपको सच बता देती तो आप लोग मुझे वापस बुला लेते। वो उसकी मम्मी को समझा रही थी कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आपको लग रहा है, और उसकी मम्मी को भेजने की कोशिश कर रही थी। लेकिन उसकी मम्मी कहती है कि मैं कुछ दिन तुम लोगों के साथ में रहूँगी। युहेंग भी मान जाता है। देन वो लोग सोने जाते हैं। वहाँ पर बहुत सारी बातें भी करते हैं। फिर उसकी मम्मी सऊदी को रूम से निकाल देती है। सऊदी युहेंग के रूम की तरफ देखती है और उसकी बातों को याद करती है। देन वो सोफे पे सोने चली जाती है। इधर युहेंग जो पेपर फट गया था उसे बड़े ध्यान से फिक्स कर रहा था। तभी पावर कट हो जाता है और उसके दिमाग में कुछ आइडिया आता है। वो जैसे तैसे करके सऊदी के पास जाता है। वो सऊदी को देखता है जिससे सऊदी डर जाती है। वो सऊदी का जल्दी से मुंह बंद करता है और कहता है कि मैं हूँ।
साउदी कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? वो कहता है कि पावर कट हो गया है ना और मेरे रूम का बैकअप लाइट भी काम नहीं कर रहा है, तुम्हें पता है ना मुझे अंधेरे से डर लगता है। तो वो कहती है कि अभी मैं कुछ हेल्प नहीं कर सकती हूँ, तुम फ्लैश लाइट लेकर सोने चले जाओ। और वो भी सो जाती है। यूहेंग उसे कन्विंस करने के लिए उसके पास जाकर तेज़ तेज़ ब्रीदिंग करने लगता है। साउदी उठती है तो वो बोलता है कि मैं ठीक हूँ, तुम सो जाओ। वो कहती है कि तुम मेरे सामने ऐसी लंबी लंबी सांसें लोगे तो मैं कैसे सो पाऊँगी। साउदी उसके साथ रूम में जाने के लिए मान जाती है। यूहेंग मन ही मन हंसने लगता है। वो उसको स्लीव पकड़ने के लिए देती है लेकिन वो उसका हाथ ही पकड़ लेता है। रूम में जाकर साउदी फ्लैश लाइट लेकर उसके सामने बैठी रहती है और कहती है कि तुम एक आदमी होकर क्यों अंधेरे से इतना डरते हो। गलती से साउदी का हाथ यूहेंग के हाथ से टच हो जाता है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है और बहुत प्यार से उसे देखने लगता है और कहता है कि प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ, मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है। साउदी उससे पूछती है कि तुम्हें अंधेरे से इतना डर क्यों लगता है। फिर वो उसका फेस देखकर बोलती है कि ठीक है, मैं नहीं पूछूंगी। यूहेंग बताने लगता है कि जब मैं छोटा था तो कुछ बच्चे मुझे बहुत ही ज़्यादा बुली करते थे और मुझे एक अंधेरे कमरे में बंद कर देते थे और कहते थे कि तुम बहुत ही गंदे हो। मुझे अभी भी वो बातें याद आती है, इसलिए मुझे अभी भी डर लगता है। साउदी उसे कहती है कि तुम सो जाओ, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। वो कहता है कि तुम बैठे बैठे थक गई होगी, उसे सोने के लिए स्पेस भी देता है। वो बोलती है कि मुझे प्यास लगी है और उठकर जाती रहती है। तभी यूहेंग उसे पकड़ लेता है और पकड़कर बेड पर सुला देता है। तभी उसका जो बैकअप लाइट रहता है वो ऑन हो जाता है। साउदी देख लेती है और उसके सारे लाइट्स को बाहर निकाल कर कहती है कि ये तो काम कर रहा है, तुमने मुझे बेवकूफ़ बनाया ना। वो कहता है कि उस टाइम काम नहीं कर रहे थे, अभी काम कर रहे हैं। तो साउदी कहती है कि तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ के रखा है क्या, और वो जाने लगती है तो यूहेंग उसे पकड़ लेता है। तभी उन्हें उसकी माँ की आहट सुनाई देती है तो वो उसके बेड पर छिप जाती है। वो पूछती है कि माँ गई क्या, तो वो बोलता है कि नहीं गई, और वो भी बेड पर सो जाता है। और ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।
एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि साउदी लास्ट नाइट यूहेंग के बेड पर ही सो गई थी। जब उसकी आँख खुलती है तो वो कहती है कि मैं यहाँ पे कैसे सो गई। वो टाइम देखती है तो आठ बज के बीस मिनट हो रहे थे। वो कहती है कि माँ तो अभी तक उठ गई होंगी और उन्हें पता चल गया कि मैं लास्ट नाइट यूहेंग के साथ सो गई थी तो मैं उन्हें कैसे एक्सप्लेन करूँगी, वो तो मुझे गलत समझेंगी। इधर साउदी की माँ खाना बना रही होती है और यूहेंग उनकी हेल्प कर रहा था। साउदी की माँ यूहेंग को टोमेटो पिल करना सिखा रही थी तो वो कहता है कि मुझे पहले ही किसी ने नहीं सिखाया, मैं कुकुम्बर कट करना ट्राई कर सकता हूँ। फिर साउदी की माँ उसे कुकुम्बर कट करके दिखाती है, फिर वो भी कट करता है। साउदी की माँ उसे कहती है कि जब साउदी ने फर्स्ट टाइम कट किया था तो अपना हाथ ही कट कर लिया था। फिर वो कहती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट हो, तुम्हारी माँ को बहुत प्राउड फील होता होगा ना तुम पर। यूहेंग सैड होकर कहता है कि मैं बिना माँ का ही बड़ा हुआ हूँ, मैं अनाथ हूँ और अनाथ आश्रम में ही बड़ा हुआ हूँ। यूहेंग कहता है कि मुझे साउदी से बहुत जलन होती है, उसके पास आप जैसी माँ जो है। साउदी की माँ कहती है कि अब से तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हारी माँ हूँ, मैं तुम्हारा ध्यान रखूँगी।
तभी साउदी बचते बचाते जा रही होती है, लेकिन उसकी माँ उसे देख लेती है। उसकी माँ कहती है कि क्या कर रही हो? तो साउदी कहती है कि माँ आप जल्दी क्यों उठ गई, मैं खाना बना देती। वैसे माँ आप कब जगी? तो वो कहती है कि जब तुम दोनों साथ में सोए थे और तुम दोनों एडल्ट हो, कम से कम दरवाज़ा तो बंद कर लिया करो। वो दोनों चौंक कर एक दूसरे को देखने लगते हैं। फिर साउदी अपनी माँ से कहती है कि माँ आप जैसा सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है। फिर उसकी माँ कहती है कि हाँ मुझे पता है यूहेंग को अंधेरे से डर लगता है, इसलिए तुम उसे कंपनी देने गई थी, यूहेंग ने मुझे सब बता दिया है। वो कहती है कि माँ हम दोनों के बीच में कुछ नहीं हुआ है, और वो यूहेंग पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि तुम तो माँ को कुछ एक्सप्लेन करो। तो वो कहता है कि मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो साउदी उसे कहती है कि तुम ना बहुत वियर्ड एक्टिंग कर रहे हो, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और वो उस पर चढ़ ही जा रही थी, तभी उसकी माँ उसे रोकती है और कहती है कि यूहेंग अब से मेरा बेटा है, उसे बुली मत करो। साउदी कहती है कि मेरी माँ को तुमने अपनी माँ बना लिया, वेट करो मैं तुम्हें बताती हूँ। फिर वो वहाँ से चली जाती है। इधर रेन से उसकी मैनेजर कहती है कि तुम्हारे और साउदी के बारे में जो र्यूमर फैला था उसकी वजह से सारे कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो रहे हैं, और उसका कज़िन भी उस पर गुस्सा करने लगता है। तो रेन कहता है कि तो क्या मैं सबके सामने ये बोलूँ कि मैं साउदी को पसंद नहीं करता हूँ, और वहाँ से गुस्से से चले जाता है। इधर साउदी की माँ और यूहेंग डम्बलिंग बना रहे होते हैं। साउदी की माँ उससे कहती है कि मैंने और भी खाना बनाकर फ्रिज में रख दिया है, तुम यहाँ से खा लेना और ज़्यादा मत खाना, तुम्हारे पेट में प्रॉब्लम हो जाती है ना, मुझे साउदी ने बताया था। तभी साउदी आ जाती है और कहती है कि आप लोग क्या कर रहे हो। तभी रेन भी आ जाता है। यूहेंग का तो मुँह ही बन जाता है। रेन कहता है कि मैं बहुत थक गया हूँ, पता नहीं कितने घंटे से चल रहा हूँ, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे खाना दो वरना मैं मर जाऊँगा। साउदी कहती है कि तुम कहाँ से आ रहे हो, तुम पूरे पसीने में हो गए हो। तभी रेन की नज़र साउदी की माँ पर पड़ती है। वो कहता है कि माँ आप कब आई, मैं आपको बहुत मिस कर रहा था, और उन्हें हक कर लेता है। जब रेन साउदी को टच कर रहा था तो यूहेंग उसे बहुत ही घूर के देख रहा था। वो दोनों सोफे पर बैठ जाते हैं। साउदी उससे कहती है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि वो मेरी माँ है, तुम्हारी माँ नहीं है, अपनी माँ बोलना बंद करो। यूहेंग उन्हें बार बार देख रहा था और वो जेलस हो रहा था। साउदी की माँ को सब समझ आ रहा था। रेन कहता है कि यूहेंग किचन में काम कर रहा है, वो तो हमेशा तुम्हें ऑर्डर देता रहता है ना। साउदी कहती है कि तुम भी तो माँ के सामने स्वीट बनते रहते हो, वो भी वही कर रहा है। रेन कहता है कि मेरी बात अलग है, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुमसे शादी भी करूँगा। फिर रेन साउदी को ऑरेंज पील करके देता है खाने के लिए। ये सब देखकर यूहेंग बहुत ही ज़्यादा जेलस हो रहा था। तभी साउदी की माँ उसे कहती है कि साउदी को ऑरेंज जूस बहुत ही पसंद है, जाओ उसे दे दो। वो उसे देने जाता है, लेकिन वो कहती है कि मैं ऑलरेडी ऑरेंज खा चुकी हूँ। तो रेन उसके हाथ से लेकर पी लेता है। यूहेंग रेन को हटाकर वहाँ पे कवर डाल देता है और फिर बोलता है कि अब बैठो। तो रेन उस पर गुस्सा करने लगता है। साउदी उसे रोकती है। साउदी की माँ कहती है कि उसने जूस नहीं लिया ना, क्योंकि रेन ने तुमसे पहले ही उसे ऑरेंज पिल करके दे दिया था। वो उससे कहती है कि तुम्हें दूसरे से पहले उसकी सारी चीज़ों की केयर करना होगा, रिलेशनशिप में साइलेंस कभी काम नहीं आती है। देन रेन साउदी की माँ से कहता है कि क्यों नहीं आप और साउदी मेरे अपार्टमेंट में रहने के लिए आ जाए, किसी आउटसाइडर के अपार्टमेंट में क्यों रह रही हैं। तो वो कहती है कि यूहेंग आउटसाइडर नहीं है। यूहेंग डम्बलिंग खा रहा था तभी उसका मुंह जल जाता है, तो साउदी उसे पानी देती है और टिश्यू भी देती है। रेन ये सब देखता रहता है और वो भी टिश्यू के लिए हाथ आगे बढ़ाता है, लेकिन साउदी उस पर ध्यान ही नहीं देती।
यूहेंग रेन को जेलस करने के लिए साउदी की तरफ बॉल करता है। वो उसको सॉस देती है। वो उसको दिखाना चाहता था कि साउदी उसे कितने अच्छे से समझती है। वो दोनों डम्पलिंग खाने का कंपटीशन करने लगते हैं। तभी यूहेंग के मुंह से कॉइन निकलता है। साउदी उसकी माँ पर गुस्सा करने लगती है, कहती है कि आप कॉइन कैसे रख सकती है, उसको माइसोफोबिया है। साउदी की माँ कहती है कि मुझे पता है, इसलिए मैंने सैनिटाइज करके रखा था। वो कहती है कि अगर उसे कुछ हो जाता तो। रेन उसे देखता रहता है कि साउदी यूहेंग की कितनी फ़िक्र करती है। यूहेंग कहता है कि मैं ठीक हूँ, माँ ने कहा था कि ये ट्रेडिशनल रिचुअल है। साउदी की माँ कहती है कि देखो उसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम खामखा चिंता कर रही थी। और कहती है कि हमारे फैमिली के रूल के हिसाब से तुम कोई भी एक रिक्वेस्ट मांग सकते हो। तो यूहेंग कहता है कि मैं साउदी को आज कहीं लेकर जाना चाहता हूँ। फिर वो लोग थिएटर जाते हैं। साउदी उससे पूछती है कि तुम मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हो। वो कहता है कि यून ने कहा था कि यहाँ पर अच्छी मूवी लगी है। वो कहती है कि तुम मुझे यहाँ पर मूवी दिखाने लाए हो, ज़्यादा रात हो जाएगी तो हम लोग घर कैसे जाएंगे, और यहाँ की लाइट्स क्यों ऑफ है, तुम्हें अंधेरे से डर नहीं लग रहा है। फिर वो उसे वो डायरी देता है जिसे वो फिक्स कर रहा था। तो साउदी उसे कहती है कि तुमने इसे फिक्स करने में इतना टाइम क्यों वेस्ट किया, मैंने दूसरी बना ली है, तुम हर चीज़ फिक्स नहीं कर सकते हो। यूहेंग कहता है कि मैं हर चीज़ को फिक्स करने की कोशिश करूँगा और मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लेकर आया हूँ ताकि मैं तुम्हें लिटिल स्टार के बारे में कुछ बता सकूँ। साउदी कहती है कि मुझे पता है कि तुम पंद्रह साल से उसे ढूंढ रहे हो, वो तुम्हारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए तुम्हें कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। यूहेंग उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि मैं कोई भी चांस मिस नहीं करना चाहता, बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करना चाहता। एक तुम ही हो जो हमेशा मेरी साइड रहती हो, तुम ही मेरी लाइफ की सबसे इम्पोर्टेंट पर्सन हो, प्लीज़ मुझे कभी छोड़कर मत जाना। साउदी कहती है कि मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाऊंगी, अगर मैं तुम्हें छोड़ के चली गई तो तुम्हें प्रोटेक्ट कौन करेगा। यूहेंग कहता है कि अगर तुम मुझे छोड़ के चली गई तो मुझे खुद नहीं पता कि मैं क्या करूँगा। वो उससे कहता है कि तुम मुझसे गुस्सा तो नहीं हो ना, तुम मुझे कभी छोड़ के तो नहीं जाओगी ना। वो उससे पिंकी प्रॉमिस ले ही रहा था तभी मूवी स्टार्ट हो जाती है। तो वो अचानक से डर जाता है। साउदी उसे कहती है कि मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगी और तुम्हें कभी छोड़ कर नहीं जाऊँगी। वो उसे पकड़कर अपने कंधे पर सुला देता है और दोनों मूवी देखने लगते हैं। देन वो सुपरमार्केट से सामान ले रहे होते हैं। वहाँ पर भी दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार से देखते हैं। वो लोग वहाँ से वापस आते हैं तो देखते हैं कि साउदी की माँ साउदी का रूम रिनोवेट करने के लिए दो लोगों से बातें कर रही थी। यूहेंग को ये सब सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। साउदी कहती है कि माँ आपको याद है रिनोवेट करवाने का। साउदी की माँ कहती है कि हाँ, मुझे जाने से पहले तुम्हारा रूम रिनोवेट करवाना होगा। यूहेंग उनसे कहता है कि क्या आप कुछ दिन और नहीं रुक सकती, कुछ दिन और रहती तो मैं आपसे बहुत कुछ सीख सकता था। साउदी की माँ कहती है कि अब तो हम फैमिली है ना, मैं तुम्हें बाद में सिखा दूँगी। देन साउदी की माँ जाने लगती है। वो जाते हुए सिर्फ यूहेंग से ही बातें कर रही थी। साउदी बेचारी इधर उधर उछल रही थी लेकिन वो उनसे बात ही नहीं कर रही थी। साउदी की माँ जाते जाते कहती है कि जिससे तुम प्यार करते हो उसे बता दो, वरना कोई और तुमसे ले जाएगा, और अपना ध्यान रखना। साउदी की माँ साउदी से कुछ कह ही नहीं रही थी और वहाँ से चली जाती है। साउदी यूहेंग से कहती है कि अब घूरना बंद कर दो, वो चली गई हैं, वैसे भी वो मेरी माँ है, तुम्हारी नहीं।
यूएंग कहता है कि मुझे डम्पलिंग खाना है, तो वो कहती है कि मैं बना दूंगी, तो वो बोलता है कि नहीं, मुझे माँ के हाथ का बना हुआ डम्पलिंग खाना है। साउदी गुस्सा करने लगती है। तभी उसकी माँ का मैसेज आ जाता है। उन्होंने कुछ पैसे भेजे थे और कहा था कि अपना ध्यान रखना। इधर रेन की मैनेजर उससे कहती है कि तुम्हारी और साउदी के बारे में जो र्यूमर्स फैले थे उसकी वजह से तुम्हारी पॉपुलैरिटी कम हो गई है। अपने काम पे ध्यान दो और वापस से पॉपुलर हो जाओ, वरना वो लोग यूहेंग को लेने की बात कर रहे हैं। रेन कहता है कि सभी लोग यूहेंग में इंटरेस्टेड हैं, उसमें इतना ग्रेट क्या है। वो कहता है कि तुम मेरे लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज करो। वो कहती है कि हाँ मैं करती हूँ और तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारी प्रॉब्लम्स क्लियर कर देना। तभी वो कहता है कि मैं उसे प्रपोज़ करना चाहता हूँ। मैनेजर कहती है कि ऑलरेडी इतनी प्रॉब्लम्स है, तुम और प्रॉब्लम क्रिएट करना चाहते हो। लेकिन रेन उसे किसी तरह मना लेता है। इधर बिंग का पेट दर्द कर रहा होता है तो यान उसे मेडिसिन देता है। वो बिंग को कैरी कर रहा था तभी उसे यूएंग का मैसेज आ जाता है कि मुझे तुमसे बहुत इंपॉर्टेंट काम है, तुम जल्दी से स्टूडियो आओ। वो लोग भागते भागते स्टूडियो पहुंचते हैं और यान यूएंग के पास पहुंचकर कहता है कि हाँ बॉस बोलिए क्या हुआ है। यूहेंग उसको लेकर एक रूम में जाता है और कहता है कि तुम्हें तो लव के बारे में बहुत कुछ पता है ना। ये बात सुनकर यान अपनी तारीफ पे तारीफ किए जा रहा था। तो यूहेंग कहता है कि ये तुम क्या बकवास कर रहे हो। तो यान कहता है कि बॉस आप बैठिए, मैं अपना लव लेसन स्टार्ट करता हूँ। आपको लव में इन चीज़ों की ज़रूरत होगी, पहला रिच, दूसरा हैंडसम, तीसरा कंपोज्ड और चौथा स्वीट। आप रिच और हैंडसम तो है, आपको स्वीट और कंपोज बनना होगा। लड़कियों को स्वीट बॉय बहुत पसंद होते हैं और कंपोज्ड भी। आपको साउदी के साथ हमेशा चिपके रहना होगा गम की तरह। युवेंग कहता है कि मैं एक बड़ा आदमी हूँ, मैं उसके साथ हर टाइम कैसे चिपक के रह सकता हूँ। तो यान कहता है कि बॉस प्यार में ये सब करना पड़ता है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि युएंग साउदी को खाने के लिए बुलाने आता है। साउदी कहती है कि तुमने मेरे लिए खाना बनाया है, लेकिन मैं अभी थोड़ी बिजी हूँ, मैं नहीं आ सकती। युएंग कहता है कि प्लीज़ चलो ना, मैंने हम दोनों के लिए खाना बनाया है। तभी वो यान की बात याद करता है और वो साउदी के पास जाकर उसका हाथ पकड़कर स्वीट बनने की कोशिश करता है और बहुत ही क्यूटली वे में कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ खाना खाना है, प्लीज़ चलो ना, चलो ना प्लीज़। साउदी उसे देखकर हंसने लगती है और उसका फीवर चेक करने लगती है। युएंग कहता है कि अब मुझे चलना चाहिए। साउदी उसका हाथ पकड़कर रोकती है और पूछती है कि तुम ये सब कहाँ से सीख रहे हो। वो कहता है कहीं से भी तो नहीं, मुझे अब जाना चाहिए वरना खाना ठंडा हो जाएगा। साउदी कहती है कि चलो मैं भी चलती हूँ। वो जाकर देखती है कि खाने में सिर्फ नूडल्स हैं। तभी युएंग फिर से यान की बात को याद करता है। उसने कहा था कि आपको साउदी को गिफ्ट देना होगा क्योंकि लड़कियों को गिफ्ट बहुत पसंद होता है। युएंग उसे अपना कार्ड ही निकाल कर दे देता है और कहता है कि तुम जितना चाहो उतना खर्च कर सकती हो। साउदी कहती है कि तुम चाहते हो कि तुम्हारे सारे एक्सपेंस मैं हैंडल करूँ ना। युएंग मन में सोचता है कि मैं और भी अच्छे से बोल सकता था और वो कहता है कि अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो मैं ले लेता हूँ। साउदी जल्दी से कार्ड उठा लेती है और कहती है कि मुझे चाहिए। युएंग कहता है कि मेरा पासवर्ड बर्थडे डेट है। तो साउदी कहती है कि मुझे पता है और उसे पासवर्ड और बर्थडे डेट बताती है और कहती है कि मुझे तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पता है। युएंग पूछता है कि और क्या-क्या पता है तुम्हें। तो साउदी कहती है कि तुम्हारा स्कॉर्पियो है,
तुम्हारा ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव है, तुम esport में जीनियस हो और तुम्हें सभी बहुत पसंद करते हैं। वो कहता है कि तुम्हें कैसे पता चला मेरे बारे में इतना सब कुछ? तो साउदी कहती है कि सीक्रेट है। तो वो कहता है कि तुमने ये सब कुछ इंटरनेट से सर्च करके निकाला ना? तो वो कहती है कि हाँ, और अगर तुम मुझे और भी ज़्यादा पैसे दोगे तो मैं तुम्हारे में और भी ज़्यादा इंटरेस्टेड रहूँगी। देन यूएंग कहता है कि मुझे आज थोड़ा काम है, इसलिए मैं तुम्हारी साफ़ सफाई में आज हेल्प नहीं कर पाऊँगा। वो कहती है कि कोई बात नहीं, मैं कर लूँगी और मैं तुम्हें डिस्टर्ब भी नहीं करूँगी। फिर वो दोनों नूडल्स खाने लगते हैं। इधर रेन अपने लिए ड्रेस सिलेक्ट कर रहा होता है क्योंकि उसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में सऊदी को प्रपोज जो करना है। देन रेन सऊदी के घर पर आ जाता है। सऊदी कहती है कि तुम इस वक्त यहाँ पर क्या कर रहे हो? रेन कहता है कि कल शाम को पाँच बजे मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तुम मेरे साथ में चलना। सऊदी कहती है कि मैं भला ऐसा क्यों करूँ? वो कहती है कि मुझे बहुत सारा काम है, यूहेंग ने दिया है और उसे कंप्लीट भी तो करना है ना, मैं फ्री नहीं हूँ। रेन कहता है कि अगर तुम मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस ज्वाइन करोगी तो मैं तुम्हारी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करूँगा। रेन उसे कन्विंस करने में लगा रहता है। वो उसे कहता है कि जब हम छोटे थे तो तुमने प्रॉमिस किया था कि जब भी मैं तुमसे एक विश मांगूंगा तो तुम उसे पूरी करोगी, तो मेरी विश ये है कि तुम कल मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस ज्वाइन करोगी। सऊदी मान जाती है और कहती है कि तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ बकवास मत करना मेरे सामने, और मैं स्पॉटलाइट में भी नहीं आना चाहती हूँ, मैं बैक स्टेज पर ही रहूँगी। रेन मान जाता है और उसे हक करने जा ही रहा था, तभी सऊदी उसे रोक देती है और कहती है कि अगर आगे से मुझे टच करो तो बहुत मार खाओगे। फिर वो वहाँ से चला जाता है। फिर हमें पता चलता है कि सेम डे और सेम टाइम पर ही यूहेंग का भी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। यान उसे टिकट देता है और कहता है कि आपको पर्सनली सऊदी को प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनवाइट करना होगा। तभी सऊदी आ जाती है और कहती है कि तुमने मुझे क्यों बुलाया है? तो वो लोग बताते हैं कि कल हमारा पाँच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तुम्हें ज्वाइन करना है। तो सऊदी कहती है कि तुम लोगों को पहले बताना चाहिए था, मैंने तो रेन से प्रॉमिस कर दिया है उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाने के लिए। यान सऊदी को कन्विंस करने की बहुत कोशिश करता है, तभी यूहेंग उसे रोक देता है और कहता है कि उसने किसी और से प्रॉमिस कर दिया है। वो टिकट को बुक के अंदर रख देता है और यान को भी रोकता है। तभी वहाँ पर बिंग आ जाती है और सऊदी को बुलाकर ले जाती है। सऊदी को भी बुरा लग रहा था क्योंकि वो यूहेंग की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना चाहती थी। यान यूहेंग से कहता है कि कितना अच्छा मौका था आपकी और सऊदी की रिलेशनशिप को पब्लिक में अनाउंस करने का। यूहेंग कहता है कि था तो, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, और वैसे भी मैं उसे रिपोर्टर्स के सामने नहीं लाना चाहता, हो सकता है वो परेशान हो जाए। देन रेन की मैनेजर सऊदी को साथ लाकर बिठाती है, तभी उसे बिंग का मैसेज आता है। वो उसे कहती है कि मुझे यान से पता चला है कि तुम रेन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जा रही हो, यूहेंग का भी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस है। सऊदी रेन के मैनेजर से पूछती है कि तुम्हें पता है कि आज मुझे रेन ने क्यों बुलाया है? वो कहती है कि मुझे नहीं पता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म होने के बाद पता चल जाएगा, अगर कुछ हेल्प चाहिए हो तो बोलो।
सऊदी कहती है कि मुझे आज कुछ इम्पोर्टेंट अटेंड करना है। रेन की मैनेजर कहती है कि तुम नहीं जा सकती हो वरना रेन मुझ पर गुस्सा करेगा। वो कहती है कि मुझे रेन ने तुम्हारा ध्यान रखने के लिए कहा है, तुम मुझे बता सकती हो क्या इम्पोर्टेंट है, शायद मैं कुछ हेल्प कर सकूँ। सऊदी कहती है कि एक्चुअली आज ही यूहेंग की टीम की फर्स्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मुझे वहाँ जाना है। रेन की मैनेजर कहती है कि अगर तुम जाना चाहती हो तो चली जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी, लेकिन पहले मेरी एक बात सुन लो। रेन ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है, उसने हमेशा तुम्हें इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा दी है। उसकी हैप्पीनेस के बारे में सोचो और आज के दिन उसके साथ रहो, बस यही मेरी लास्ट रिक्वेस्ट है। सऊदी कहती है कि ठीक है। इधर यूहेंग की टीम के सभी प्लेयर बातें कर रहे थे, तभी उनमें से एक प्लेयर कहता है कि आज ही रेन का भी प्रेस कॉन्फ्रेंस है और वो उसमें अपनी गर्लफ्रेंड का नाम अनाउंस करने वाला है। यूहेंग ये सब सुनकर मोबाइल की तरफ देखता रहता है। यान कहता है कि योतोन गया था हम लोगों का शेड्यूल देखने के लिए, अभी तक आया नहीं है। तभी वो आ जाता है और कहता है कि हम लोगों का प्रेस कॉन्फ्रेंस एक घंटे डिले है जीसा स्पोर्ट्स की वजह से। तो वो लोग गुस्सा करने लगते हैं। यूहेंग कहता है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, कोई ऑफिशियल मैच नहीं है, इसलिए हम लोगों को उससे झगड़ा करने का कोई फ़ायदा नहीं है। यूहेंग कहता है कि मैं रात को लेट सोया था, इसलिए मैं थोड़ी देर नैप लेना चाहता हूँ, तुम लोग बाहर जाओ और कोई काम होगा तो मुझे कॉल कर देना। वो सभी चले जाते हैं। तभी यूहेंग वही रेन वाली न्यूज़ देखने लगता है। इधर सऊदी मेकअप रूम में बैठी थी, तभी उसके पास बिंग आती है और उसे कहती है कि मैं जानती हूँ कि रेन तुम्हारा बचपन का दोस्त है, लेकिन यूहेंग ने भी तो तुम्हारे लिए कितना कुछ किया है, क्या तुम उसका प्यार देख नहीं पा रही हो? यान ने कहा है कि उन लोगों का प्रेस कॉन्फ्रेंस एक घंटे डिले हो गया है, तुम्हारे पास उतना ही टाइम है, तुम सोच लो कि तुम रेन के साथ रहना चाहती हो या यूहेंग के प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना चाहती हो। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। इधर जीसा स्पोर्ट्स के मेंबर्स रिपोर्टर के सवालों के जवाब दे रहे थे, तभी यूहेंग की एंट्री हो जाती है और सभी रिपोर्टर्स उसके पास चले जाते हैं और उससे पूछने लगते हैं कि सऊदी क्या सच में आपकी सिस्टर है, सऊदी और आपका क्या रिलेशन है। सुनियन भी जवाब जानना चाह रही थी। यूहेंग बिना कुछ कहे जाने लगता है, तभी सऊदी आ जाती हैं। यूहेंग उसकी तरफ देखकर स्माइल करता है और उसकी तरफ हाथ आगे बढ़ाता है। सऊदी भी उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं लेट हो गई। यूहेंग कहता है कि नहीं, तुम टाइम पर आई हो। सऊदी सभी रिपोर्टर्स को जवाब देती है और कहती है कि मैं यूहेंग की सिस्टर नहीं हूँ और ना ही मैं रेन की गर्लफ्रेंड हूँ, ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से हुआ है। वो कहती है कि रेन मेरा बेस्ट फ्रेंड है और वो ये सब इसलिए कर रहा था क्योंकि वो मुझे बचाना चाहता था। फिर सभी रिपोर्टर्स पूछने लगते हैं कि आप और यूहेंग साथ में रहते हैं, आप दोनों का क्या रिश्ता है। सब लोग उस पर चढ़े ही जा रहे थे, तभी यूहेंग उससे माइक लेकर कहता है कि सऊदी मेरी गर्लफ्रेंड है। ये सुनकर सुनियन का तो दिल ही टूट जाता है। दूसरी तरफ रेन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठा था, वो सऊदी का वेट करता रहता है लेकिन सऊदी नहीं आती है। तभी उसको सऊदी का मैसेज आता है कि मुझे माफ़ कर देना, आज मैं तुम्हारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं आ पाऊँगी, तुम अच्छे से प्रेस कॉन्फ्रेंस करना। फिर एक रिपोर्टर उठकर सवाल पूछने लगता। तभी दूसरी मोबाइल में न्यूज़ बताती है कि यूहेंग ने अपनी गर्लफ्रेंड का नाम अनाउंस किया है, उसकी गर्लफ्रेंड सऊदी है।
ये सब सुनकर रेन का तो दिल ही टूट जाता है। वो कहता है कि मैं किसी भी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। ये सुनकर उसके फैंस को बहुत बुरा लगता है, इसीलिए वो सभी फैंस को एक सॉन्ग सुनाता है। वो बहुत ही ज़्यादा सैड था। इधर बिंग यान से पूछती है कि तुम मुझे क्या लाइक करते हो। वो डायरेक्टली बोल देता है कि हाँ मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। तो वो कहती है कि तुम डायरेक्टली कैसे बोल सकते हो। तो वो शर्मा के कहता है कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। बिंग कहती है कि मैं भी तुम्हें लाइक करती हूँ। वो खुशी से उसको उठा लेता है। तभी उसके फ्रेंड्स आ जाते हैं। वो नर्वस होकर उसे छोड़ देता है, बेचारी नीचे गिर जाती है। यान उनसे पूछता है कि क्या हुआ बोलो, तो वो लोग बोलते हैं कि जीसा स्पोर्ट ने हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने मैच के लिए चैलेंज किया है। ये सब बातें करते हुए विजहन भी उन्हें सुन लेता है और वो भी वहाँ पर आ जाता है। यान और विजहन के बीच आर्गूमेंट होने लगता है तो विजहन उसे धक्का दे देता है। तो बिंग उसे पीटने लगती है, कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बंदे को हाथ लगाने की। सब लोग उसे छुड़ाने में लगे होते हैं। यान सोचता है कि मेरी गर्लफ्रेंड इतनी पावरफुल है, फिर उसे उठा के वहाँ से लेके चले जाता है। इधर सऊदी और यूहेंग घर जा रहे थे। दोनों अंदर ही अंदर बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहे थे। यूहेंग उसका हाथ पकड़ने की कोशिश करता है, फिर उसका हाथ पकड़ लेता है। सऊदी भी उसका हाथ पकड़ लेती है। दोनों बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं और ये एपिसोड यहीं पर एंड होता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सऊदी रेन का वेट कर रही थी। तभी रेन आ जाता है और उसे अपना जैकेट निकाल कर देता है और कहता है कि तुम इतनी ठंड में बाहर क्या कर रही हो। सऊदी कहती है कि तुम ड्रिंक किए हो ना। रेन कहता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फ्रेंड्स के साथ गैदरिंग थी, इसलिए मैंने ड्रिंक किया है। सऊदी पूछती है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसा रहा, तो वो कहता है कि अच्छा था। रेन पूछता है कि तुम मेरा वेट कर रही थी, तो सऊदी कहती है कि आज के लिए सॉरी। रेन कहता है कि थैंक यू मेरा वेट करने के लिए, मुझे तुम्हें देखकर बहुत अच्छा फील हो रहा है। सऊदी उसे कहती है कि प्लीज़ ऐसे बिहेव मत करो, चाहो तो मुझे पंच मार लो, मेरे साथ फाइट कर लो, मेरे पे गुस्सा कर लो, पर ऐसे बिहेव मत करो। रेन कहता है कि मैं तुम्हारा चाइल्डहुड फ्रेंड हूँ ना, तो मैं तुम पर कैसे गुस्सा कर सकता हूँ। रेन पूछता है कि तुम्हें उसे बताकर कैसा फील हो रहा है, तुम उसे लाइक करती हो ना। सऊदी कहती है कि हाँ, और तुम्हें तुम्हारा हैप्पीनेस खुद ढूंढना होगा, तुम्हारे लिए कोई ना कोई ज़रूर होगा, लेकिन मैं वो नहीं हूँ। रेन कहता है कि तुम मेरे लिए गिल्टी फील मत करो, मैं तो एक सेलिब्रिटी हूँ ना, मेरे पे बहुत सारी लड़कियाँ मरती हैं, कोई ना कोई तो मुझे मिल ही जाएगी। तुम उसे लाइक करती हो तो डेट करो उसे, वैसे भी वो गुस्सैल है, तुम उसके साथ ज़्यादा दिन नहीं रह पाओगी, फिर तुम मेरे पास ही आओगे। तो सऊदी कहती है कि मैं उसे सचमुच लाइक करती हूँ। तो रेन कहता है कि प्लीज़ जले पे मत नमक छिड़को, वैसे ही मेरा दिल टूट चुका है। सऊदी कहती है कि तो मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ, तो रेन कहता है कि कुछ नहीं, तुम रूम में जाओ। तभी वहाँ पर तियान आ जाती है। सऊदी वहाँ से जाने लगती है। तभी तियान रेन को हक कर लेती है और कहती है कि रुको, सऊदी हम लोगों को देख रही है और तुम्हें अगर रोना है तो रो लो। रेन कहता है कि मैंने सऊदी को खो दिया है और मैं ये सच एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा हूँ, और वो रोने लगता है। सऊदी एक ड्रेस डिज़ाइन करती है और उसे देखकर कहती है कि ही इज़ माई स्टार।
तभी यूहेंग आ जाता है, वो उसे एक पेपर देता है और कहता है कि देखो उस पेपर में रिलेशनशिप मोड लिखे रहते हैं। यूहेंग कहता है कि देखो तुम्हें कौन सा पसंद है। साउदी कहती है कि तुम ये सब बकवास सीखते कहाँ से हो, और कहती है कि अच्छा तुम्हें कैसा रिलेशनशिप चाहिए। यूहेंग कहता है कि पेपर में जो भी लिखा है सब कुछ अच्छा है, लेकिन तुम्हें जो पसंद आएगा मुझे भी वही पसंद आएगा। वो कहता है कि मैं कभी रिलेशनशिप में नहीं था इसलिए मैं बहुत ही ज़्यादा नर्वस हूँ। साउदी कहती है कि मैं भी कभी रिलेशनशिप में नहीं रही। फिर वो लोग डिसाइड करते हैं कि जैसा चल रहा है वैसा ही चलेगा, वो लोग फ्यूचर में भी हमेशा साथ ही रहेंगे। साउदी कैफ़े में अपने टेलर और बिंग के साथ कॉफ़ी पी रही थी और उस मिस्टीरियस मैन जिसने बहुत बड़ा ऑर्डर दिया था उसके बारे में बात कर रहे थे। फिर हमें पता चलता है कि वो मिस्टीरियस मैन जिसने बहुत बड़ा ऑर्डर दिया था वो कोई और नहीं बल्कि मिस्टर डिंग है। साउदी मिस्टर डिंग को अपना डिज़ाइन दिखाती है। मिस वाई उससे पूछती है कि ये डिज़ाइन सचमुच तुमने बनाया है? साउदी कहती है कि हाँ मैंने ही बनाया है। मिस्टर डिंग कहते हैं कि ये डिज़ाइन तो, साउदी कहती है कि हाँ मुझे पता है ये एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइन मिस जियांग का है, लेकिन मैंने उनसे परमिशन ली है। मिस्टर डिंग जब उसकी ड्रेस को देखते हैं तो वो कहते हैं कि बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया है और मिस जियांग की एम्ब्रॉयडरी से ये और भी अच्छा लग रहा है। फिर मिस्टर डिंग साउदी को ट्रेडिशनल कल्चर शो को ज्वाइन करने के लिए कहते हैं। साउदी को तो बिलीव ही नहीं हो रहा था, वो मान जाती है और फिर वो अपना डिज़ाइन बनाने में लग जाती है। तभी वहाँ पर बिंग आ जाती है और उसे मिसेस यूहेंग करके टीस करने लगती है और उसे पूछती है कि अब तुम्हारे और यूहेंग के बीच में कैसा चल रहा है। वो बोलती है कि जैसा पहले था वैसे ही चल रहा है। बिंग उसे यूहेंग के क्लोज जाने का आइडिया देने लगती है। इधर यूहेंग हमेशा की तरह बुक रीड कर रहा था, तभी साउदी मेंस के कपड़े पहनकर आ जाती है जैसा कि बिंग ने उसे सिखाया था। यूहेंग कहता है कि क्या कर रही हो तुम, तो वो कहती है कि आज मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। यूहेंग कहता है कि तुम्हारे पास तीन मिनट है, ये कॉस्ट्यूम उतार के नॉर्मल गेटअप में आ जाओ। साउदी वैसे ही करती है जैसे बिंग ने उसे सिखाया था। यूहेंग उसे कहता है कि साउदी क्या तुम्हें फीवर है और उसका फीवर चेक करने लगता है। तभी साउदी उसका हाथ पकड़ लेती है। यूहेंग कहता है कि साउदी तुम जानती हो तुम क्या कर रही हो। साउदी वही बोल रही थी जो बिंग ने उसे सिखाया था, लेकिन वो भूल जाती है और कहती है कि सॉरी मैं गलत लाइन बोल दी, और वो जाने लगती है। तभी यूहेंग उसे पकड़कर बेड पर गिरा देता है और उसे वही रिकॉर्डिंग सुनाने लगता है जो बिंग ने उसे कहा था। उसे बहुत ही एम्बेरस फील होता है और वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग भी साउदी एम्बेरसमेंट की वजह से यूहेंग से अपना मुंह छुपा रही थी। यूहेंग उसके पास आकर बैठ जाता है और उससे पूछता है कि तुम क्या कर रही हो, तो वो कहती है कुछ नहीं, मैं तो अपना डिज़ाइन बना रही हूँ। यूहेंग कहता है कि तुम मुझे अवॉइड कर रही हो ना। वो कहती है कि नहीं, मैं भला ऐसा क्यों करूँ। फिर यूहेंग कहता है कि टीम के यूनिफॉर्म के लिए तुम्हें मेरा मेजरमेंट लेना है। वो बोलती है कि अभी, तो वो बोलता है कि हाँ। फिर वो उसका मेजरमेंट लेने लगती है। यूहेंग तो उसे ही प्यार से देखे जा रहा था। साउदी तो नर्वस हो रही थी। फिर वो कहती है कि स्टूडियो में सबको बोल देना कि यूनिफॉर्म के लिए सभी अपना अपना मेजरमेंट दे दें। यूहेंग उसके क्लोज जाकर कहता है कि तुम सिर्फ मेरा मेजरमेंट ले सकती हो, किसी और का नहीं, और कहता है कि मैं इस रिलेशनशिप को निभाने के लिए अपना बेस्ट दूंगा, पेशेंस रखो। साउदी बोलती है कि कौन इम्पेशेंस हो रहा है। फिर यूहेंग उसे फॉरहेड पर किस कर लेता है और हग भी करता है। इधर रन एक एक करके सभी को कॉल कर रहा था कि अभी मैं फ्री हूँ, क्या मेरे लिए कोई मैन लीड का रोल है, लेकिन सभी उसको मना कर देते हैं, कोई भी उसको काम नहीं देता है।
इधर रेन का कजिन और यूहेंग बातें कर रहे थे। यूहेंग उससे पूछता है कि आपने मेरी टीम में इन्वेस्ट क्यों किया है। वो कहता है कि मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मुझे प्रॉफिट से मतलब है और मुझे पता है कि टीम इटर्निटी मुझे डिसअपॉइंट नहीं करेगा, मुझे ह्यूज प्रॉफिट ला के देगा। यूहेंग कहता है कि लेकिन मैं तुम्हारी बात क्यों मानूं? वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारी टीम पर अभी प्रेशर है और हेल्प चाहिए, इसलिए मैं तुम्हें ऑफर दे रहा हूँ जिससे कि हम दोनों का प्रॉफिट होगा। यूहेंग समझ जाता है और कहता है कि तुम्हारी क्या कंडीशन है। वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत स्मार्ट हो, मैं बस ये चाहता हूँ कि तुम रेन के करियर में हेल्प करो, तुम्हारी जो भी कंडीशंस होगी मैं एग्री हूँ। यूहेंग अपनी कंडीशंस बताता है। वो कहता है कि मैं कमीशन और और एडवर्टाइजमेंट में इंगेज नहीं रहूँगा और ना ही एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में ज्वाइन करूँगा। वो कहता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है और मान जाता है। इधर बिंग रो रही होती है तो यान उससे कहता है कि तुम क्यों रो रही हो, किसने मेरी बेबी को परेशान किया है, मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा। वो कहती है कि मेरे मॉम डैड फाइट करते थे तो मैंने डिवोर्स फाइल करने के लिए बोल दिया था, तो उन लोगों ने सच में डिवोर्स फाइल कर दिया है। यान उसे समझाता है कि अभी वो लोग गुस्से में हैं, धीरे से सब कुछ ठीक हो जाएगा। इधर यूएंग साउदी से कहता है कि आज मैं फ्री हूँ, बोलो तुम कहाँ जाना चाहती हो, हम लोग साथ में चलेंगे। साउदी कहती है कि बिंग और यान ट्रिप पे जा रहे हैं, तो यूहेंग कहता है कि वो लोग नहीं जा सकते क्योंकि यान की दादी की तबीयत बहुत ख़राब है। देन हम साउदी को देखते हैं कि वो अनाथ आश्रम जाती है और बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है। तभी वहाँ पर डायरेक्टर आ जाती है। वो पूछती है कि आप कौन, तो साउदी अपना इंट्रो देती है और कहती है कि मैं यहाँ पर इसलिए आई हूँ कि बच्चों के लिए कुछ ड्रेसेस बना दूँ। वो कहती है कि उन लोगों की तरफ से मैं आपको थैंक यू बोल देती हूँ, बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा। फिर साउदी कहती है कि मैं यहाँ बचपन में रहती थी, फिर मुझे पेरेंट्स ने अडॉप्ट कर लिया था तो मैं अब्रॉड चली गई। वो कहती है कि मैं सभी बच्चों को सालों से जानती हूँ, लेकिन किसी बच्ची का नाम लिन साउदी तो नहीं था। फिर उसकी नज़र साउदी की ड्रेस पर पड़ती है और वो पूछती है कि कहीं तुम वो बच्ची तो नहीं जिसे बचपन में हाफ फुल ड्रेसेस बहुत पसंद थे। वो कहती है कि हाँ मैं वही हूँ। फिर डायरेक्टर उसे कहती है कि तुम्हें वो बच्चा याद है जिसके साथ तुम वहाँ पर खेला करती थी, तुम्हारे जाने के बाद तो उसका दिल ही टूट गया था, उसने कुछ दिन तक खाना भी नहीं खाया था और बहुत बीमार भी पड़ गया था। वो कुछ बोलता भी नहीं था, वो वहीं पर बैठा रहता था इस उम्मीद में कि तुम वापस आ जाओगी। देखो तुम आज वापस आ गई हो। तभी यूएन को डायरेक्टर का कॉल आ जाता है। वो उसे कहती है कि तुम जो लिटिल स्टार को पंद्रह साल से ढूंढ रहे थे वो वापस आ गई है, अभी भी यहीं है। यूएन कहता है कि अब मेरी गर्लफ्रेंड है। डायरेक्टर कहती है कि वो बहुत सुंदर है, कुछ ही समय पहले अब्रॉड से आई है, उसका नाम लिन साउदी है। ये सुनकर यूएंग शॉक्ड हो जाता है। और स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि साउदी झूले के पास खड़ी होकर पुराने मोमेंट्स याद कर रही थी कि कैसे वो लोग साथ में खेलते थे। वो झूले पर जाकर बैठ जाती है और अपना पेंडेंट देखने लगती है और कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें ज़्यादा दिन तक याद नहीं रखा। तभी वहाँ पर यूहेंग आ जाता है। साउदी उसे देखकर पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या लेने आए हो। यूहेंग कहता है कि मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। तो साउदी बोलती है कि तुम मेरे लिए यहाँ पे क्यों आए हो, मैं कुछ देर बाद घर आ जाती। यूहेंग उसे सेम पेंडेंट दिखाता है जैसा कि सेम टू सेम साउदी के पास है। यूहेंग कहता है कि माय लिटिल स्टार कैसी हो, मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था ना कि मैं तुम्हारे पास आऊँगा, लो मैं आ गया। साउदी पूछती है कि उसका पेंडेंट तुम्हारे पास कैसे? यूहेंग कहता है कि तुमने मुझे कहा था कि जब हम सेपरेट हो जाएंगे तो इसी पेंडेंट की हेल्प से मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा, देखो मैं आ गया, मैंने अपना प्रॉमिस ब्रेक नहीं किया है।
फ्लैशबैक में हमें दिखाया जाता है कि सऊदी ने बचपन में उसे पेंडेंट दिया था और कहा था कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो तुम मुझे पहचान नहीं पाओगे, तो इस पेंडेंट की हेल्प से तुम मुझे ढूंढ लेना। यूहेंग कहता है कि मैंने कभी भी इस पेंडेंट को अपने आप से दूर नहीं किया है और उसे हग कर लेता है। सऊदी उसे कहती है कि क्या तुम बचपन के हैंग हो? यूहेंग कहता है कि हाँ, और तुम मेरी लिटिल स्टार, मैंने तुम्हें हर जगह ढूंढा लेकिन तुम पूरा टाइम मेरे साथ ही थी। सऊदी पूछती है कि तुम मुझे ही ढूंढ रहे थे? यूहेंग कहता है कि मैं तुम्हें पंद्रह सालों से ढूंढ रहा हूँ, मैं हमेशा तुम्हारे बारे में सोचता रहता था कि मैं तुमसे दोबारा कब मिलूंगा। देखो आज ये विश पूरी हो गई। सऊदी कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें याद नहीं रखा, मुझे पता नहीं था कि तुम मुझे इतने सालों से ढूंढ रहे हो। यूहेंग कहता है कि माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए, तुम इतने दिनों से मेरे साथ थी लेकिन मैं तुम्हें पहचान नहीं पाया। यूहेंग सऊदी के साथ बिताए हुए सारे मोमेंट्स याद करने लगता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें पागलों की तरह याद करता था, ऐसा कोई मोमेंट नहीं था जब मैंने तुम्हें याद नहीं किया। सऊदी कहती है कि मैं भी तुम्हें याद करती थी। यूहेंग पूछता है कि पंद्रह सालों बाद भी क्या तुम मुझे लाइक करती हो? सऊदी कहती है कि हाँ मैं तुम्हें लाइक करती हूँ, चाहे तुम बचपन के फ्रेंड हैंग हो या अभी के मेरे लू यूहेंग, मैं दोनों को ही लाइक करती हूँ। यूहेंग कहता है कि मुझे भी बहुत खुशी है कि तुम ही मेरी सऊदी हो और तुम ही मेरी लिटिल स्टार हो। दिन सऊदी ब्रेकफास्ट बना रही होती है तभी यूहेंग आ जाता है और उसे बैक हग कर लेता है और कहता है कि क्या कर रही हो? तो सऊदी कहती है कि मैं ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। फिर सऊदी उसे टोमेटो का पीस खिलाकर कहती है कि इसमें विटामिन्स हैं। फिर वो उसे किस कर लेता है और कहता है कि और दो। फिर वो उसे और खिलाती है। फिर उसे दूसरे चिक पे किस कर लेता है। इस बार सऊदी भी उसे किस कर लेती है और कहती है कि अगर तुम मुझे ऐसे ही डिस्टर्ब करोगे तो मैं ब्रेकफास्ट कैसे बनाऊंगी। यूहेंग कहता है कि मैं तुमसे दूर नहीं रहूँगा, तुम जब तक ब्रेकफास्ट बनाती रहोगी तब तक मैं तुम्हें ऐसे ही हक किए रहूँगा। वो उससे गम की तरह चिपका रहता है, जहाँ वो जाती है उसके पीछे वहीं जाता है। सऊदी उसे हटाती है और कहती है कि तुम अगर ऐसे मुझे होल्ड करके रखोगे तो मैं ब्रेकफास्ट नहीं बना पाऊँगी। तो वह कहता है कि मत बनाओ और उसे फोरहेड पर किस कर लेता है। सऊदी भी शर्मा कर उसको हग कर लेती है। इधर रेन अपने रूम में बैठा रहता है, तभी उसके पास तियान आ जाती है। तो उससे कहती है कि तुम्हें अपनी लाइफ में मूव ऑन करना होगा, तुम ऐसे ही अपने आप को रूम में लॉक करके रखोगे तो कुछ नहीं होगा। तुम हमेशा सऊदी के बारे में सोचते रहते हो, इतने सालों से मैं तुम्हारे साथ में हूँ, तुमने कभी मुझे अटेंशन नहीं दिया। वो कहती है कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ। रेन कहता है कि इसमें सऊदी की गलती नहीं है अगर वो मुझे पसंद नहीं करती, लेकिन मैं उसे पसंद करता हूँ। ये सुनकर तियान का दिल टूट जाता है। वो कहती है कि ये घर तुम्हारा ही है, मैं यहाँ से चली जाती हूँ, और वो वहाँ से चली जाती है। इधर बिंग सऊदी से पूछती है कि यूहेंग नहीं दिख रहा, कहाँ गया है? तो वो कहती है कि मैंने उसे ग्रोसरी का कुछ सामान लाने के लिए भेजा है, अब से मैं इस घर की बॉस हूँ। फिर बिंग कहती है कि मैं तुमसे बहुत ही ज़्यादा जेलस हूँ कि तुम दोनों की रिलेशनशिप में प्रोग्रेस हो रहा है और पता नहीं मेरी रिलेशनशिप में क्या हो गया है। जब भी मैं उसे ट्रिप पे जाने के लिए बोलती हूँ बात को चेंज कर देता है, इग्नोर करता रहता है।
सऊदी उसे कहती है कि तुम इतना मत सोचो, यूहेंग ने मुझे बताया था कि उसकी दादी की तबीयत ख़राब है, वो नर्सिंग होम में है, इसी वजह से वो नहीं जा पा रहा है। देन बिंग यान की दादी के पास पहुंच जाती है, उनका ध्यान रखती है और बिल भी पे करती है। जब यान उसकी दादी से मिलने आता है तो डॉक्टर उसे बताती है कि बिल ऑलरेडी पे हो चुका है, बिंग ने किया है। ये सुनकर उसको थोड़ा बुरा लगता है। वो बिंग के पास पहुंच जाता है और कहता है कि तुमने बिल क्यों पे किया। वो कहती है कि मैं बस तुम्हारी हेल्प करना चाहती थी। वो कहता है कि मैंने तो तुम्हारी हेल्प नहीं मांगी थी, तुम्हें क्या लगता है कि मैं अपनी फैमिली की जिम्मेदारी नहीं उठा सकता। तो वो कहती है कि मैंने ऐसा तो नहीं बोला तुम्हारे बारे में, और उन दोनों के बीच बहुत बड़ी लड़ाई होने लगती है। बिंग रोने लगती है। यान उसे कार्ड देता है और कहता है कि मैं तुम्हारा पैसा इंस्टॉलमेंट में दे दूंगा। बिंग कार्ड फेंक कर वहाँ से रोते हुए चली जाती है। बिंग सऊदी के पास पहुंच जाती है और रो रो कर इस सब के बारे में उसे बताती है। बिंग उसे कहती है कि मैं बस उसकी हेल्प करना चाहती थी, मुझे नहीं पता था कि वो मुझ पे इतना गुस्सा करने लगेगा। सऊदी उसे समझाती है। इधर यूहेंग यान को कॉल करता है और कहता है कि तुम दोनों के बीच में क्या हुआ है। यान कहता है कि कुछ नहीं। यूहेंग उसे कहता है कि वो सऊदी के रूम में बहुत ही ज़्यादा रो रही है। यूहेंग उसे कहता है कि तुम आओ और उसे लेकर जाओ। तो यान कहता है कि मैं उससे बात नहीं कर सकता, आप सऊदी को बोलना कि मेरे लिए उसका ध्यान रखें। यूहेंग उससे पूछता है कि तुम ठीक हो? वो कहता है कि हाँ। यूहेंग कहता है कि पहले तुम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो, उसके बाद ऑफिस में आना ट्रेनिंग के लिए। देन सऊदी क्लीनिंग कर रही होती है और सोच रही होती है कि वो बिंग की कैसे हेल्प करे। तभी यूहेंग आ जाता है और उसे पीछे से हग कर लेता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ, और उसे कहता है कि मैं कल रात को कुछ पढ़ रहा था। तो सऊदी उससे पूछती है कि तुमने क्या पढ़ा। तो वो उसे दीवार से लगा देता है और उसे किस करने जा ही रहा था, तभी घर की डोरबेल बजने लगती है। यूहेंग कहता है कि छोड़ो डोरबेल को, और वो लोग कंटिन्यू करने लगते हैं तो फिर से डोरबेल बजती है। सऊदी कहती है कि हो सकता है कि बिंग आई हो। यूहेंग सऊदी को पकड़े हुए था और वो लोग गेट खोलने जाते हैं। वो लोग देखते हैं कि गेट पर सऊदी के पेरेंट्स रहते हैं। वो बोलती है कि पापा, ये सुनकर यूहेंग चौंक जाता है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सऊदी के पापा यूहेंग को सऊदी से दूर करते हैं। सऊदी उन्हें समझाने लगती है तो वो कहता है कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम वापस चाइना आ गई हो। देन सऊदी के पापा यूहेंग को कॉलर पकड़कर अंदर ले जाते हैं। उन दोनों को खड़ा करके उनसे पूछते हैं कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो तुम दोनों क्या रिलेशनशिप में हो। तो यूहेंग अपना इंट्रो देने लगता है और कहता है कि मैं सऊदी का बॉयफ्रेंड हूँ। सऊदी के पापा उसे कहते हैं कि मैंने तुमसे तुम्हारे बारे में पूछा, मैंने तुम्हें बोलने के लिए कहा, जब बड़े बोल रहे हो तो बच्चे बीच में नहीं बोलते, तुम्हारे में मैनर्स नहीं है क्या। सऊदी यूहेंग का हाथ पकड़ लेती है और अपने पापा को उस पर गुस्सा करने से मना करती है। सऊदी के पापा कहते हैं कि तुम्हारे मैनर्स कहाँ गए, हाथ छोड़ो, तुम इसे प्रोटेक्ट कर रही हो। उसके पापा सऊदी से पूछते हैं कि मैं तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट हूँ या ये तुम्हारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तुम इसके साथ रहोगी या मेरे साथ चलोगी। सऊदी कहती है कि प्लीज़ पापा ऐसा मत कीजिए। देन सऊदी की माँ यूहेंग से कहती है कि ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जानना चाहते हैं कि तुम सऊदी से कितना प्यार करते हो। सऊदी अपनी माँ से कहती है कि ये उस तरीके का पर्सन नहीं है जो सबके सामने अपना प्यार एक्सप्रेस करे, लेकिन सऊदी की माँ चाहती थी कि सऊदी के पापा के सामने यूहेंग अपना प्यार एक्सप्रेस करें। यूहेंग वैसा ही करता है। वो घुटनों पर बैठकर सऊदी से कहता है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी।
आई I mean mean, चलो हम शादी कर लेते हैं, मैं तुम्हारी हर ज़रूरत को फुलफ़िल करूँगा, मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूँगा। सऊदी की माँ उन दोनों को प्यार से देखने लगती है। सऊदी तो खुश हो जाती है और कहती है कि हाँ, लेकिन सऊदी के पापा का तो पारा ही चढ़ जाता है। वो बोलते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे सामने मेरी बेटी को प्रपोज करने की, तुम मुझे चैलेंज कर रहे हो। वो यूहेंग को कुछ से मारने लगते हैं। सऊदी यूहेंग को लेकर घर से बाहर चली जाती है। सऊदी यूहेंग से कहती है कि मेरे पापा ना थोड़े गुस्सेल टाइप के हैं, वो तुमसे गुस्सा हो गए हैं, क्यों ना तुम कुछ दिन स्टूडियो में रह लो और जब तक मैं डैड को कन्विंस नहीं कर लेती तुम वापस मत आना। यूहेंग कहता है कि मैं तुम्हारे डैड को कन्विंस करने के लिए सारी डिफ़िकल्टीज़ को सह लूँगा। सऊदी कहती है कि मेरे पापा बहुत ज़िद्दी है, वो इतनी जल्दी मानने वाले नहीं हैं, उन्होंने तुम्हें कुशन से भी मार दिया ना। यूहेंग कहता है कि मैंने पहले कभी भी पेरेंट्स से मार नहीं खाया, ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, मुझे अच्छा लगा। सऊदी कहती है कि तुम्हें अच्छा लग रहा है? वो कहता है कि वो हमारे पेरेंट्स हैं, जो चाहे कर सकते हैं। फिर सऊदी उसे प्यार से गले लगा लेती है। इधर हमें पता चलता है कि सऊदी के पेरेंट्स यूहेंग को टेस्ट करने के लिए एक्टिंग कर रहे थे और उन दोनों के बीच बहुत अच्छी केमिस्ट्री देखने को मिलती है। इधर यूहेंग यान के पास जाता है और उसे पानी देता है और उसे कहता है कि तुम थोड़ा ब्रेक ले लो, तुम मैच के लिए मेंटली प्रिपेयर नहीं हो। यान कहता है कि नहीं बॉस, मैं ठीक हूँ। यूहेंग उससे पूछता है कि तुम्हारे और बिंग के बीच सब कुछ ठीक है? तो वो कहता है कि हमारा ब्रेकअप हो गया है। जब यूहेंग उसे सिंपैथी देता है तो वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाता और रोने लगता है और कहता है कि मैंने उससे ब्रेकअप कर लिया, मैं उसे खोना नहीं चाहता हूँ। यूहेंग कहता है कि अगर तुम उसे लाइक करते हो तो उसे फिर से परस्यू करो। तो यान कहता है कि वो मेरे से बहुत ज़्यादा अच्छी है और मैं बहुत ही ज़्यादा लूज़ी इंसान हूँ। यूहेंग उसे कहता है कि तुम लूज़ी नहीं हो, मेरी टीम इटर्निटी में कोई भी लूज़ी नहीं है। यान कहता है कि ओके बॉस, मैं अपने मेंटल स्टेट को सही करता हूँ और ट्रेनिंग के लिए रेडी होता हूँ। यूहेंग उसे आंसू पोंछने के लिए टिश्यू देता है और कहता है कि जब मुझे एक्सपीरियंस नहीं था तब तुम्ही ने मुझे कहा था कि स्टूपिडिटी की वजह से चांस मिस मत करो वरना रिग्रेट करना पड़ेगा। और उसे बताता है कि सऊदी ही मेरी लिटिल स्टार है और उसके डैड आ गए हैं, उनसे डील करना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। मैंने उनके बारे में नेट पे भी सर्च किया लेकिन कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। तो यान कहता है कि आप उनके लिए नेट पर क्यों सर्च कर रहे हो जब उनको जानने वाला आपके पास ही है। यूहेंग पूछता है कि तुम किसकी बात कर रहे हो? तो वो कहता है कि रेन। इधर रेन अपने रूम में होता है तभी उसे मैसेज आता है कि तुम रोल के लिए सुटेबल नहीं हो। तभी वहाँ पर यूहेंग आ जाता है। रेन कहता है कि अपना पैर हटाओ, मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहता हूँ। लेकिन यूहेंग ज़बरदस्ती उसके घर के अंदर आ जाता है। रेन कहता है कि मैंने तुम्हें कहा ना कि मैं तुम्हें देखना नहीं चाहता हूँ, चलो निकलो मेरे घर से। यूहेंग कहता है कि मैं कुछ टाइम यहीं रहूँगा, जब तुम फ्री होगे तो रूम को क्लीन कर देना। रेन कहता है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या, ये मेरा घर है और अभी मैं बहुत फ्रस्ट्रेट हूँ, इसलिए मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है तुम्हारे से आर्गूमेंट करने का, निकलो मेरे घर से। तभी रेन को उसके कज़िन का कॉल आ जाता है। वो उसे कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करने के लिए कहता है। यूहेंग उसके रूम को देखता है जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदा था। रेन फिर से उसे कहता है कि मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं है तुम्हारे ऊपर वेस्ट करने के लिए, तुम्हारा वेलकम नहीं है मेरे घर में, प्लीज़ जाओ यहाँ से। यूहेंग उसे कहता है कि तुम्हारी जॉब चली गई क्या? रेन कहता है कि तुमसे कोई मतलब, खबरदार जो तुमने इसके बारे में सऊदी को बताया। और कहता है कि मुझे पता है कि मेरा कज़िन भी तुम्हारी टीम में इन्वेस्ट कर रहा है। यूहेंग कहता है कि तुम्हें प्राउड फील नहीं हो रहा है?
रेन कहता है कि सऊदी को भी तुमने मुझसे ले लिया, मेरा करियर भी मुझसे ले लिया, अब क्या यहाँ पर मुझे हंसने के लिए आए हो? यूएंग उससे कहता है कि तुम्हें समझना चाहिए, तुम्हें जो नहीं मिला मतलब वो तुम्हारे लिए नहीं था। और क्लीनिंग का सामान कहाँ है, मैं रूम को क्लीन करने जा रहा हूँ। रेन यूएंग को रोकता है और उससे कहता है कि मैंने सुना है कि मिस्टर लिन घर पर आ गए हैं, कहीं उन्होंने तो तुम्हें घर से नहीं निकाल दिया? यूएंग कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मेरा घर अभी कुछ ज़्यादा ही फुल रिजर्व हो गया है। रेन कहता है कि अच्छा है, कोई तो है जो तुमसे डील कर रहा है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मिस्टर लिन से सऊदी को लेने की? यूहेंग कहता है कि जिस तरह से तुम बात कर रहे हो लगता है कि तुम सऊदी के पापा को बहुत अच्छे से जानते हो। तो रेन कहता है कि हाँ, मैं मिस्टर लिन को पिछले छः साल से जानता हूँ और तुम यहाँ इसीलिए आए हो ना कि तुम मुझसे मिस्टर लिन के बारे में जानना चाहते हो। यूहेंग कहता है कि हाँ। रेन उसे कहता है कि मेरे लिए स्माइल करो। यूहेंग गुस्सा हो जाता है और कहता है कि मैं किसी और से पूछ लूँगा और वहाँ से जाने लगता है। तभी रेन उसे रोकता है और कहता है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, लेकिन मेरी एक कंडीशन है। यूहेंग पूछता है कि क्या है तुम्हारी कंडीशन? रेन कहता है कि अगर तुम मेरे कज़िन से मेरे काम के बारे में बात करोगे तो मैं तुम्हें मिस्टर लिन की सारी इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। यूहेंग मान जाता है। जिसके बाद रेन अपने कज़िन के सामने हीरो की तरह एंट्री करता है। उसका कज़िन यूहेंग से पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो रेन कहता है कि ये मेरे अंडर काम करता है और उससे पानी मांगता है। तो यूहेंग उसे देखने लगता है। तो रेन धीरे से उसे कहता है कि कॉन्ट्रैक्ट के बारे में भूले तो नहीं हो ना? तो यूहेंग उसे पानी देने लगता है। जिसके बाद रेन का कजिन उसे कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करने के लिए पेपर्स देता है। रेन कहता है कि मुझे भी हॉलीवुड से काम आया है, मुझे भी कोई शौक नहीं है तुम्हारे साथ काम करने का, लेकिन वो अंदर से बिल्कुल भी साइन नहीं करना चाहता था। और रेन का कजिन यूहेंग से कहता है कि तुम्हें कोई भी कमर्शियल इवेंट ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, तुम बस अपने मैच पर ध्यान दो। तो रेन कहता है कि तुम तो मुझे हर इवेंट अटेंड करने के लिए कहते थे। तो उसका कजिन कहता है कि तुम बस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर दो, उसके बाद तुम फ्री हो जाओगे। फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें ड्रामा में रोल देने का सोच रहा था, लेकिन तुम तो कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर रहे हो ना। फिर वो दोनों मिलकर रेन के मज़े लेने लगते हैं। देन रेन स्क्रिप्ट लेकर उसे पढ़ने लगता है तो यूएंग उससे छीन लेता है और कहता है कि मैंने तुम्हारी हेल्प की है, अब तुम भी मुझे मिस्टर लिन के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दो। रेन कहता है कि ठीक है, मैं बताता हूँ सब। देन सब लोग डिनर पर बैठे थे, तब सऊदी के पापा यूहेंग को कार्ड देते हैं। यूहेंग रेन की बात को याद करता है और कार्ड ले लेता है और सऊदी से कहता है कि मिस्टर लिन हम दोनों की रिलेशनशिप के लिए रेडी हो गए हैं, इसलिए हम दोनों को पैसे दिए हैं। सऊदी के पापा कहते हैं कि तुम इतना डम्ब होने की एक्टिंग कैसे कर सकते हो, मैंने तुम्हें अपनी बेटी से अलग होने के लिए फीस दी है। सऊदी यूहेंग से कहती है कि तुम बहुत यूनिक सोचते हो, चलो पहले खाना खा लो। और सऊदी की माँ यूहेंग से कहती है कि मैंने सारा खाना तुम्हारी पसंद का बनाया है। तभी यूहेंग सऊदी को खाना सर्व करने लगता है। तो सऊदी के पापा उसे कहते हैं कि हमारी फैमिली का रूल है कि पहले मेंस लेडीज़ को चॉपस्टिक देते हैं। फिर वो यूहेंग को दिखाते हैं, यूहेंग भी वैसे ही करता है। फिर वो लोग खाना खाने लगते हैं और ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि बिंग यान की दादी का ध्यान रख रही होती है। तभी यान आ जाता है तो बिंग जाने लगती है और उसे कहती है कि कुछ गलत मत समझ लेना, तुम्हारा कॉल नहीं लग रहा था इसलिए नर्स ने मुझे कॉल करके यहाँ पे बुलाया था। अगर तुम मेरी हेल्प से अनकम्फर्ट हो तो तुम मुझे घंटे के हिसाब से पे कर सकते हो। यान उसे कहता है कि मैं जानता हूँ कि मेरे ऊपर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ, तुम्हारे ऊपर बर्डन नहीं बनना चाहता, इसलिए प्लीज़ यहाँ दोबारा मत आना। पिंग कहती है कि सॉरी तुम्हें परेशान करने के लिए। यान कहता है कि मेरा वो मतलब नहीं था। तो वो कहती है कि ये सब कोई मायने नहीं रखता, हमारा तो ब्रेकअप हो गया है ना। इधर यूहेंग और सऊदी के पापा के बीच अनार पील करने का कंपटीशन होता है, जो जीतेगा वो एक विश मांग सकता है, जिसमें कि यूहेंग अपनी स्मार्टनेस की वजह से जीत जाता है। सऊदी की माँ यूहेंग से कहती है कि तुम एक विश मांग सकते हो, तो सऊदी कहती है कि हमारी विश ये है कि पापा यूहेंग से हेट करना छोड़ दें, लेकिन यूहेंग कहता है कि आप मुझे कंटिन्यू हेट कर सकते हैं, मैं सऊदी को हमेशा बहुत अच्छे से ट्रीट करूँगा, टाइम एंड एक्शन सब कुछ प्रूव कर देगा, मैं आपको अपने ऊपर ट्रस्ट करवा के ही रहूँगा। वो सऊदी के पापा से कहता है कि मुझे पता है कि आप सऊदी से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन मैं उससे आपसे पहले से प्यार करता हूँ। सऊदी के पापा कहते हैं कि तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो, तो यूहेंग उन्हें अपना पेंडेंट निकाल कर दिखाता है। सऊदी भी अपना पेंडेंट निकाल कर रखती है। यूहेंग कहता है कि पहली बार जब मैं सऊदी के प्यार में पड़ा था तब वो आपकी लिन सऊदी नहीं थी, वो मेरी लिटिल स्टार थी। वो कहता है कि मैं सऊदी को पंद्रह साल से ढूंढ रहा हूँ, फाइनली अब वो मेरे साथ हैं। सऊदी की माँ पेंडेंट देखती है और उससे पूछती है कि तुम वही लड़के तो नहीं हो जो बचपन में सऊदी के साथ खेलते थे। यूहेंग कहता है कि हाँ, मैं डेस्टिनी में बिलीव नहीं करता था, लेकिन जब से सऊदी मुझे दोबारा मिली है मुझे बिलीव हो गया है। वो सऊदी के पापा से कहता है कि मुझे पता है कि आप सऊदी से बहुत प्यार करते हैं, इसलिए किसी पर भी बिलीव करना इजी नहीं होगा, लेकिन आप प्लीज़ मुझ पर विश्वास कीजिए, मैं सऊदी को हमेशा खुश रखूँगा, मैं उसे दोबारा खोना नहीं चाहता हूँ। सऊदी की माँ तो इमोशनल हो जाती है। सऊदी उठकर यूहेंग के पास जाती है और उसका हाथ पकड़कर उसके पापा से कहती है कि यही मेरा बचपन का दोस्त हैंग है, हम लोग एक बार सेपरेट हो चुके हैं, मैं दोबारा इसे छोड़कर नहीं जाना चाहती, प्लीज़ हम लोगों को साथ में रहने दीजिए, प्लीज़ हमारे पे बिलीव कीजिए, हम लोग अच्छे से रहेंगे। वो दोनों साथ में रिक्वेस्ट करने लगते हैं। सऊदी के पापा सऊदी की माँ का हाथ पकड़ कर ले जाने लगते हैं और कहते हैं कि सामान पैक करो।
सऊदी की माँ कहती है कि लेकिन तुमने अभी तक कुछ जवाब नहीं दिया उन लोगों को। सऊदी के पापा कहते हैं कि इन दोनों की जोड़ी तो ऊपर से बनकर आई है, भला मैं इनके अगेंस्ट कैसे जा सकता हूँ। सऊदी की माँ कहती है कि मतलब कि तुमने उन दोनों को परमिशन दे दी। वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। तो सऊदी के पापा कहते हैं कि इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं है, अभी टेस्ट पूरा नहीं हुआ है। यूएन कहता है कि आप कभी भी मेरा टेस्ट ले सकते हैं। देन सऊदी के पेरेंट्स जाने लगते हैं तो सऊदी कहती है कि आपने तो प्रॉमिस किया था ना कि आप लोग चाइना में ही रहोगे। सऊदी के पापा कहते हैं कि टेंशन मत लो, हम साथ में ही रहेंगे, मुझे इस पर नज़र जो रखना है कि ये तुम्हें परेशान तो नहीं करता। सऊदी की माँ कहती है कि यूहेंग उसका इतना ध्यान रखता है, वो कैसे परेशान कर सकता है सऊदी को। यूहेंग कहता है कि मैं आप लोगों को एयरपोर्ट छोड़ देता हूँ। सऊदी के पापा कहते हैं कि तुम हम लोगों को जल्दी भेजना चाहते हो ना, और कहते हैं कि तुम जल्दी खाना बनाना सीख लेना, सऊदी को ज़्यादा घर का काम मत करने देना। यूहेंग कहता है कि आप टेंशन मत लो, मैं खाना बनाना सीख लूँगा और नेक्स्ट टाइम जब आप आएंगे तो आप लोगों के लिए मैं ही खाना बनाऊँगा। वो लोग सऊदी को गुड बाय करते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। यूहेंग अपने आप को रिलैक्स करता है और जल्दी से सऊदी को हग कर लेता है और कहता है कि फ्यूचर में मॉम डैड भी हमारे साथ ही रहेंगे। सऊदी कहती है कि तुम्हें डैड से डर नहीं लगता?
तो वो कहता है कि हम दोनों सिमिलर ही तो हैं। साउदी पूछती है कि तुम दोनों कैसे सिमिलर हो? तो यूहेंग कहता है कि हम दोनों ही तुमसे प्यार करते हैं।
देन हम देखते हैं कि यूहेंग की टीम इटर्निटी सेमीफाइनल में पहुंच चुकी थी और रेन भी अपने ड्रामा की शूटिंग में लग गया था। वहाँ पर कुछ स्टाफ उसके बारे में कुछ बातें करने लगता है तो रेन उस पर गुस्सा करने लगता है। तभी उसकी मैनेजर आ जाती है और उसे खींचकर बाहर ले जाती है और उससे कहती है कि तुम सेट पर झगड़ा कैसे कर सकते हो, चलो अब गुस्सा मत करो। तभी वहाँ पर उसका कज़िन आ जाता है और वो भी उसे डांटने लगता है। तो रेन कहता है कि आपको कुछ नहीं पता, फिर भी आप हमेशा की तरह मुझ पर ही गुस्सा कर रहे हो। रेन वहाँ से गुस्से से चले जाता है। इधर साउदी बिंग से बातें कर रही होती है। बिंग पीने के लिए मिल्क टी लेती है तो साउदी कहती है कि ये यान लेकर आया है तुम्हारे लिए। साउदी कहती है कि मैं डिनर बनाने जा रही हूँ, क्यों ना तुम हमें ज्वाइन करो, हम बहुत सारी बातें भी करेंगे। साउदी बिंग को समझाती है कि तुम दोनों एक दूसरे की बहुत परवाह करते हो, तुम्हारे बीच जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग है उसे दूर करो। तभी वहाँ पर यान आ जाता है। बिंग उसे सुनाते हुए कहती है कि हम दोनों के बीच बात करने के लिए कुछ भी नहीं बचा है और कहती है कि मुझे मिल्क टी भी नहीं पसंद है, मैं फ्रूट जूस या फिर कॉफ़ी लूँगी। ये सुनकर यान वहाँ से जाने लगता है तो साउदी उसे कहती है कि तुम हमारे साथ लंच नहीं करोगे? तो वो कहता है कि मुझे काम है कुछ और वहाँ से चले जाता है। साउदी बिंग से कहती है कि तुमने ये क्या किया, साफ साफ दिखता है कि तुम उसकी केयर करती हो, तुम इतनी जिद्दी क्यों हो? तो बिंग कहती है कि हम दोनों का ब्रेकअप हो गया है और इस सब का अब कोई मतलब नहीं है। इधर रेन का कज़िन उस पर गुस्सा किया जा रहा था तो उसकी मैनेजर कहती है कि अब बस भी करो। तो वो कहता है कि तुम हमेशा उसकी साइड लेती रहती हो। वो कहती है कि मैं सच कह रही हूँ, तुम दोनों एक दूसरे की बहुत केयर करते हो, फिर भी पता नहीं क्यों एक दूसरे से आर्ग्यूमेंट करते रहते हो। वो तुम्हारे लिए ही उनसे झगड़ा कर रहा था, वो लोग तुम्हारे बारे में ही कुछ गलत बोल रहे थे। ये सुनकर उसके कज़न को बहुत ज़्यादा गिल्टी फील होता है। इधर यूहेंग की टीम सेमीफाइनल में पहुंच चुकी थी, इसलिए वो सबको पार्टी दे रहा था। यान कहता है कि बॉस आप बहुत अच्छे प्लेयर हैं। यूहेंग सबसे कहता है कि हमारा नेक्स्ट मैच जीसा स्पोर्ट के साथ है, हम लोग दो दिन और यहाँ पर रुकेंगे, तुम लोग अच्छे से रिलैक्स्ड और कॉन्फिडेंट रहना। और वो सबसे कहता है कि आज की पार्टी सऊदी की तरफ से है। तो सऊदी कहती है कि तुम्हारी टीम है, मैं क्यों पार्टी दूँ? तो वो कहता है कि मेरे पास एक ही बैंक अकाउंट है जो कि तुम्हारे पास है। तो सऊदी पूछती है कि तुम सारे पैसे मुझे दे रहे हो? तो यूहेंग कहता है कि हाँ, ताकि तुम फ्यूचर में मेरी अच्छे से केयर कर सको। तो सऊदी कहती है कि बिल्कुल, मैं हमेशा तुम्हारा ध्यान रखूंगी। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सब लोग सऊदी को ड्रिंक करने के लिए कहते हैं, लेकिन सऊदी मना कर देती है। तभी बिंग उसके बिहाफ में पीने लगती है। वो बहुत ज़्यादा पी रही थी, तभी यान उसे रोकता है और खुद ही पीने लगता है। यूहेंग सऊदी से कहता है कि उन दोनों को करने दो जो वो कर रहे हैं। सऊदी कहती है कि तुम मुझसे कुछ छुपा तो नहीं रहे हो? तो यूहेंग कहता है कि नहीं, और उससे पूछता है कि तुम अल्कोहल क्यों नहीं पी रही हो, तुम किसी चीज़ से डर रही हो क्या? सऊदी कहती है कि भला मैं क्यों डरूं, मैं बस इस चीज़ से डर रही हूँ कि तुम्हारा पेट खराब हो जाएगा तो तुम्हारा ध्यान कौन रखेगा। यूहेंग कहता है कि मुझे ड्रिंक करने के बाद भी सब कुछ याद रहता है। तो सऊदी कहती है कि मतलब कि तुम्हें याद है जो ओल्ड टाउन में हुआ था? तो यूहेंग कहता है कि हाँ, मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लूँगा, और अगर तुम्हें लगता है कि मैंने तुम्हारा एडवांटेज लिया है तो तुम भी सेम टू सेम मेरे साथ कर सकती हो। साउदी कहती है कि जब तुम्हें सब कुछ याद था तो तुम ड्रंक होने की एक्टिंग क्यों कर रहे थे? तो युएंग कहता है कि मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पाया। इधर यान बिंग से पूछता है कि इतनी ड्रिंक क्यों की तुमने, क्या तबीयत ख़राब करना है? बिंग कहती है कि मेरी तबीयत से तुम्हें क्या मतलब, वैसे भी मैं तुम्हारी क्या हूँ। वो उसे पकड़ लेता है और कहता है कि मैं तुम्हारी केयर करता हूँ। तो वो कहती है कि तुम नहीं कर सकते हो। वो उसे किस कर लेता है और वहाँ से भाग जाता है। बिंग भी स्माइल करने लगती है। देन युहेंग यान को रूम में छोड़कर जाता है। तो साउदी उससे पूछती है कि वो कैसा है। युहेंग कहता है कि वो ठीक है। साउदी कहती है कि लेकिन उसने बहुत ज़्यादा ड्रिंक की है, तुम उसका ध्यान रखो। युहेंग कहता है कि वो ठीक है, उसे मेरी ज़रूरत नहीं है। और वो साउदी को बेहक कर लेता है और कहता है कि तुम मेरा ध्यान रखो। साउदी कहती है कि तुमने तो बस एक ही ग्लास पी है। तो वो कहता है कि मैं एक ग्लास में ही ड्रंक हो गया हूँ, तुम बस मेरा ध्यान रखो। तभी वहाँ पर बिंग आ जाती है। यूहेंग उसे सेम रूम की की देता है जिसमें कि यान ऑलरेडी है। साउदी उन दोनों को अपने रूम से कान लगाकर सुनती है। यूहेंग उसे मना करता है क्योंकि वो उसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था। वो उसे इग्नोर करने के लिए कहता है और सोने के लिए कहता है और वो बेड पर जाके सो जाता है। साउदी बहुत ज़्यादा नर्वस होती है, फिर वो भी बेड पे जाके सो जाती है। यूहेंग उसे प्यार से देखे जा रहा था और उसे किस करने जा ही रहा था। साउदी बहुत नर्वस होती है, तभी वो उसके फॉरहेड पर किस कर लेता है। मॉर्निंग में साउदी देखती है कि यान और बिंग का पैचअप हो गया है। वो लोग साउदी के सामने कुछ ज़्यादा ही लवी डवी हो रहे थे। देन रेन की मैनेजर उसे समझाती है कि तुम्हारे कजिन ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है, तुम उस पर गुस्सा मत करो, चलो शूटिंग के लिए चलो। इधर साउदी टीम इटर्निटी के लिए यूनिफॉर्म बना रही थी और टीम इटर्निटी फाइनल के लिए प्रैक्टिस कर रही थी और रेन भी अपने ड्रामा की ट्रेनिंग में बिजी था। देन रेन जब अपने घर आता है तो वहाँ पर अपने कजिन को देखता है। वो पूछता है कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आपको कुछ चाहिए क्या? और वो मैनेजर से भी पूछता है कि तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो मैनेजर कहती है कि मैंने तुम्हारा रूम क्लीन कर दिया है और जिन भी चीज़ों की ज़रूरत थी मैंने सब कुछ लाकर रख दिया है। रेन को लग रहा था कि उसका कज़िन उससे सारा सामान लेने के लिए आया है, लेकिन उसका कज़िन कहता है कि मैं तुमसे कोई भी सामान लेने के लिए नहीं आया हूँ। रेन तो बहुत खुश हो जाता है। फिर उसका कज़िन कहता है कि तुम एक बहुत अच्छे एक्टर हो, मैंने बात कर ली है, तुम इस ड्रामा को कंटिन्यू करोगे। देन हम जीसा स्पोर्ट की टीम को देखते हैं जो प्रैक्टिस करते करते थक चुकी थी। तभी वहाँ पर विजयन आ जाता है और कहता है कि तुम लोग प्रैक्टिस क्यों नहीं कर रहे हो। तो एक प्लेयर कहता है कि हम लोग थक गए, हम लोग रेस्ट करना चाहते हैं। तो वह कहता है कि तुमने कुछ इम्प्रूवमेंट किया है जो तुम लोग रेस्ट करना चाहते हो। तभी सोनियन कहती है कि हम लोग थक गए हैं और अगर तुम ऐसे ही करते रहोगे तो हम लोग फाइनल में भी नहीं जा पाएंगे। तो वो कहता है कि मेरे पास ट्रेनिंग मैसेज है, मुझे तुम्हारी एडवाइस की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और सबसे कहता है कि तुम लोग अपने आप को देखो, तुम पर कोई भी प्रेशर नहीं है फाइनल को लेके। तुम लोगों को लगता है कि तुम यूएन की टीम से मैच ऐसे ही जीत जाओगे। सुनियन कहती है कि सुबह के तीन बज रहे हैं, तुम लोग घर जाओ और रेस्ट करो, मॉर्निंग में ट्रेनिंग कंटिन्यू करेंगे। विजयन कहता है कि तुम इस टीम की बॉस हो क्या, तुम इन्हें ऑर्डर कैसे दे सकती हो। सुनियन कहती है कि हम लोगों को रेस्ट करना है और अगर तुम रेस्ट नहीं करने दोगे तो मैं कल के मैच में भी नहीं आऊँगी। वो कहता है ठीक है, तुम लोग जीते जाओ, करो रेस्ट।
इधर साउदी यूएंग को मसाज कर रही थी और उससे पूछती है कि आज तुम्हारे लिए बहुत बड़ा दिन है ना। यूएंग कहता है कि हाँ, मैं इस दिन का कब से इंतज़ार कर रहा था। साउदी कहती है कि मुझे पूरा विश्वास है कि तुम ज़रूर जीतोगे। यूएंग कहता है कि मैच के लिए मुझे कुछ रिवॉर्ड चाहिए। वो उससे किस मांगता है। साउदी दोनों चिक्स पे किस करती है और कहती है कि अब हो गया। वो कहता है कि अभी भी नहीं हुआ और वो लिप्स पर किस मांगता है। वो कहती है कि तुम चीटिंग कर रहे हो, मैं घर जा रही हूँ। तभी यूएंग उसे रोकता है और कहता है कि सॉरी, मैं तुम्हारे से मिसबिहेव कर रहा हूँ और उसे किस कर लेता है। देन टीम इटर्निटी और जीसा स्पोर्ट्स के बीच में नेशनल फाइनल मैच होता है। दोनों टीम के मेंबर स्टेज पे आते हैं और कंपटीशन के लिए अपनी अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। दोनों टीम के बीच कंपटीशन स्टार्ट होता है। दोनों टीम बहुत अच्छे से खेल रही थी, लेकिन यूहेंग की टीम इटर्निटी यह कंपटीशन जीत जाती है। फिर उन लोगों को ट्रॉफी दी जाती है। उसके बाद यूहेंग सऊदी का वेट कर रहा था। वो बार बार फ़ोन चेक कर रहा था। वो सऊदी से मिलने के लिए खुद जाने लगता है, तभी यान उसे रोक देता है और कहता है कि बॉस, आपने तो कहा था कि आप सऊदी का यहीं पर वेट करेंगे। तो यूहेंग कहता है कि हो सकता है कि सऊदी किसी प्रॉब्लम में हो। तो यान कहता है कि बिंग है ना उसके साथ, आपको पता है ना बिंग कितनी स्ट्रांग है। यूएंग सऊदी को कॉल करता है लेकिन उसका कॉल नहीं लगता है। तो यूएंग सोचता है कि ज़रूर सऊदी किसी प्रॉब्लम में होगी, मुझे जाना चाहिए। वो जाने लगता है, तभी यान उसे फिर से रोक देता है और कहता है कि बाहर बहुत अंधेरा है, आपका बाहर जाना सेफ नहीं है, मैं जाता हूँ और सऊदी को लेकर आता हूँ, आप यहीं बैठ कर वेट कीजिए। यूएंग कहता है कि जल्दी आना। तभी रूम का पावर कट हो जाता है। यूएंग बहुत डर जाता है। वो किसी तरह गेट के पास जाता है और गेट खोलता है तो देखता है कि बहुत सारी लाइटिंग लगी हुई थी और बहुत अच्छे से रूम डेकोरेट किया हुआ था। वो धीरे धीरे रूम में जाता है और चारों तरफ देखता है कि कितना अच्छा डेकोरेट किया हुआ है, जो कि सऊदी ने किया था और सऊदी ने ही यान को यूहेंग को रोकने के लिए कहा था। सऊदी यूहेंग से कहती है कि मुझे बहुत खुशी है कि अंधेरे के बावजूद भी तुम यहाँ तक आ गए। वो कहता है कि जहाँ पर तुम रहोगे वहाँ तो मुझे आना ही होगा। फिर सऊदी यूहेंग से कहती है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी, तुम्हारी लिटिल स्टार बनकर। यूहेंग उससे कहता है कि थैंक यू सो मच मेरी पूरी दुनिया बनने के लिए, और दोनों एक दूसरे को हग कर लेते हैं। इधर जीसा स्पोर्ट का बॉस विजयन पर गुस्सा कर रहा था मैच हारने की वजह से। विजयन उसे समझाने की कोशिश कर रहा था कि मुझे एक और मौका दीजिए, मैं ज़रूर यूहेंग को हरा दूंगा, लेकिन उसका बॉस उसकी कोई भी बात नहीं सुनता। जब वो जाता रहता है तो उसे सुनियन मिलती है। वो उसको देखकर कहता है कि क्या तुम मुझ पर हंसने के लिए आई हो। सुनियन कहती है कि तुम मैच हारने के बाद इतना बुरा क्यों फील कर रहे हो। तो वो कहता है कि मैं यूहेंग को ज़रूर हरा दूंगा। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। इधर सऊदी ने भी ट्रेडिशनल कल्चर शो में अपना एग्जीबिशन लगाया था, जिसकी वजह से सभी उसकी बहुत तारीफ़ कर रहे थे। वो अपना इंटरव्यू भी देती है और अपने टीम मेंबर को भी थैंक यू बोलती है। और जब वो यूहेंग से फर्स्ट टाइम मिली थी और तब से अब तक की उसकी जो भी जर्नी उसके साथ रही है, वो सारे मोमेंट्स को याद करती है और यूहेंग की तरफ देखती है। यूहेंग भी उसे हार्ट शेप दिखाता है।
देन जब साउदी बालकनी में खड़ी थी तो वो यान और बिंग को देखती है अपने अपार्टमेंट की बालकनी में। साउदी पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तो वो कहती है कि हम दोनों ने इस अपार्टमेंट को रेंट पर लिया है। साउदी पूछती है कि तुम्हें किसने परमिशन दी, तो वो कहती है कि तुम्हारी मॉम ने और बॉस ने, अब हम लोग पड़ोसी हैं। फिर साउदी कहती है कि मेरे लिए वह ब्रेकफास्ट बना रहा है जो कि मैं इंजॉय करने वाली हूँ। वो लोग कहते हैं कि हम भी इंजॉय करेंगे और वो लोग भी आ जाते हैं, उनके साथ रेन भी आ जाता है। वो लोग हैप्पीली ब्रेकफास्ट की तैयारी करते हैं और बातें भी करते हैं। साउदी भी रेन की हेल्प करती है और कहती है कि कितना अच्छा लगता है ना जिससे तुम प्यार करो उसके साथ टाइम स्पेंड करना, उसके साथ रहना। युएंग पूछता है कि तुम सचमुच खुश हो, तो साउदी कहती है कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मेरी लाइफ का सबसे हैप्पी मोमेंट है। और वो उसे बैक हग कर लेती है। जिसके बाद वो दोनों एक ब्यूटीफुल सी प्लेस पर जाते हैं जहाँ पर एक दूसरे से कहते हैं कि हम लोग हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे, कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। और यहीं पर इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Please like share subscribe. Thanks for watching.